Good morning class. आज की क्लास में हम शुरू करेंगे हमारा नेक्स्ट चैप्टर ऑफ statistics. और ये जो चैप्टर है ये हमारे सब्जेक्ट का सबसे लेंदी चैप्टर है। यह सबसे बड़ा चैप्टर है हमारे statistics के सिलेबस का। और क्योंकि ये चैप्टर बड़ा है तो उतना ही इम्पोर्टेंट भी है और एग्जाम में काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी आते हैं इस चैप्टर में से। ये चैप्टर वो है जो हमने क्लास नाइन से इसे पढ़ना शुरू किया है। क्लास नाइन्थ एंड टेंथ के अंदर ये हमारे सिलेबस में था, एज वेल एज जिन्होंने इस इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के अंदर भी मैथ्स को ऑप्ट किया था उन्होंने भी कहीं ना कहीं इस चैप्टर को पढ़ा है। ये चैप्टर कौन सा है? This is the chapter probability. आज हम पढ़ने वाले हैं द चैप्टर probability. अब इस चैप्टर को हम डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट पार्ट जो है इस चैप्टर का, that is very easy. First part काफी इजी है। सेकेंड पार्ट थोड़ा सा एवरेज लेवल का है एंड थर्ड पार्ट वो थोड़ा सा डिफिकल्ट लेवल का है। तो एग्जाम में किस कैटेगरी में से क्वेश्चंस आते हैं? तो एग्जाम में इन तीनों कैटेगरीज में से क्वेश्चन आते हैं। तो हमें सबसे पहले फोकस किस पे करना है? पहले हमें बेसिक लेवल एंड उसके बाद मीडियम लेवल, एवरेज लेवल पे फोकस करना है। ये दोनों जब अच्छे से होंगे तभी जाके हायर लेवल वाले क्वेश्चंस हम कर पाएंगे। अगर ये दोनों पे ध्यान बराबर नहीं गया तो फिर हायर लेवल वाले क्वेश्चंस नहीं होंगे। ठीक है, तो पहले हमें बेसिक लेवल पे अब फोकस करना है। चलिए, द वर्ड probability क्या होता है, इसका मीनिंग। तो सिंपल सी हम इसकी डेफिनेशन लिख सकते हैं। It is chance of happening an event. Probability is chance of happening an event. किसी इवेंट के अकर होने के चांसेस को हम क्या कहते हैं? Probability. इस इवेंट को हम और क्या कह सकते हैं? आउटकम। किसी आउटकम के, किसी इवेंट के अकर होने के चांसेस को हम क्या कहते हैं? Probability. किसी घटना के घटित होने की संभावना, उसे कहा जाता है प्रायिकता। Probability को हिंदी में क्या कहते हैं? प्रायिकता। तो सबसे पहले हम इसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। First part is subjective probability.
and second one is objective probability. Subjective and objective. अब इनका मीनिंग क्या होता है, इनमें डिफरेंस क्या है, ये समझ लेते हैं। सबसे पहले बात आती है सब्जेक्टिव की। सब्जेक्टिव में क्या किया जाता है, इसका कॉन्सेप्ट क्या है? तो subjective is that probability which varies from person to person. एक ऐसी probability है जो पर्सन टू पर्सन वेरी करती है। अब अगर पर्सन टू पर्सन वेरी करती है तो हर पर्सन अपनी नॉलेज, अपनी स्किल को यूज करके probability कैलकुलेट करता है। So probability is calculated by using skill और नॉलेज और पर्सनल जजमेंट। यहां पर कोई भी पर्सन अगर probability कैलकुलेट करता है तो वो अपने नॉलेज को, अपनी स्किल को या अपने किसी पास्ट एक्सपीरियंस को काम में लेके और वो probability बताता है। तो क्योंकि हर पर्सन की स्किल अलग होगी तो इसलिए सबकी probability भी वेरी करेगी। अब इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है कि लाइक आज बारिश होने के चांसेस कितने हैं, तो कुछ लोग कहेंगे कि पॉइंट वन चांसेस है, कुछ कह सकते हैं पॉइंट फाइव चांसेस है, फिफ्टी फिफ्टी कुछ भी हो सकता है। कुछ का आंसर होगा पॉइंट एट के चांसेस है। ठीक है, तो यहां हर किसी का आंसर वेरी हो रहा है। सिमिलरली अगर कोई क्रिकेट मैच चल रहा है, team A and team B, इन दोनों में से टीम ए के जीतने के चांसेस कितने हैं, तो यहां पर भी सबका आंसर वेरी करेगा। कोई कहेगा ए के हंड्रेड परसेंट चांसेस है, कोई कहेगा टीम बी के चांसेस ज्यादा है। तो इस तरह से हर पर्सन का जो आंसर है वो वेरी करता है किसमें, सब्जेक्टिव probability में। ठीक है, so here no formula is use. यहां पर कोई फॉर्मूला काम में नहीं आता, यहां कोई साइंटिफिक मेथड, कोई साइंटिफिक तरीका काम में नहीं आता है फॉर कैलकुलेशन ऑफ probability. ये सिंपली हमारे एक्सपीरियंस से, नॉलेज से आता है। ठीक है, सो हमने लिखा no scientific formula is used. यहाँ पर हम कोई साइंटिफिक मेथड या फॉर्मूला काम में नहीं लेते हैं। ओके, तो एग्जाम्पल हमने क्या लिया था? रेनफॉल। रेनफॉल के चांसेस कितने हैं। फिर हमने दूसरी बात की थी मैच, मैच जीतने के या हारने के चांसेस कितने हैं। तो ये सब किसका पार्ट हो जाएगा? सब्जेक्टिव Probability. अब आते हैं हम किस पे? ऑब्जेक्टिव पे। अब ऑब्जेक्टिव में क्या होता है? ऑब्जेक्टिव में एक प्रॉपर साइंटिफिक फॉर्मूला, एक प्रॉपर मेथड या टेक्निक की हेल्प से हम Probability को कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर सब कुछ एक सिस्टमैटिक तरीके से चलता है। That means her person का आंसर क्या होगा? सेम होना चाहिए। अगर फॉर्मूला सेम है, टेक्निक सेम है, that means Probability भी सेम रहेगी। Probability क्या रहेगी? सेम रहेगी। So here scientific formula is used. Scientific formula is used. तो इसलिए सबका आंसर क्या होना चाहिए? सेम। एंड हम इसे क्या कहेंगे? So this is reliable and even more accurate as compare to subjective probability. So it is reliable. इस पे हम रिलाई कर सकते हैं क्योंकि साइंटिफिक फॉर्मूला हमने यूज किया है। अब एग्जाम्पल क्या हो सकता है कि लाइक एक कॉइन अगर टॉस किया जाए तो उस कॉइन को टॉस करने पर हेड आने के चांसेस कितने हैं, हेड आने के चांसेस कितने हैं या टेल आने के चांसेस कितने हैं। सो यहाँ पर सभी का आंसर वही होगा कि लाइक 0.5 या 1/2, दिस इज द चांसेस। ये कैसे आया अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। वैसे आप लोगों ने बेसिक में अगर पहले पढ़ा है नाइन टेंथ में तो उससे आप रिकॉल कर सकते हैं, अदरवाइज अभी हम इसे आगे डिस्कस करेंगे। एक और एग्जाम्पल हो सकता है थ्रोइंग अ डाइस। एक डाइस हमने थ्रो किया है, टॉस किया है, तो डाइस को थ्रो करने से उस पे नंबर 1 आने के चांसेस क्या है, what is the probability of getting number 1 on the dice. तो ये भी क्या है, एक साइंटिफिक तरीका हम इसमें काम में लेंगे एंड Probability कैलकुलेट हो जाएगी। So this is objective probability. So example लिख देते हैं हम, tossing a coin and probability of getting head on the coin. Fine. तो ये हो गया दोनों में डिफरेंस। तो अब अगर देखा जाए तो हमें स्टडी किसको करना होता है, सब्जेक्टिव को या probability को? ऑफ कोर्स हमें स्टडी करना है ऑब्जेक्टिव को कि वहां पे तरीका क्या है, वो साइंटिफिक मेथड, वो साइंटिफिक फॉर्मूला क्या है जिससे हम probability को कैलकुलेट कर सकते हैं। क्योंकि सब्जेक्टिव में तो हमें कुछ सीखने लायक चीज है ही नहीं, वहां तो हर पर्सन का आंसर अलग होगा, तो हम उसे कहीं से वेरीफाई नहीं कर सकते हैं। तो जो हमें चीज पढ़नी होती है that is objective probability. Okay, तो सबसे पहले अब हम डिस्कस करते हैं formula for calculation of probability, कि probability को हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। Probability is denoted by capital P. So probability equals to, क्या लिखेंगे इक्वल्स टू में, number of favourable cases, number of favourable cases, cases को हम इवेंट्स कह सकते हैं या फिर आउटकम्स भी कहा जा सकता है। तो number of favourable events outcomes divided by, किसे डिवाइड करना है, total number of, total number of cases और इवेंट्स और outcomes. So favourable upon total. This is the simple formula for calculation of probability. तो इस तरीके से कैलकुलेशन की जा सकती है। तो बड़ा आसान सा सिंपल सा फॉर्मूला है। अब इसमें हमें कुछ टर्म्स पहले स्टडी करनी है, फिर हम उसके एग्जाम्पल लेते हैं। फर्स्ट टर्म, जो पहला वर्ड है, पहला शब्द है, वो कौन सा है? First word is trial, also known as experiment. Trial या फिर एक्सपेरिमेंट। अब इसका मतलब क्या है कि हमने कुछ ऐसा काम किया जिससे कोई रिजल्ट आता है, हमने कुछ ऐसा परफॉर्म किया जिससे कोई रिजल्ट आता है, so that performance is known as experiment और that performance is known as trial. तो ट्रायल एक्सपेरिमेंट का मतलब क्या हुआ कि हमने कुछ ऐसा परफॉर्म किया जिससे कोई रिजल्ट आता है, that is known as trial और experiment. For example, tossing a coin.
Tossing a coin, एक कॉइन हमने टॉस किया है। सो कॉइन टॉस करने से रिजल्ट क्या आएगा? रिजल्ट विल बी हेड्स और टेल। तो हमारा एक्सपेरिमेंट क्या है? टॉसिंग अ कॉइन। उसका रिजल्ट क्या है? Head and tail. Similarly throwing a dice, throwing a dice, एक डाइस हमने थ्रो किया है। सो डाइस थ्रो करने से रिजल्ट क्या आएगा? रिजल्ट आ जाएगा नंबर 1 2 3 4 5 एंड 6। 1 से लेके 6 तक कोई भी नंबर आ सकता है किस पे? डाइस पे। सो, ये जो हम परफॉर्म कर रहे हैं टॉसिंग अ कॉइन और throwing a dice is known as trial और एक्सपेरिमेंट। एंड जो उसका रिजल्ट है उस रिजल्ट को हम क्या कहेंगे? This result is known as event और आउटकम। या तो इवेंट कहा जा सकता है या फिर outcome. So result of experiment is known as event और आउटकम। ओके, ये हो गए हमारे दोनों टर्म्स। अब हम आते हैं पहले कैलकुलेशन ऑफ Probability पे कि कैसे Probability को कैलकुलेट किया जाएगा। तो सबसे पहला एग्जाम्पल हम लेते हैं, a coin is tossed, what is the probability of getting head. एक कॉइन को हमने टॉस किया है, अब उस पे हेड आने के चांसेस क्या होंगे? तो देखें, अभी हमने जस्ट एक फॉर्मूला लिखा था, number of favourable cases divided by total number of cases. तो टोटल केसेस कितने हैं? There are two cases, two events, one is head and second one is tail. So denominator में हम क्या लिखेंगे? 2। डिनोमिनेटर में हमने लिखा है 2। न्यूमरेटर में क्या आएगा? फेवरेबल इवेंट। इन दोनों में से फेवरेबल इवेंट कौन सा है? Head, that is only one event is favourable. So probability will be 1/2। Head आने के चांसेस कितने हो गए? 1/2। सिमिलरली अगर पूछा जाए what is the probability of getting tail, उस कॉइन पे टेल आने के चांसेस क्या है? So again only one event is favourable out of 2, so 1/2. This is the probability of getting tails. Fine.
Now taking example of dice. Now एक डाइस हमने थ्रो किया है, हिंदी में कहते हैं पाशा, एक पाशा हमने फेंका है। तो डाइस थ्रो करने पर उस डाइस पे क्या आना चाहिए? Number 1। What is the probability of getting number 1 on the dice? Dice पे 1 कैसे आ सकता है, कितनी उसके चांसेस हैं? तो देखें अपॉन में तो क्या आएगा, टोटल नंबर ऑफ केसेस जो कि है 6। न्यूमरेटर में क्या आएगा, favourable. Favourable is only 1, only 1 कि जो हमारे नंबर्स है उसमें से एक ही फेवरेबल है। नंबर कौन से हैं? Number 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Out of this only number 1 is favorable. So 1 upon 6 is the required probability. Similarly, what is the probability of getting number 2? Number 2 आने के चांसेस क्या हैं ये आपको बताना है। तो देखें नंबर 2 कैसे आ सकता है। तो इसके लिए 6 केसेस, अगेन आपको देखना है favourable, so only number 2 is favourable, so probability will be 1 by 6। कुछ स्टूडेंट्स गलती से 2 बाई 6 लिख देते हैं, 2 गलत है, only 1 event is favourable out of 6। तो आंसर हमने किया 1 by 6। Okay, similarly probability of getting number 6 on the dice, dice पे नंबर 6, 6 आने के चांसेस क्या होंगे? So this is again 1 by 6, 1 by 6. Then probability of getting even number on the dice. Dice पे कौन सा नंबर चाहिए? Even number. Even number कौन सा आ सकता है? नंबर 2, नंबर 4 और number 6. So there are three fa-, three favorable events out of 6. Probability will be 3 upon 6, or we can say 1 by 2. So 1 upon 2 is the required probability. Fine. One more. What is the probability of getting number greater than 4 on the dice? Dice पे कौन सा नंबर रिक्वायर्ड है? 4 से ज्यादा, greater than 4. Greater than 4, that means 5 and 6 are favorable. So 5 and 6, these two are favorable. So 2 divided by 6, or we can say 1 upon 3. 1 upon 3.
तो ये पार्ट नोट कर लें, फिर नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। नोटेड? अब नेक्स्ट हम कुछ और टर्म्स एक बार पढ़ते हैं। नेक्स्ट टर्म जो हम डिस्कस करने वाले हैं that is again very simple term, और वो कौन सी है? Equally likely events. Equally likely events, ये कौन से इवेंट्स होते हैं? ऐसे इवेंट जिनके अकर होने के चांसेस कैसे हो? इक्वल हो, बराबर हो, उसे कहा जाएगा equally likely events. Events having equal probability. Events having equal probability, तो उसे क्या कहा जाएगा? Equally likely events. Like probability of getting heads and probability of getting tails, दोनों इक्वल हैं, that is 1/2। दोनों के अकर होने के चांसेस इक्वल है। So head and tail, these two events are equally likely events. Similarly number 1 on the dice and number 2 on the dice, इन दोनों के चांसेस कितने हैं? 1/6। So these events are also equally likely events. तो ऐसा कोई भी इवेंट जिनके चांसेस बराबर है उसे कहेंगे इक्वली लाइकली इवेंट्स। और अगर कोई ऐसा केस है, ऐसे इवेंट है जिनके चांसेस अलग-अलग है, तो उसे कहेंगे नॉट इक्वली लाइकली।
Not equally likely events, ऐसे इवेंट जिनके अकर होने के चांसेस डिफरेंट हैं। अब इसका example like probability of getting head and probability of getting number 5। तो हेड आने के चांसेस तो कितने हैं, 1/2, एंड नंबर 5 आने के chances on the dice is 1/6। तो इन दोनों इवेंट के चांसेस अलग-अलग है, डिफरेंट है, तो इसलिए कहा जाएगा not equally likely events, not equally likely events. Okay, तो ये एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है, आपको समझना होगा, बिकॉज एग्जाम में जब एक साथ में बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो कंफ्यूजन एग्जाम में ना हो, इसके लिए एक एक वर्ड हमें अच्छे से आना चाहिए। ओके, अब नेक्स्ट पॉइंट आता है कि like if today is Monday, आज डे कौन सा है, मंडे, हम ऐसा मान रहे हैं, let today is Monday. Now what is the probability of having Sunday tomorrow? कल संडे होने के चांसेस कितने हैं? What is the probability of getting Sunday tomorrow? क्या आंसर करेंगे? 1/7, 2/7, 0/7, क्या आंसर करेंगे? तो ऐसे क्वेश्चन में कई बार आंसर हमारे सामने 0 भी आता है और कई बार 1/7, तो दोनों में से कौन सा आंसर करेक्ट है? क्या 1/7 करेक्ट आंसर है? No, 1/7 is the wrong answer. Because अगर हम ये कहते हैं आज मंडे है और कल संडे होने के चांसेस 1/7, मतलब कहीं ना कहीं हमारे मन में डाउट है कि कल संडे आ भी सकता है, क्योंकि जब हम कह रहे हैं 1/7 is the chances of happening that event, कि वो इवेंट हो सकता है, उसके इतनी चांसेस है।
अगर चांसेस है लेकिन प्रैक्टिकली अगर हम देखें तो मंडे के बाद नेक्स्ट डे सिर्फ ट्यूसडे ही आ सकता है, संडे इज नॉट पॉसिबल। तो इसे हम क्या कहेंगे? Impossible event. This event is known as impossible event. और जब कोई भी इवेंट इम्पॉसिबल होता है तो उसकी Probability ऑलवेज क्या लिखेंगे? Zero. So this is an impossible event. Impossible event that means ऐसा इवेंट जो कभी अकर नहीं हो सकता, चाहे सुनामी आ जाए, बारिश आ जाए, बाढ़ आ जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन मंडे के बाद संडे तो नहीं आने वाला। सिर्फ और सिर्फ क्या आएगा? ट्यूसडे ही आएगा। ओके, चलो अब बताओ, what is the probability of getting Tuesday tomorrow? कल ट्यूसडे होने के चांसेस कितने हैं? वन बाय सेवन, जीरो या सेवन बाय सेवन या वन, क्या कहेंगे? तो अब देखें, ये हमें पता है कि मंडे के बाद तो ट्यूसडे ही आएगा, तो इसे कहा जाता है श्योर इवेंट, श्योर या फिर सर्टेन इवेंट। तो ऐसे इवेंट जो तो होके रहेंगे, फिक्स है, उसे हम रोक नहीं सकते हैं, तो ऐसे इवेंट कहते हैं श्योर इवेंट या certain event, and probability is equal to one. उनकी Probability ऑलवेज कितनी होगी? वन। हम चाहे कुछ भी कर लें बट मंडे के बाद तो ट्यूसडे ही आएगा। So it is sure event, तो Probability लिखेंगे इक्वल टू वन। फाइन। सो ये हो गई next two categories and next two terms, impossible event and sure event. एक के चांसेस जीरो और दूसरे के चांसेस हो गए वन। तो अब हमें पता है Probability की जो वैल्यू है, Probability की वैल्यू कहां से कहां तक हो सकती है? फ्रॉम zero to one. Probability की वैल्यू जीरो से लेके वन तक कुछ भी हो सकती है, both inclusive. That means zero भी हो सकती है, वन भी हो सकती है और इनके बीच में और कोई दूसरी वैल्यू। तो Probability की वैल्यू वन से ज्यादा कभी नहीं आएगी। अगर हमारे सॉल्व करने से आ जाती कभी, that means there is something wrong, कहीं ना कहीं पे कुछ ना कुछ गलत हुआ है, अदरवाइज वन से ज्यादा नहीं आ सकती। एंड क्या वैल्यू कभी नेगेटिव आ सकती है? No, that is also not possible. Probability की वैल्यू ऑलवेज ऑलवेज कैसी रहेगी? Positive. It can never ever be negative, कभी भी नेगेटिव नहीं होगी।
ओके, ये भी नोट कर लें, नोटेड। नेक्स्ट, अब आता है इस चैप्टर का सबसे important term, most most important term, जिसके बिना ये चैप्टर सब बेकार है, पूरा अधूरा चैप्टर है अगर वो टर्म हमें नहीं पता है तो। तो इतना इंपॉर्टेंट टर्म है ये, तो हमें हमेशा ये टर्म याद होना चाहिए। तो ये टर्म कौन सा है, इसे हम लिखेंगे mutually exclusive, mutually exclusive events, mutually exclusive events सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है ये। क्या मीनिंग होता है इसको समझ लेते हैं पहले। बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है, सिंपल सी, अ, सिंपल सा एक सेंटेंस है जो हम डिस्कस कर रहे हैं। ऐसे इवेंट्स, ऐसे इवेंट्स जो साथ में अकर नहीं हो सकते, ऐसे इवेंट्स जो साथ में अकर नहीं हो सकते उसे कहा जाएगा Mutually Exclusive Events. ठीक है, सिंपल सा पॉइंट है। ऐसे इवेंट जो साथ में नहीं हो सकते उसे कहेंगे mutually exclusive event. That means event अगर ए होगा तो बी नहीं होगा, और अगर इवेंट बी होगा तो ए नहीं होगा। That means only one at a time, एक टाइम पे एक ही इवेंट होने वाला है, दूसरे इवेंट उसके साथ में अकर नहीं हो सकते।
ये सिंपल सी डेफिनेशन है किसकी? Mutually Exclusive Events की। Those events which cannot occur together. लिख लेते हैं, those events which cannot occur together, उसे कहेंगे Mutually Exclusive Event। अब इसका एग्जाम्पल लेते हैं ताकि हमें कॉन्सेप्ट पूरा समझ में आ जाए। Like probability of getting head and tail on the coin. Coin के ऊपर हेड एंड टेल का आना, तो head is the one event and tail is the other event. तो अगर हेड आएगा तो टेल को आने से रोक देगा, और अगर टेल आ गया तो हेड को आने से रोक देगा। तो इट मीन्स दोनों में से एक बार में एक ही इवेंट हो सकता है, दूसरा इवेंट नहीं होगा। इसे क्या कहेंगे? इसे कहेंगे हम Mutually Exclusive Event। या तो हेड होगा या फिर टेल। सिमिलरली सेकंड एग्जाम्पल आता है डाइस का। एक डाइस हमने थ्रो किया है तो डाइस पे कौन सा नंबर आएगा? अगर नंबर वन आ गया तो वो बाकी नंबर्स को आने से रोक देगा, अगर नंबर टू आ गया तो फिर वो बाकी आने, बाकी नंबर को आने से रोक देगा। दैट मीन्स एक इवेंट का अकर होना दूसरे इवेंट को प्रिवेंट कर देता है, रोक देता है, उसे कहेंगे Mutually Exclusive Events। ठीक है, one more example, CA foundation, CA foundation and CA final, these are the two events. क्या दोनों इवेंट साथ में अकर हो सकते हैं? नो। अगर कोई स्टूडेंट CA FOUNDATION कर रहा है तो साथ में फाइनल नहीं कर सकता, कोई फाइनल कर रहा है तो साथ में CA FOUNDATION नहीं कर सकता। तो ये दोनों इवेंट्स एक ही जना एक साथ में नहीं कर सकता। So these two are different events, they cannot occur simultaneously. ये इवेंट साथ में नहीं हो सकते। फाइन। फिर आता है next, not mutually exclusive Not mutually exclusive events. That means ऐसे इवेंट जो साथ में हो सकते हैं उसे कहा जाएगा नॉट Mutually Exclusive Events, जो साथ में अकर हो सकता है। तो events which can occur together, ऐसे इवेंट जो साथ में अकर हो सकते हैं तो उसे क्या कहा जाएगा? Not Mutually Exclusive Events. अब इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है? एग्जाम्पल बड़ा सिंपल है। Like first event is number 2 on the dice and second event is even number on the dice. Dice पे नंबर 2 का आना एंड डाइस पे इवन नंबर आना, तो इवन नंबर का मतलब हो गया 2, 4 एंड 6 और इधर है नंबर 2। दैट मीन्स दोनों में क्या कुछ कॉमन है? Yes, number 2 is common, number 2 common है। तो अगर नंबर 2 आता है दैट मीन्स कौन सा इवेंट ओकर हो रहा है? फर्स्ट इवेंट भी हो रहा है, सेकंड भी हो रहा है। दैट मीन्स ऐसा कोई चांस है जब दोनों अकर हो सकते हैं। दैट मीन्स फर्स्ट इवेंट भी हो गया और सेकंड इवेंट भी अकर हो गया। सो, ऐसे केसेस को हम कहेंगे नॉट Mutually Exclusive, जो साथ में अकर हो सकते हैं। ठीक है। Similarly one more example, CA foundation and BCom. So these are two different events, two different courses. क्या दोनों को साथ में किया जा सकता है? यस, दोनों साथ में किए जा सकते हैं। कोई स्टूडेंट फाउंडेशन भी कर रहा है और BCOM भी कर रहा है, तो बिल्कुल ऐसा पॉसिबल है। दोनों इवेंट्स साथ में अकर हो सकते हैं। So these are not Mutually Exclusive Events. Fine. तो ये टर्म सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हमें ऑलवेज ऑलवेज याद होना चाहिए।
Fine. Now the next term is sample space. Sample space क्या होता है? It is a set of all possible events. ये सारे पॉसिबल इवेंट्स का एक set and total of all events is equal to 1। कि सारे इवेंट्स की probability का सम कितना होगा? 1 होगा। जैसे we can take one example. First example is tossing a coin. एक कॉइन को हमने टॉस किया तो इसके लिए हमें Sample Space लिखना है। So we will write S colon and then bracket. Bracket में क्या लिखेंगे? All possible cases. So possible cases are 2, that is head and tail. तो दोनों केसेस हमने लिख दिए। अब हमने कहा इनकी probability का सम फिक्स है, वो कितना है? 1। Like chances of getting heads is 1 by 2 and chances of getting tails is also 1 by 2, so total is equal to 1. Total आ गई है 1. Similarly, throwing a dice, throwing a dice, जब हम डाइस थ्रो कर रहे हैं then what is the sample space, तो उस पे नंबर क्या आएगा? 1, 2, 3, 4, 5 और 6। तो these are the all possible outcomes. और जब हम इनकी probability को ऐड करेंगे, सो 1 आने के चांसेस 1 बाई 6, 2 के भी 1 बाई 6, सभी के कितने हैं? 1 by 6। So total is again equal to 1। तो टोटल तो 1 ही आने वाली है, तो इसे कहा जाएगा Sample Space. तो it is a set of all possible outcomes, सारे आउटकम्स का एक साथ में होना, that is sample space. Okay, yes class. So probability में अब हम नोट्स पे आते हैं और जो भी अभी हमने डिस्कस किया है उसे अब नोट्स में से हम वापस से एक बार फटाफट से कवर कर लेंगे। सबसे पहले आता है मीनिंग ऑफ Probability.
सो, इसको रीड कर रहे हैं हम पहले, फिर वापस एक बार डिस्कस कर लेंगे ताकि जो भी हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट है वो स्ट्रांग हो जाए। अगर बेसिक स्ट्रांग नहीं होगा तो फिर पीछे वाले क्वेश्चंस में हमें दिक्कत आएगी, इसलिए हम बेसिक्स को पहले स्ट्रांग कर लेते हैं। So the meaning of the term probability, so it simply means chance of happening an event, किसी इवेंट के अकर होने के चांसेस। जैसे कल हमने एग्जाम्पल लिया था, uh, getting head when a coin is tossed, जब एक कॉइन को टॉस किया जाता है तो हेड के आने के चांसेस। सिमिलरली डाइस को थ्रो करने पे उसके ऊपर नंबर टू, नंबर फोर आने के chances. Similarly when a card is drawn from a packet of playing cards, playing card के पैकेट में से हमने एक कार्ड निकाला है, सो इन सब में क्या होगा, कुछ ना कुछ probability रहेगी, यानी कि उस पर्टिकुलर इवेंट के अकर होने के चांसेस क्या है। So initially probability was branch of mathematics, कि स्टार्टिंग में जब, अ, इस चीज को फाइंड आउट किया था तब ये थी ब्रांच ऑफ MATHEMATICS, बट जैसे जैसे MATHEMATICS में नए कॉन्सेप्ट्स ऐड होते गए तो उसको एक डिफरेंट पार्ट में हमने डिवाइड कर दिया, that is statistics. Okay, so probability में अब हमने, अ, क्या किया है, इसे टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। One is subjective and second one is objective. So two broad divisions of probability are subjective and objective. Subjective is basically dependent on personal judgment, experience, personal judgment पे डिपेंडेंट है, फिर एक्सपीरियंस पे डिपेंडेंट है, and it may be influenced by some personal belief, attitude, biasness of the person applying it. यानी कि सब्जेक्टिव सब कुछ एक पर्सन पे डिपेंडेंट है, जिसकी जैसी इच्छा होगी वो उसके अनुसार आंसर करेगा। तो it purely depends on the person's nature, attitude, knowledge, belief etcetera. Okay, so in the field of uncertainty this would be quite helpful and is being applied in the area of decision making management. तो ऐसी जगह जिसके बारे में हमें कुछ भी नहीं पता कि क्या सिचुएशन है, तो ऐसी जगह पे इस सब्जेक्टिव probability को काम में लिया जाता है कि लाइक हमें कोई डिसीजन लेना है रिगार्डिंग एनी बिजनेस अपॉर्चुनिटी, तो वो डिसीजन हम किस तरीके से लें, तो उसके लिए हम एक्सपर्ट्स के पास में जाते हैं फॉर देयर कंसल्टेंसी।
हर पर्सन, हर कंसल्टेंट का आंसर थोड़ा वेरी कर सकता है क्योंकि वो सब उनके नॉलेज पे डिपेंडेंट है। तो हम उनकी गाइडेंस लेके अच्छी बिजनेस अपॉर्चुनिटी को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इस तरह से सब्जेक्टिव Probability को यूज किया जाता है फॉर डिसीजन मेकिंग, बट सबका आंसर सेम नहीं होता है। Then second one is objective. It does not depend on personal judgement. ये पर्सनल जजमेंट पे डिपेंडेंट नहीं है। और एग्जाम्पल वही है जो भी हमने डिस्कस किया, tossing a coin, throwing a dice etcetera. और ऐसा क्यों है, ये पर्सन पे डिपेंडेंट क्यों नहीं है? Because here we use scientific formula. एक प्रॉपर फॉर्मूला हम यूज करते हैं जिस वजह से सभी का आंसर सेम आता है। फाइन, चलिए फिर आते हैं हम बेसिक टर्म्स पे। पहली टर्म जो हमने डिस्कस की है that is experiment, also known as trial. Experiment को और कहा जा सकता है trial. So an experiment may be described as performance that produces certain result. कैसे डिफाइन कर रहे हैं? एक्सपेरिमेंट का मतलब है परफॉर्मेंस, ऐसी परफॉर्मेंस जिससे क्या आता है, कुछ रिजल्ट हमारे पास में आता है। Performance that produces certain result is known as experiment. Like tossing a coin. तो कॉइन अगर हम टॉस करेंगे तो रिजल्ट क्या होगा, हेड्स और टेल। सो कॉइन टॉस करना is a performance. Similarly throwing a dice is also a performance. तो इसे हम कह रहे हैं एक्सपेरिमेंट और trial. Similarly drawing a card from a pack of playing cards. तो ये सारे एग्जाम्पल किसके हो गए, एक्सपेरिमेंट के। अब आते हैं random experiment. Now what is the difference between experiment and random experiment? Read out करते हैं। An experiment is defined to be random if it results, if the result of experiment depend on chance only. अगर एक्सपेरिमेंट का रिजल्ट डिपेंड करता है किस पे, चांस पे। चांस का मतलब क्या है, कुछ भी हो सकता है, नथिंग इज फिक्स्ड कि कुछ भी हो सकता है, हेड भी आ सकता है और टेल भी आ सकता है, डाइस पे नंबर वन भी आ सकता है, सिक्स भी आ सकता है। सो नथिंग इज फिक्स्ड। तो जहाँ पर हमारा रिजल्ट चांस पे डिपेंड करता है तो उस एक्सपेरिमेंट को कहा जाएगा random experiment. So same example फिर से रिपीट हो रहा है। तो कॉइन वाला एग्जाम्पल, डाइस वाला एग्जाम्पल बहुत सारी प्लेसेस पे फिट होता है। ओके, सो कॉइन वाला एग्जाम्पल फिर से आ गया, head and tail, these are the two events, two outcomes of random experiment.
नेक्स्ट, अब बात आ रही है इवेंट की आउटकम की। तो जो रिजल्ट हमने देखा है कि result of experiment is known as outcome और event. So the results और outcomes of random experiment, random experiment का रिजल्ट उसे हम क्या कह रहे हैं? Events. So head and tail are the two events on tossing a coin. Number 1 to 6 are also events on throwing a dice. तो ये सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं, बट फास्ट हम रीड आउट कर रहे हैं ताकि एक बार पूरा वापस गो थ्रू हो जाए। Next is sample space, set of all possible events. It is a set. किसका सेट है? सारे पॉसिबल इवेंट का। It is known as sample space and every event, उस हर इवेंट को, एक एक इवेंट को कहा जाएगा sample point, sample point. And इसमें एक और बात हमने डिस्कस की थी, सम ऑफ Probability. Probability का सम कितना होगा? Equal to 1, equal to 1। Okay, अब इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन है हमारे पास, फटाफट से इसे सॉल्व कर लेते हैं। Question number first, when a dice is tossed, जब एक डाइस को टॉस किया जाता है, द Sample Space is, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, आंसर इज सी, कोई डाउट नहीं होना चाहिए इसमें। Second, sum of all probabilities of a sample point is equal to, सारे सैंपल पॉइंट मतलब सारे इवेंट्स की Probability का सम कितना होगा? 1, option number D. Third, which of the following set of function define a probability space on S equals to A1, A2 and A3? So this is the sample space. अब इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है ये हमें बताना है। तो कैसे पता लगेगा कौन सा ऑप्शन Sample Space है? तो sample space means set of all possible outcome, और जब सारे आउटकम आ जाएँगे तो उनका सम होना चाहिए 1। दैट मीन्स जिस ऑप्शन का टोटल 1 आएगा, जिस ऑप्शन का टोटल 1 होगा, that will be the correct answer. तो चलिए देखते हैं किसका टोटल 1 आ रहा है। First option is one by three plus one by two plus one by four. तो अगर आपकी कैलकुलेशन थोड़ी सी फास्ट है तो आप इसको ओरली फटाफट से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे? One by three means point three three, one by two is point five and one by four is point two five. सबका अगर हम सम करेंगे तो कितना आता है? More than 1, more than 1, that means A option is wrong. Second, one by three is point three three, One by six is zero point one six और we can say one seven. One by two is zero point five. Now total is equal to one. अगर आपको डेसिमल में नहीं आ रहा है फास्ट कैलकुलेट करना तो आप इसका एलसीएम लेके भी कर सकते हैं, बट बेटर is कि आप ये कैलकुलेशन ओरली करें, बिकॉज हमारा टाइम सेव होगा, एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता हमारे पास। तो सिंपली तीनों का सम कितना आ गया, one. So option number B is correct. Now we come to question number four. Let P be a probability function on S x1, x2, x3, and probability of x1 is 1 by 4, probability of x3 is 1 by 3. Find the probability of x2. तो चलिए अभी हमें जो पता है that is probability of x1 plus probability of x2 plus probability of x3, इनका सम होता है 1। अब हमारे पास px2 की वैल्यू मिसिंग है, तो क्या करेंगे, 1 में से x1 and x3 दोनों की वैल्यूज को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। So 1 minus 1 by 4 and minus 1 by 3. So 4 and 3 का एलसीएम कितना होगा, 12. So 12 minus 3 minus 4, simply 5 by 12. Option number A is the correct answer. Fine, A is the correct answer. तो ये सारे क्वेश्चन थे based on sample space. Next, अब नेक्स्ट जो टर्म यहाँ पे दे रखी है, ये टर्म हमने अभी तक डिस्कस नहीं की है, इसे डिस्कस करते हैं पहले। Simple event and composite event. Event दो तरीके से हम डिवाइड कर सकते हैं, simple and composite. An event which has only one sample point is known as simple event. Simple event जैसे एक डाइस हमने थ्रो किया एंड उस पर नंबर टू आने के चांसेस, नंबर टू आने के chances. So only one thing is favourable, that is number two. इसके अलावा और कुछ भी फेवरेबल नहीं है। So there is only single event. तो ऐसा इवेंट जिसको हम फर्दर स्प्लिट नहीं कर सकते, दैट इज सिंपल इवेंट। ऐसा इवेंट जिसको फर्दर स्प्लिट नहीं किया जा सकता उसे हम कहेंगे सिंपल इवेंट। तो कॉम्पोजिट क्या होगा? ऐसा इवेंट जिसको हम फर्दर स्प्लिट कर सकते हैं उसे कहा जाएगा कॉम्पोजिट इवेंट। कैसे? एग्जाम्पल क्या है? लाइक Probability, probability of getting even number on the dice. अब हमने कह दिया इवन नंबर, तो हमारे इवेंट्स क्या हो सकते हैं? नंबर 2 आ सकता है, नंबर 4 एंड इवन नंबर 6। इन तीनों में से कोई भी नंबर आ सकता है, 2, 4 और 6। तो ऐसा इवेंट जिसको हम फर्दर स्प्लिट कर सकते हैं, that is known as composite event. और जो हमारा प्रीवियस एग्जाम्पल था उसमें ओनली नंबर 2 रिक्वायर्ड है, तो उस 2 को हम स्प्लिट नहीं कर सकते हैं, so that was simple event. Similarly number greater than 4 required है ऑन द डाइस। अब नंबर ग्रेटर देन 4 कौन सा हो सकता है? 5 एज वेल एज 6। तो ये दो फिर से इवेंट डिवाइड हो गए। Number greater than 4, that means number 5 और नंबर 6। तो इस इवेंट को हमने फर्दर स्प्लिट कर दिया, so this is again composite event. तो रीड आउट कर लें। Composite event is an event which can be split into two और मोर सिंपल इवेंट्स। दो या दो से ज्यादा सिंपल इवेंट्स में हम जिसे डिवाइड कर सकते हैं उसे कहा जाएगा कॉम्पोजिट इवेंट। अब इससे बेस्ड क्वेश्चन नंबर 5 हमें गिवन है। An event that can be split into further event is known as composite event. Option number D. Next term हमारे पास आता है equally likely events and not equally likely events. Equally likely events कौन से होते हैं? ऐसे इवेंट्स, ऐसे इवेंट्स जिनके अकर होने की probability इक्वल होती है, सेम होती है, उसे कहा जाएगा equally likely events. Events having equal probability is known as equally likely event. जैसे कॉइन हमने टॉस किया, हेड आने के चांसेस 1/2, टेल आने के chances again 1/2, so these two events are equally likely. Similarly a dice is thrown, number 1 आने के चांसेस 1/6, नंबर 2 आने के चांसेस अगेन 1/6, नंबर 3 के चांसेस इज आल्सो 1/6। तो जब सारे इवेंट्स के चांसेस 1/6 है तो इसे भी हम क्या कहेंगे? Equally likely events.
So if one of the outcome cannot be expected to occur in preference to another, दोनों की प्रेफरेंस अलग नहीं है, मतलब बराबर है दोनों की प्रेफरेंस, तो उसे कहा जाएगा इक्वली लाइकली इवेंट्स। एंड अगर दोनों की परफॉर्मेंस, दोनों का जो आने की probability है अलग है, तो उसे कहेंगे नॉट इक्वली लाइकली। सो अगर किसी इवेंट ए के अकर होने के चांसेस वन बाय थ्री है एंड इवेंट बी के लिए वन बाय फोर है, दैट मीन्स दोनों की probability डिफरेंट है। So this is known as not equally likely, not equally likely. Fine. Then next term is impossible event. ये हमने डिस्कस किया है। Probability of an event which is not possible is always equal to zero. ऐसा कोई इवेंट जो हमें पता है कभी नहीं होगा, ऐसा इवेंट जो कभी नहीं होगा उसे हम क्या कहेंगे? Impossible event. Like next year 2020 आ जाए, 19 नहीं आए, क्या पॉसिबल है? No, it is not possible. पहले 2019 ही आएगा, 20 नहीं आ सकता। तो probability is equal to 0। And sure event या सर्टेन इवेंट, तो ऐसा इवेंट जो फिक्स है ऑलवेज अकर होगा, ऐसा इवेंट जो अकर होगा उसे हम क्या कहेंगे? श्योर इवेंट या सर्टेन इवेंट। कि लाइक नेक्स्ट ईयर 2019 आ जाए, इसके चांसेस कितने हैं? भैया ये तो फिक्स इवेंट है, तो ये तो हो के रहेगा, हम चाहे कुछ भी करें 2019 तो 18 के बाद में ही आने वाला है। तो it is known as sure event and sure event की probability equal to 1. Fine. Now question number 6, when none of the outcome is favorable to the event, किसी इवेंट पे कोई भी आउटकम फेवरेबल नहीं है, then event is said to be impossible, कि वो इवेंट नहीं होगा। 7, if probability of A is equal to 0, then event A, तो इवेंट A क्या होगा? Will never happen. Event A occur नहीं होगा, will not happen. क्या टिक करेंगे? Will never happen. Event A कभी नहीं होगा। मे का मतलब तो क्या हो गया, कभी होगा कभी नहीं होगा, बट हमें जब पता है जीरो है, इम्पॉसिबल यानी कि कभी नहीं होगा। Option A is correct.
Eighth, probability of A is equal to 1. That means event A is known as, क्या कहेंगे, this is known as sure event. ये तो अकर होगा। फिर आता है हमारा सबसे important term, that is mutually exclusive and not mutually exclusive events. Mutually exclusive and not mutually exclusive. If occurrence of one of them prevent the occurrence of other, एक इवेंट का अकर होना दूसरे इवेंट को अकर होने से रोक देता है, then these events are known as mutually likely event. That means दो अगर इवेंट्स हैं तो दोनों में से एक टाइम पे एक ही इवेंट होगा, दूसरा अकर नहीं हो सकता, तो उसे कह देंगे mutually exclusive events. And not mutually exclusive when two events may occur simultaneously, दोनों साथ में हो सकते हैं, then these events are known as not mutually exclusive. Not mutually exclusive, that means दोनों साथ में हो सकते हैं। दोनों के एग्जाम्पल हमने डिस्कस कर रखे हैं। तो सबसे पहले बताएँ, टॉसिंग अ कॉइन किसका एग्जाम्पल है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव या not mutually exclusive? Answer is simple, mutually exclusive. Head आएगा तो टेल नहीं आएगा, और अगर टेल आता है तो हेड नहीं आएगा। Similarly, throwing a dice is also an example of mutually exclusive events. Then CA foundation and CA final, ये दोनों साथ में नहीं हो सकते। ये किसका एग्जाम्पल है? Mutually exclusive. Then CA foundation and BCom graduation, ये दोनों साइमल्टेनियसली पॉसिबल है। So these events are not mutually exclusive. Fine. फिर next, independent events and dependent events. अगर किसी एक इवेंट का अकर होना दूसरे इवेंट को अफेक्ट कर देता है, किसी एक इवेंट का अकर होना अगर दूसरे इवेंट को अफेक्ट कर देता है तो उसे हम कहेंगे डिपेंडेंट इवेंट। Dependent event. और अगर फर्स्ट इवेंट का या एक इवेंट का अकर होना दूसरे को अफेक्ट नहीं करता है तो उसे कह देंगे इंडिपेंडेंट इवेंट। रीड आउट करते हैं। If the happening of one event is not affected by the happening of other, एक इवेंट का दूसरे पे अफेक्ट नहीं हो रहा है तो उसे कहेंगे independent event. And dependent, two or more events are said to be dependent if happening of one event affects other event. एक इवेंट का होना दूसरे को अफेक्ट कर देता है, that is dependent event. Example हम ले लेते हैं, like there is a bag containing balls. Bag में हमारे पास क्या अवेलेबल है? बॉल। बॉल कौन सी है? रेड कलर की। And second ball is of green colour. दूसरी बॉल है हमारे पास ग्रीन कलर की। तो दो कलर की बॉल्स हमारे पास अवेलेबल है। कितनी कितनी है? रेड वाली है 6 एंड ग्रीन इज 4। तो in total there are 10 balls in the bag. 10 balls available हैं। अब हमें पूछा जाए what is the probability of drawing a red ball. Red ball draw करने के चांसेस क्या है? तो हमारा आंसर क्या होगा? Probability of red ball equals to, formula is favourable cases, favourable outcomes upon total outcomes. Favourable ball कितनी है? तो रेड बॉल्स आर 6, तो 6 is the favourable and total balls are 10, so 6 upon 10, और we can say 3 upon 5. Similarly, what is the probability of getting green balls? Green ball आने के चांसेस क्या है? तो ग्रीन का हमें पता है 4 are green balls out of 10, so we can write 2 by 5 is the probability of getting green ball. अब बात ये आती है, अब हमने क्या किया है, 1 रेड बॉल ड्रॉ कर ली है। तो अगर हमने 1 रेड बॉल निकाल दी है तो रिमेनिंग बॉल्स हमारे पास कितनी है? रिमेनिंग बॉल्स आर 9। और अब अगर ग्रीन बॉल निकाली जाए then what is the probability of getting green ball? Situation क्या है फिर से समझें। रेड बॉल हमने ऑलरेडी ड्रॉ कर ली है। Now remaining, remaining balls are 9। अब हमें फिर से क्या बताना है? Probability ऑफ ग्रीन बॉल। तो ग्रीन बॉल कितनी है? 4, लेकिन टोटल बॉल्स अब कितनी बची है? 9। So what is the probability this time? 4 by 9। पहले कितना आ रहा था? 4 बाय 10, अभी आ रहा है 4 बाय 9। पहले हमने ग्रीन बॉल निकाली थी, अभी भी ग्रीन बॉल निकाल रहे हैं, बट पहले वाले केस में क्या था, अगर हमने रेड बॉल पहले निकाली है तो उसे वापस अंदर रख दिया, which makes total ball again equal to 10।
कि पहले वाले केस में टोटल बॉल तो हमारे पास 10 ही थी, एक बॉल निकाली तो वापस रख दी थी। बट सेकंड वाले केस में क्या हो रहा है, अगर हमने पहले रेड बॉल निकाली है तो उसे वापस बैग में नहीं रखा गया है। So remaining balls are 9 और ऐसे केस में ग्रीन बॉल की probability अफेक्ट हो गई। So first case is known as case of independent event and second one is dependent event, because second event first पे डिपेंडेंट हो गया है। फाइन, तो इस पार्ट को हम आगे डिटेल में और डिस्कस करेंगे। अभी आते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, एग्जॉस्टिव इवेंट्स। एग्जॉस्टिव का मतलब क्या होता है? Again the total number of events. Exhaustive का मतलब है टोटल नंबर ऑफ इवेंट कि इससे ज्यादा नहीं हो सकता। This is the maximum limit, इस लिमिट से ज्यादा पॉसिबल नहीं है, उसे कहा जाएगा एग्जॉस्टिव इवेंट। जैसे कॉइन टॉस करने पर क्या आएगा, हेड या टेल, तीसरा कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो head and tail are exhaustive events. Similarly dice हमने थ्रो किया है तो नंबर 1 से लेके 6 तक कुछ भी आ सकता है, लेकिन इसके अलावा कुछ नहीं आ सकता, तो this is also exhaustive. Fine, तो total number of possible outcome of a random experiment is known as exhaustive event, उसे एग्जॉस्टिव इवेंट कहा जाएगा। So next is question number 9. If an unbiased coin is tossed once, then the two events head and tail are. तो head and tail क्या है? फर्स्ट ऑप्शन क्या म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है? बिल्कुल है, क्योंकि दोनों साथ में नहीं हो सकते। सेकंड एग्जॉस्टिव, कि एग्जॉस्टिव भी है ऑफकोर्स, because इन दोनों के अलावा कोई तीसरा इवेंट पॉसिबल नहीं है। थर्ड वन इक्वली लाइकली, ये भी है बिकॉज दोनों की probability 1/2। So answer is all of these, option number D. 10. If probability of A is equal to probability of B, then two events A and B, ये दो इवेंट्स कैसे हैं? तो इन्हें कहा जाएगा इक्वली लाइकली इवेंट्स। क्या ये इंडिपेंडेंट हो सकते हैं? हमें नहीं पता, इक्वल चांसेस है, इसका मतलब ये जरूरी नहीं कि वो डिपेंडेंट या इंडिपेंडेंट, ये हम जस्टिफाई नहीं कर सकते, बट इतना कह सकते हैं कि दोनों की probability सेम है, so it is equally likely.
11. If A, B and C are mutually exclusive and exhaustive events, कैसे हैं? म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, दैट मीन्स इन तीनों में से कोई एक इवेंट होगा एक पॉइंट ऑफ टाइम पे, तीनों साथ में नहीं हो सकते। एग्जॉस्टिव मतलब इनसे अलावा कोई इवेंट पॉसिबल नहीं है। तो जब एग्जॉस्टिव की बात हो रही है तो उसका टोटल कितना होना चाहिए? Always equal to 1, because exhaustive में सारे इवेंट्स आ जाते हैं एंड सबकी Probability का total equal to 1। So answer is option number B. 12. Probability of A is 1 by 3 and for B is 1 by 4. Then events A and B are. कैसे इवेंट्स हैं? First option is not equally likely, बिल्कुल सही है क्योंकि दोनों साथ में दोनों की Probability इक्वल नहीं है। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव ये हम जस्टिफाई नहीं कर सकते, हमें नहीं पता। इक्वली लाइकली तो बिल्कुल नहीं है, and is none of this. तो बेस्ट आंसर क्या है? Option number A, not equally likely. Fine. तो ये हो गए सारे क्वेश्चंस जो कि हमारे टर्म्स पे बेस्ड थे। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्लेइंग कार्ड्स की। So playing cards in total हमारे पास कितने कार्ड्स होते हैं एक पैकेट में? So we all know that there are 52 cards in a packet. एक पैकेट में 52 कार्ड्स होते हैं एक्सक्लूडिंग जोकर्स। जोकर्स को छोड़ के जोकर ऐड कर दें that makes 54, but normally we take 52 cards excluding joker. Now these 52 cards are divided into 4 parts. इनको हम चार कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। अब ये 4 कैटेगरीज कौन-कौन सी है वो देखें। Category number first, second, third and fourth. ये 4 कैटेगरीज कौन सी है, इनके नेम हमें पता होने चाहिए। First one is heart. First category कौन सी है? हार्ट, जिसे हिंदी में कहा जाता है लाल पान। लाल पान, heart. Second one is diamond. Second हो गया है diamond. Then third one third one is spade. Spade का मतलब क्या है? स्पेड मीन्स हुकुम का पत्ता। एंड डायमंड का मतलब क्या था, जिसको हिंदी में कहा जाता है ईंट। And last one is club, that is Hindi में कहते हैं चिड़ी और इंग्लिश में it is club. So there are four categories. First two category are red in colour and next two categories are black in colour. Heart and diamond दोनों का रेड कलर होता है एंड स्पेड एंड क्लब दोनों का ब्लैक कलर। अब बात यह आती है कि इन सब के अंदर कौन-कौन से कार्ड्स अवेलेबल होते हैं। लाइक हार्ट कहाँ से स्टार्ट होता है? From number 2, 3 and so on up to 10। Then 10 के बाद में क्या स्टार्ट होते हैं? Face cards. फेस कार्ड्स कौन से होते हैं? जैक, क्वीन, किंग, ये तीनों हो गए फेस कार्ड। और उसके बाद में आता है एस, इक्का। तो एस पे कोई फेस नहीं बना होता है, तो फेस कार्ड्स कौन से होते हैं? जैक, क्वीन एंड किंग। तो इन टोटल ये कितने कार्ड्स हो गए? 13 कार्ड्स। हार्ट में 13 cards. Same number of cards are available in each category. Her category में 13 13 कार्ड्स होते हैं, which makes total 52। इससे हमारी टोटल आ जाती है 52। तो एक पैकेट में ये 52 कार्ड्स हो गए। अब इसके ऊपर बेस्ड कुछ क्वेश्चन अगर पूछे जाते हैं तो कैसे आंसर करना है। Like a card is drawn at random, हमने रैंडमली एक कार्ड निकाला है एक पैकेट में से। Now what is the probability of getting card of club? Club का कार्ड आने के चांसेस क्या है? तो formula is same, favourable upon total. Favourable cards, club के कार्ड्स कितने होते हैं? 13, and total number of cards are 52. So the probability will be 1 upon 4. 1 upon 4. Similarly, अगर पूछा जाए what is the probability of getting an ace, इक्का आने के चांसेस क्या है? तो अगर देखा जाए हर कैटेगरी में एक एस अवेलेबल है, that means in total there are 4 aces, 4 इक्के होते हैं। So 4 divided by 52 is 1 by 13. 1 by 13. Similarly, what is the probability of getting card of king? बादशाह, किंग आने के चांसेस, किंग कितने होते हैं? There are 4 kings. So 4 divided by 52, so answer is again 1 by 13. Fine. तो इतने सिंपल सिंपल क्वेश्चन है ये सारे। Next is probability of getting Queen of heart. Probability of getting queen of heart. Queen of heart कितनी होती है? Only 1. So 1 divided by 52. Total cards 52, उसमें से queen of heart is only 1. So 1 upon 52. Fine. अब अगर पूछा जाए what is the probability of getting king और क्वीन, या तो किंग आ जाए या फिर क्वीन। तो इस बार फेवरेबल केसेस कितने हुए? किंग हमें पता है कितने होते हैं 4, क्वीन भी कितनी होती है 4. 4 plus 4 becomes 8 out of 52. So 8 by 52, और we can say 2 by 13. 2 by 13. What is the probability of getting card of red color? Red color का कार्ड आने के चांसेस। तो रेड कलर के चांसेस क्या होंगे? सो रेड कलर के कार्ड्स में पता है कौन से होते हैं। First one is heart and second one is diamond. 13 plus 13 is 26. तो 26 by 52, 1 by 2, 1 upon 2. Question number 13 पे आते हैं। अभी तक जो हमने डिस्कस किया है that is basic part of coin, then dice and then playing cards. तो इसी पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन अब हम कर लेते हैं। Question number 13, a card is drawn from well shuffled pack of playing cards. The probability that it is a spade, उस कार्ड के स्पेड होने के चांसेस कितने हैं? So as we all know that spade कितने होते हैं? 13 cards are spade out of 52. So probability will be 1 upon 4. Option number B. 14. A card is drawn from well shuffled pack of playing cards. The probability that it is a king. इस बार पूछा गया है किंग होने के चांसेस। सो किंग कितने होते हैं? 4 out of 52. So 4 by 52, that is 1 by 13.
15. A card is drawn from well shuffled pack of playing cards. The probability that it is the ace of club. Ace of club, चिड़ी का इक्का होने की संभावना, चांसेस क्या होंगे? So there is only single card of ace of club. So one card is favorable out of 52. Simply 1 by 52. 16. The probability <coughs> that a card drawn at random from the pack of playing cards may be either queen or an ace. या तो क्वीन आ जाए या फिर ace. So we all know that there are 4 queens, चार क्वीन होती है और एस कितने हैं? Again there are 4 aces. So 4 plus 4, 8 cases are favorable out of 52. So 8 by 52 और इसको सिंप्लीफाई करने पे आता है 2 upon 13, 2 by 13. 17. A bag contains 6 white and 5 black balls. Total ball कितनी होगी? 11. 6 white and 5 black. One ball is drawn. एक बॉल अब हमने उसमें से निकाली है। The probability that it is white, तो उस बॉल के वाइट होने के चांसेस क्या है? So white ball is 6 out of 11. So 6 by 11, option number C. 18. The probability of drawing a white ball from a bag containing 3 white and 8 black balls. 3 white and 8 black, तो total balls are again 11 and हमें फाइंड क्या करना है? White ball. So 3 upon 11. तो ये सारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इजी थे। फिर नेक्स्ट डाइस बेस्ड क्वेश्चन, ये सारे हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, तो ये आपके लिए होमवर्क है। 19, 20 एंड 21, इसको करने में आपको सिर्फ और सिर्फ 10 सेकेंड चाहिए। 10 सेकेंड में आप तीनों क्वेश्चन कर लेंगे। नेक्स्ट हम आते हैं some more basic questions. The following table gives distribution of 100 student. 100 student का डिस्ट्रीब्यूशन डेटा हमारे पास अवेलेबल है। According to the score in a test of 100 marks. 100 marks का टेस्ट लिया गया, कितने स्टूडेंट्स ने दिया? 100 स्टूडेंट्स ने दिया है। कितने मार्क्स आए वो हमें इस टेबल में गिवन है।
Now a student is selected at random from the above group. इस ग्रुप में से एक स्टूडेंट को हमने सेलेक्ट किया है। Find the probability that his score is under 40. तो स्टूडेंट का स्कोर 40 से बिलो होगा तो उसके चांसेस कितने हैं? तो 40 से बिलो वाले केसेस हमें काउंट करने हैं, like 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30 and 30 to 40. These are the four cases. तो वन बाय वन क्या ऐड करेंगे? 1 plus 11 plus 24 and plus 25. इन सबको हम ऐड कर लेते हैं। कितना आ रहा है? 61. तो आउट ऑफ 100, 61 is favourable. तो 61 divided by 100, 0.61 is the required probability. ये आ गई हमारी required probability. Okay, next is 23. The following table gives distribution of wages of 100 workers. 100 workers का डिस्ट्रीब्यूशन हमें गिवन है। Wages, the class interval and the number of worker. The probability that his wages are under rupees 140. 140 से कम वेजेस होने के चांसेस। तो 140 से कम में सिर्फ और सिर्फ क्या है? 120 to 140. Only this part is, only this part is less than 140. So number of favorable cases are 9, 9 divided by 100. 24. An individual is selected at random from the above group. So again group is same. वही टेबल फिर से हमें दे रखी है और हमें करना क्या है, हमें ये फाइंड करना है the probability that wages are under 160. 160 से कम वेजेस होने के चांसेस। तो 160 से बिलो कितने फिगर्स आएंगे? 9 and 29. 9 and 20, these are the two figures. So total becomes 29 out of 100. Option number C is correct.
Next is 25. For the above table, the probability that his wages are rupees 200 or above. Wages कितनी होनी चाहिए? 200 या उससे ज्यादा। तो 200 या उससे ज्यादा कौन सी है? 8, 35 and 18. 8 plus 35 plus 18. अब इन्हें ऐड कर लेते हैं, कितना आता है? 61. तो 61 divided by 100. This is the required probability. Next is 26. For the above table, the probability that wages are between 160 to 220. 160 से 220 तक वेजेस होने के चांसेस कितने हैं? तो वन बाय वन काउंट करते हैं, 0, 10 and 8. So these are the three figures. तीनों का टोटल हो गया 18. 18 divided by 100. 18 divided by 100. Fine. अब आते हैं हमारे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे। What is the next concept? सबसे पहले हम बात कर रहे हैं leap year and non leap year. Year and non leap year, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? तो ये हमें पता है in leap year there are 366 days. Number of days कितने होते हैं? 366. Whereas in non-leap year number of days are 365. चलिए अब बात आती है वीक्स की। कितने वीक होंगे एक साल में, वन लीप ईयर में? तो ये हमें पता है देर आर 52 वीक्स। अगर हम 52 को मल्टीप्लाई करें 7 डेज इन अ वीक से, एक हफ्ते में 7 दिन होते हैं, 52 multiply by 7, this is 364 days. 364 days. That means 52 complete weeks plus 2 days extra. Extra days कितने हैं? 2. तो 364 this plus 2 days, यहाँ 2 डेज एक्स्ट्रा है। सिमिलरली नॉन लीप ईयर में अगर हम कहें, so there are again 52 weeks, 52 into 7 is 364. 1 day is extra, so plus 1 day.
So non leap year में वन डे एक्स्ट्रा है एंड लीप ईयर में टू डेज आर एक्स्ट्रा। तो पहले हम आते हैं नॉन लीप ईयर पे। नॉन लीप ईयर में जो वन डे एक्स्ट्रा है, ये एक्स्ट्रा डे कौन सा होगा, संडे या मंडे? ये एक्स्ट्रा वन डे कोई भी हो सकता है, ये एक्स्ट्रा वन डे कोई भी हो सकता है, Sunday, Monday, Tuesday, Saturday, any one. Seven में से कोई भी केस हो सकता है। तो अब इसमें क्वेश्चन क्या बनेगा, what is the probability of getting Sunday? तो ये जो एक एक्स्ट्रा डे है इसके संडे होने के चांसेस क्या है? तो संडे होने के चांसेस क्या कहेंगे? There are seven days in a week, seven cases are favourable total and out of them only one case is favourable. सात दिन में से एक दिन फेवरेबल है, so one by seven, one upon seven. Similarly chances of getting Monday, Monday आने की probability क्या है? That is also one by seven. One day is favourable out of seven. Okay, अगर पूछा जाए probability ऑफ गेटिंग सैटरडे और संडे, सैटरडे या संडे होने के chances. Now in this case two days are favourable, या तो सैटरडे आ जाए तो भी फेवरेबल है, संडे आ जाए तो भी फेवरेबल है। So two days are favourable out of seven, so two by seven, two by seven. Next, Tuesday and Wednesday, Tuesday and Wednesday क्या आंसर करेंगे? Two by seven, one by seven और zero. Correct answer is zero. This case is not possible. Possible क्यों नहीं है? हमने लिखा है ट्यूसडे एंड वेडनेसडे, हमारे पास एक्स्ट्रा दिन कितने हैं? ओनली वन डे। तो उस एक दिन में क्या ट्यूसडे और वेडनेसडे दोनों आ जाएंगे? सुबह ट्यूसडे आ जाए और शाम को वेडनेसडे, क्या ऐसा पॉसिबल है? No, this is impossible event. और इम्पॉसिबल के केस में probability is always zero. Okay, चलिए अब आते हैं हम किस पे, लीप ईयर पे। फिर से वही क्वेश्चन है, what is the probability of getting Sunday? तो लीप ईयर में हमारे पास दो दिन एक्स्ट्रा है, टू डेज आर एक्स्ट्रा. अब ये टू डेज कौन से हो सकते हैं? क्या आंसर करेंगे? मंडे और ट्यूसडे।
क्या कोई भी टू डेज हो सकते हैं? मंडे एंड थर्सडे आ सकता है? नो, मंडे एंड थर्सडे नहीं आ सकता, बिकॉज मंडे के बाद तो ट्यूसडे आएगा, ट्यूसडे के बाद वेडनेसडे, वेडनेसडे के बाद थर्सडे। तो हम आंसर क्या करेंगे कि यहाँ पे कोई भी दो दिन नहीं, कोई भी दो कंटिन्यूअस डेज होंगे, कोई भी दो लगातार दिन आ सकते हैं। सो डिफरेंट केसेस बनते हैं, तो ये केसेस हम एक बार नोट डाउन करेंगे। Monday and Tuesday, Tuesday and Wednesday, Wednesday and Thursday, Thursday and Friday, Friday and Saturday, Saturday and Sunday, Sunday and Monday. So these are seven possible cases. अब हमारा क्वेश्चन क्या है? What is the probability of getting Sunday? Sunday आने के चांसेस। तो अब हमें काउंट करना है फेवरेबल केसेस। फेवरेबल केसेस कौन से हैं? Sunday 1 and Sunday 2. So these two cases are favorable. So answer will be 2 upon 7. 2 by 7. Similarly, what is the probability of getting Monday? Monday आने के चांसेस क्या है? तो मंडे को हमें यहाँ सर्च करना है, कहाँ कहाँ पे अवेलेबल है। 1 Monday and second Monday. So again 2 days are favorable out of 7. 2 by 7. Then third, Saturday और संडे. या तो सैटरडे आ जाए या फिर संडे। तो इनमें से चेक करना है आपको कहाँ कहाँ पे फेवरेबल है। This is Saturday, Saturday as well as Sunday and Sunday. So out of 7, 3 cases are favourable. So 3 upon 7. तो सिंपली हमें काउंट कर लेना है out of total how many cases are favourable. Next one, Tuesday and Wednesday. Tuesday and Wednesday, क्या दोनों आ सकते हैं? हमारे पास 2 डेज अवेलेबल है तो ऑफकोर्स दोनों आ सकते हैं, एक दिन ट्यूसडे और एक दिन वेडनेसडे। तो ऐसी पॉसिबिलिटी अवेलेबल है। So this is the favourable case. Answer is 1 upon 7, 1 by 7. Okay.
एक और क्वेश्चन लिखते हैं, probability of getting Thursday और सैटरडे, या तो थर्सडे आ जाए या फिर सैटरडे। तो अगेन फेवरेबल केसेस हमें काउंट करने हैं। This is Thursday, Thursday, then Saturday and Saturday. So 1, 2, 3 and 4. 4 cases are favorable out of 7. So answer is 4 by 7. 4 by 7. Monday and Thursday. What is the probability of getting Monday and Thursday? क्या आंसर करेंगे? 2 डेज अवेलेबल हैं, क्या ये दोनों आ सकते हैं? मंडे भी आ जाए और थर्सडे भी, क्या ऐसी पॉसिबिलिटी अवेलेबल है? No, it is not possible. Possible नहीं है। क्यों नहीं है? Because these two are not continuous days. ये दोनों साथ में नहीं आ सकते। मंडे के साथ या तो ट्यूसडे आएगा या फिर संडे आएगा, but Thursday is not possible. So answer is 0. Okay, तो ये हो गया हमारा पूरा कॉन्सेप्ट। और अब इसमें क्वेश्चन किस फॉर्मेट में आ सकता है कि like normally there are 52 days in a week, sorry in a year. एक साल में 52 वीक्स हमारे पास अवेलेबल हैं। अब बात आती है कि वो जो 1 डे एक्स्ट्रा है नॉन लीप ईयर में एंड 2 डेज एक्स्ट्रा है लीप ईयर में, तो उसके लिए क्या पूछा जा सकता है? What is the probability of getting 53rd Sunday. तो 53rd संडे का मतलब क्या हो गया कि वो जो 1 एक्स्ट्रा डे है उस एक्स्ट्रा डे में संडे आने के चांसेस, ये हमें पूछा है। चांस ऑफ गेटिंग 53 फ्राइडेज, तो 52 तो ऑलवेज आएँगे, तो 1 एक्स्ट्रा फ्राइडे आने के चांसेस। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन पुटअप किया जा सकता है। तो ये हो गया हमारा पूरा कॉन्सेप्ट। अब इसके ऊपर कुछ क्वेश्चन है वो आपके लिए homework. So question number 27 and 28, ये दोनों हैं होमवर्क।
नेक्स्ट, अब नेक्स्ट हमारा जो पैटर्न है उस पे आते हैं। There are 100 tickets numbered from 1 to 100. Number of tickets कितने अवेलेबल हैं? 1 टू 100. अब हमें करना क्या है, हर टिकट पे एक नंबर लिखा है एंड रैंडमली हमने 1 टिकट ड्रॉ किया है। 1 ticket is drawn at random from the lot of 100 tickets. तो 100 में से एक टिकट हमने ड्रॉ कर लिया। अब क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है, what is the probability of getting number 2 और इट्स मल्टीपल? कि हमने जो टिकट निकाला है वो टिकट क्या हो, 2 या उसका कोई मल्टीपल हो जाए। Then what is the probability? तो सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि 2 के मल्टीपल्स कौन-कौन से होंगे यहाँ पे। अप टू 100, तो this is simply 2, 2, 4, 6 and so on up to 100। तो कितने मल्टीपल्स होंगे ये हम कैलकुलेट कर लेते हैं। So 100 divided by 2, that is 50 multiples. Total multiples कितने हो गए? 50। अब हमें कैलकुलेट करनी है required probability. So 50 cases are favourable out of 100। 100 में से 50 केसेस क्या है? फेवरेबल है। सो probability is 1 by 2, 1 by 2। Okay, तो ये हमारा सिंपल सा तरीका है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं इसका। What is the probability of getting number 4 और इट्स मल्टीपल? नंबर 4 या उसका मल्टीपल आने के चांसेस। अब अप टू 100 तक कौन-कौन से मल्टीपल होंगे? 4, 8, 12 and so on up to 100। So total कितने मल्टीपल्स हो गए? 100 divided by 4, that is 25 multiples. 25 multiples. So applying the formula 25 upon 100, or we can say 1 by 4. So 1 upon 4 is the required probability. Okay.
So these are very easy and simple questions. अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप ही को ट्राई करना है, नंबर 5 और इट्स मल्टीपल। 5 या उसका मल्टीपल आने के चांसेस बताइए। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। सो, पहले आपको केसेस बनाने हैं, तो केसेस कौन से बनेंगे? 5, 10, 15 and so on up to 100। तो फेवरेबल केसेस कितने आ गए? 20 out of 100. So 1 upon 5. 1 upon 5 is the required probability. Next, one more. Probability of getting number 6 or its multiple. Number 6 या उसका मल्टीपल। सब देखें, 2 के केस में आया था आंसर 1 बाई 2, 4 में 1 बाई 4, 5 में 1 बाई 5। क्या 6 में हमारा आंसर 1 बाई 6 होगा या नहीं, ये सोच के बताएँ। 6 में क्या हमारा आंसर 1 बाई 6 होगा या नहीं? तो 1 बाई 6 हमारा आंसर नहीं होगा, तो क्या होगा चेक करके बताएँ। जस्ट ट्राई। हमें मल्टीपल्स काउंट करने हैं 6 के up to 100, then favourable upon total. Now what is the final answer? 16.67 by 100. अब जो सबसे कॉमन डाउट आता है वो इन तीन ऑप्शंस के बीच में आता है। ये थ्री ऑप्शंस कौन से हैं मैं लिख दे रहा हूं। First option is 16.67 divided by 100, second one is 16 upon 100 and third one is 17 upon 100. अब इन तीन में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है ये हमें सर्च करना है। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमें ये पता है 6 के मल्टीपल 6, 12, 18 एंड सो ऑन ये होते हैं। कितने होते हैं तो उसके लिए हम कैसे फाइंड करते हैं, 100 divided by 6 that is 16.67, 16.67। तो मल्टीपल कितने हुए, 16 या 16.67 या राउंड ऑफ किया 17। तो सबसे पहला पॉइंट जो हमें नोट करना है, मल्टीपल कभी भी डेसिमल में नहीं हो सकता, तो 16.67 is the wrong answer.
अब बात आती है राउंड ऑफ करने की। अगर हमने इसको राउंड ऑफ किया और लिखा सेवनटीन, सेवनटीन, तो ये सेवनटीन्थ नंबर कौन सा आएगा, चेक करके देखो। Six into seventeen is one zero two and one zero two ticket हमारे पास नहीं है। We have only hundred tickets, that means seventeen भी गलत है, हमें राउंड ऑफ नहीं करना है। तो क्या करना है, आफ्टर डेसिमल जो वैल्यू है उसे इग्नोर कर देंगे, आफ्टर डेसिमल वाली वैल्यू को इग्नोर कर देंगे। So there are sixteen favourable cases out of hundred. So this is the required probability. Okay, अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको थोड़ा सा सोच समझ के आंसर करना है। Probability of getting number four और फाइव और its multiple. So multiple of four और मल्टीपल ऑफ फाइव, या तो फोर का मल्टीपल आ जाए या फिर फाइव का। कितने केसेस बनेंगे और probability क्या होगी ये आपको बताना है। बताएँ what will be the final answer. थोड़ा सा आपको माइंड लगाना है, ज्यादा नहीं। तो फोर का अभी हमने किया है, फेवरेबल केसेस आर ट्वेंटी फाइव, तो हमने लिखा twenty five by hundred, twenty five by hundred. Five के मल्टीपल ट्वेंटी, ये भी अभी हमने कैलकुलेट किया ट्वेंटी बाय हंड्रेड। इन दोनों का टोटल आता है फोर्टी फाइव बाय हंड्रेड। क्या ये हमारा आंसर करेक्ट है? No, this is not the correct answer. तो इसमें क्या मिसिंग है, हमने क्या मिस्टेक की है? मिस्टेक ये है कि कुछ नंबर्स ऐसे होंगे जो फोर के भी मल्टीपल है एज वेल एज फाइव के, दोनों में कॉमन है। और अगर कोई नंबर कॉमन है तो उसको हमने डबल काउंट कर लिया, एक बार फोर में और दूसरी बार फाइव में। तो किसी की भी हमें डबल काउंटिंग नहीं करनी है, या तो फोर में काउंट करेंगे या फिर फाइव में। तो ऐसे क्या कोई नंबर अवेलेबल है या नहीं? तो उसके लिए हम क्या करते हैं, एलसीएम लेते हैं। एलसीएम ऑफ फोर एंड फाइव कितना आएगा, twenty. Twenty is the LCM. So number twenty, forty, sixty, eighty and hundred, ये सारे नंबर्स क्या है, these are common multiple of four as well as five. तो ऐसे कितने नंबर होंगे ये हमें कैसे पता लगेगा? तो इसका तरीका है hundred divided by LCM, that is five. तो फाइव नंबर्स आर कॉमन। तो हम क्या करेंगे, जो नंबर कॉमन है उसकी डबल काउंटिंग हो चुकी है तो एक बार वापस सबट्रैक्ट कर देंगे। सो माइनस फाइव बाय हंड्रेड।
Final answer will be 40 upon 100. 40 divided by 100. This is the correct answer. So 2 by 5 और 0.4. Done. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। <clears throat> Next is multiple of multiple of 10 और 20। 10 के मल्टीपल या फिर 20 के मल्टीपल्स। तो 10 के मल्टीपल अप टू 100 कितने होते हैं? 10। 20 के मल्टीपल्स कितने हैं? 20, 40, 60, 80 एंड 100, दैट इज 5 मल्टीपल्स। क्या दोनों में कुछ कॉमन है? ऑफ कोर्स कॉमन है कि जो 20 के मल्टीपल्स है वो सारे नंबर्स 10 के मल्टीपल है। 20 दोनों का मल्टीपल है, 40 भी है। सिमिलरली 60, 80 एंड 100 ये सारे ही क्या है, इन सब के मल्टीपल है। सो 5 इज कॉमन, 5 बाय 100 लेस कर दिया। Final answer will be 10 upon 100, 0.1। Next is multiple of 3 and 7. ये ट्राई करके देखें क्या आ रहा है आंसर। मल्टीपल ऑफ 3 एंड 7। तो इस बार हमने और वर्ड नहीं लिखा है, हमारा वर्ड क्या है? एंड, 3 एंड 7। तो 3 एंड 7 है, दैट मीन्स दोनों का कॉमन मल्टीपल हमें चाहिए। 3 का अलग और 7 का अलग हमें नहीं रिक्वायर्ड है। 3 एंड 7 का कॉमन मल्टीपल हमें रिक्वायर्ड है। दैट मीन्स क्या करना है, एलसीएम, एलसीएम ऑफ 3 एंड 7 कितना आएगा, 21। So number of favourable cases 100 upon 21, that is 4. 4 cases are favorable out of 100. So this is the required probability. Fine.
अब एक क्वेश्चन जो और इसमें बन सकता है वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। That is the number which is a perfect square. So question पूरा वही है, tickets from 1 to 100, one ticket हमें ड्रॉ करना है and the number should be a perfect square. तो परफेक्ट स्क्वायर कौन कौन से होते हैं up to 100? So first is number 1, then 4 is 2 square, 9 is 3 square, 16 is 4 square, 25 is 5 square, 36 6 square, 49 7 square, 64 is 8 square, 81 is 9 square and 100 is 10 square. So these 10 numbers are favorable out of 100. So 10 divided by 100. 10 upon 100, this is the required probability. Fine. Now last one, one more question. If tickets are numbered from 1 to 1000, tickets numbered है कहां से कहां तक? 1 से 1000 तक। नाउ फिर से वही क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। Multiple, uh, it is a perfect square. The selected number must be a perfect square. अब 1 से 1000 तक क्या हम कंटिन्यूअसली काउंट करते रहेंगे? तो कैसे पता लगेगा what are the favourable cases? हमें परफेक्ट स्क्वायर चाहिए। तो इसका एक शॉर्टकट है। शॉर्टकट क्या हो सकता है? दैट इज 1000 का स्क्वायर रूट। अगर हमने 1000 का स्क्वायर रूट कर दिया तो हमें पता लग जाएगा कितने नंबर परफेक्ट स्क्वायर होंगे। तो उसका स्क्वायर रूट करने पे नंबर आता है 31 पॉइंट समथिंग। तो पॉइंट समथिंग का हमें कुछ नहीं करना है, 31 नंबर्स क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है। और अगर आपको स्क्वायर याद है तो 30 का स्क्वायर है 900 एंड 31 का स्क्वायर 961, 32 का 1000 से एक्सीड हो जाता है। तो 31 नंबर्स फेवरेबल हैं आउट ऑफ 100। तो 31 अपॉन 1000, 1000 में से 31 नंबर्स फेवरेबल है। So this is the required probability. तो ये सारा अच्छे से नोट कर लें, फिर नेक्स्ट पैटर्न पे आते हैं।
Noted. So question number 29 ये हमारा इसी पार्ट के अंदर पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे, that is question number 30। 30 को हम पहले आराम से पढ़ते हैं कि क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन क्या गिवन है। Family income and its percentage expenditure on food in case of 100 families gave the following bivariate frequency distribution. तो पहली बात जो हमें यहाँ पता लगी है दैट इज हमें गिवन है bivariate frequency distribution. Bivariate means two variable at same point of time. First variable is family income and second variable is expenditure on food. So these are the two variables. अब हम आते हैं सबसे पहले कि क्वेश्चन में रिक्वायर्ड क्या है। A family is selected at random from this group. Find the probability that it has income 400 to 500. कितनी इनकम चाहिए? 400 to 500 रिक्वायर्ड है। And spends on food 20 or more percentage of its income. Food के ऊपर एक्सपेंडिचर कितना होना चाहिए? 20% या उससे ज़्यादा। तो दो कंडीशंस हमें फुलफिल करनी है। One is 400 to 500, so this is the selection 400 to 500, ये हमने सेलेक्ट कर लिया। इसमें भी क्या हमें चाहिए? 20% और मोर। तो 20% में आएगा 12 and second one is 19, so 12 plus 19 is 31. So 31 divided by 100, that is 0.31. 0.31 is the correct answer.
Now the next point is complementary events. Complementary event कौन से होते हैं? तो सबसे पहले कॉम्प्लीमेंट्री को अगर हम सिंपल टर्म्स में समझ लें तो क्या है, किसी इवेंट के अकर नहीं होने के चांसेस, किसी इवेंट के अकर नहीं होने के चांसेस को हम क्या कह सकते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट। ठीक है, तो जैसे कोई भी इवेंट या तो अकर होगा या फिर नहीं होगा, सक्सेस या फिर फेलियर, दो ही पॉसिबिलिटीज है कि अगर कोई इवेंट है तो उसके दो आउटकम हो सकते हैं, one is success and second one is failure. तो इसे हम लिख देते हैं events, one is success and second one is failure. तो सक्सेस या तो इवेंट हो गया तो सक्सेस, इवेंट नहीं हो पाया तो फेलियर। अब जब दो ही आउटकम है तो हम इसे क्या कह सकते हैं, इवेंट्स आर एग्जॉस्टिव और इनकी probability का sum that will be equal to 1। Exhaustive events में probability का सम कितना होता है, 1। Success is denoted by P and failure by Q। तो दोनों का टोटल ऑलवेज क्या होगा, इक्वल टू 1। P plus Q is always equal to 1। अब हम इसे और क्या लिख सकते हैं, किस पैटर्न में लिखा जा सकता है वो समझ लेते हैं। So like P A, P A means chances of happening an event A. कोई इवेंट ए है तो उस इवेंट ए के अकर होने के चांसेस को हमने लिखा पी ए। और दूसरी चीज है उस इवेंट के अकर नहीं होने के चांसेस, नहीं होना उसे हम क्या लिखेंगे, complementary event of A. Complementary event of A, A के ऊपर हमने लिख दिया सी, एंड दोनों का टोटल कितना होगा, 1। So P A plus complementary event of A is equal to 1, इन दोनों का टोटल होगा 1। And P A complementary can also be written as P A bar और पी ए डैश और पी नॉट ए, ये हम कुछ भी लिख सकते हैं। इतनी सारी, अ, पॉसिबिलिटीज है, इतने नेम हैं जो हम दे सकते हैं। सो इन शॉर्ट कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब किसी इवेंट के अकर नहीं होने के चांसेस को।
तो सबसे पहला जो हमारा एग्जाम्पल हम लेते हैं that is based on coin, कि like if a coin is tossed then what is the probability of getting heads. तो हेड आने के चांसेस क्या होंगे ये हमें पता है वन बाय टू। अब अगर पूछ लिया जाए what is the probability of not getting head, head नहीं आने के चांसेस, हेड नहीं आना चाहिए, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसका आंसर होगा one minus one by two. One में से क्या लेस कर देंगे, one upon two. So answer will be one by two. Okay, one upon two. तो हेड आने के चांसेस क्या थे, वन बाय टू, इसको हमने वन में से सब्ट्रैक्ट कर दिया तो आ गया वन अपॉन टू। सो अगर हम इसे फॉर्मूले की टर्म्स में बात करें तो complementary event of A is equal to one minus probability of A, one minus probability of A. चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे आते हैं। If probability of drawing a spade from a well shuffled pack of playing cards is one by four, तो हमें क्या गिवन है, probability कितनी गिवन है, one by four. Then probability of drawing a card which is not a spade, अब स्पेड नहीं होने के चांसेस हमें बताने हैं। So one minus one by four that is three upon four. So three by four is the correct answer. Three by four is the correct answer. Similarly thirty two, a bag contain fifteen one rupee coin. One rupee coin कितने हैं, fifteen. Twenty five two rupee coins and ten five rupee coin. Five rupee के कॉइन हो गए ten. So in total there are how much coins, fifty. पचास सिक्के अवेलेबल हैं। If a coin is selected at random from the bag, bag में से एक कॉइन हमने अब सेलेक्ट कर लिया है, then probability of not selecting one rupee coin, one rupee का कॉइन नहीं आने के चांसेस हमें बताने हैं। सो क्या करेंगे, probability of not getting one rupee coin equals to one minus probability of one rupee coin. So one minus fifteen by fifty. So कितना आ जाएगा, थर्टी फाइव बाय फिफ्टी, और we can say zero point seven, zero point seven, option number B. This is the required probability.
33. A man can kill a bird once in 3 shots. 3 shot अगर वो लगाए तो एक बार बर्ड किल होती है। दैट मीन्स बर्ड के किल होने के चांसेस क्या है? 1/3. The probability that a bird is not killed, तो बर्ड के किल नहीं होने के chances 1 minus 1/3, that is 2/3. 2 by 3. 34. Which of the following relation is true? कौन सा रिलेशन करेक्ट है? सो ऑप्शन नंबर बी, दोनों का sum is equal to 1. Now 35. Probability of A is given, PB is given and PAB is also given. हमें क्या रिक्वायर्ड है? Complementary of A. Formula is simply 1 minus probability of A. So 1 minus 3 by 8. Final answer is 5 by 8. So 5 upon 8 is the correct answer. Now the next topic is question based on two coins. अगर दो सिक्कों को एक साथ में उछाला जाता है देन कितने केसेस फॉर्म होंगे? इन टोटल कितने केसेस फॉर्म होंगे, ये सबसे पहले हमें देखना है कि when two coins are tossed. So when first coin is tossed, तो फर्स्ट कॉइन पे पहली बार जो हमने सिक्का उछाला है तो उस पे क्या आएगा, हेड या टेल? फर्स्ट टाइम जब टॉस करेंगे तो क्या आएगा, हेड या टेल? दोनों में से कुछ भी आ सकता है। So we can say head या फिर टेल, दोनों में से कुछ भी आ सकता है। ओके, अब जब सेकेंड टाइम कॉइन टॉस होगा और पहले हेड आ चुका है तो सेकेंड टाइम में क्या आएगा, हेड या टेल? टेल आएगा। नो, अगेन कुछ भी आ सकता है। अगर फर्स्ट टाइम हेड आ चुका है इट मींस सेकेंड टाइम कुछ भी आ सकता है, हेड या फिर टेल। और अगर पहले टेल आ चुका है तो, तो बाद में भी वही होगा, हेड या फिर टेल, हेड और tail. So what are the different cases?
फर्स्ट एंड सेकंड दोनों पे हेड्स, फर्स्ट पे हेड एंड सेकंड पे टेल्स, देन फर्स्ट पे टेल एंड सेकंड पे हेड, एंड फर्स्ट पे टेल एंड सेकंड पे भी tail. So these are the four different cases. तो जब दो सिक्कों को उछाला जाएगा तो फोर केसेस फॉर्म होंगे। अब इसका एक शॉर्टकट भी है ताकि जिसे हम केसेस पता लगा सकें। तो cases in case of coin is 2 to the power n, 2 to the power n. Like for example, there is a single coin, then number of cases, number of cases कितने होंगे? 2 to the power 1, that is 2. If 2 coins are there, then cases will be 2 to the power 2, that is 4. In case of 3 coins, 2 to the power 3, that is 8, and so on. So formula क्या है जो हमें समझ में आ चुका है, 2 to the power n. जितने कॉइन्स होंगे वो नंबर कहाँ जाएगा? पावर में। किसकी पावर में? 2 की पावर में। अगर 10 कॉइन्स है तो number of cases will be 2 to the power 10, that is 1024, 1024. Okay, तो चलिए, these are the four different cases. अब इस पे क्वेश्चन क्या बन सकता है वो समझते हैं। First is, what is the probability of getting one head? So पूरा क्वेश्चन क्या है? Two coins are tossed, what is the probability of getting one head? One head आने के चांसेस क्या होंगे? अपॉन में तो ऑलवेज क्या आएगा? टोटल नंबर ऑफ केसेस, जो यहाँ पे कितने हैं? 4। अब फेवरेबल, फेवरेबल कितने हैं? 2 या 3? तो सबसे ज्यादा कंफ्यूजन इसी पॉइंट में होता है कि फेवरेबल केसेस 2 होंगे या फिर 3। Correct is 2। 2 cases are favourable, कौन से? Head and tail and tail and head. तो 2 बाय 4 और we can say 1 by 2। Okay, तो यहाँ कंफ्यूजन क्या होता है? तो कुछ स्टूडेंट ये आर्ग्यू करते हैं कि जो हमारा फर्स्ट केस है that is head and head, इस फर्स्ट केस में ये फर्स्ट केस हमारे लिए फेवरेबल है। स्टूडेंट ये आर्ग्यू करते हैं कैसे कि यहाँ लिखा है probability of getting one head, तो 1 इज इंक्लूडेड इन दिस, कि 1 हेड तो इसमें इंक्लूडेड है ना, तो ये हमारे लिए फेवरेबल हुआ। अनफेवरेबल क्यों है?
तो अब इसको समझने के लिए हम एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं कि लाइक मान लीजिए हम किसी रेस्टोरेंट में गए और वहाँ जाके हमने एक पिज्जा ऑर्डर कर दिया, ठीक है। अब मान लो वेटर दो पिज्जा लेके आ जाता है, दो पिज्जा लेके आता है, तो आप उससे क्या कहेंगे कि मैं तो एक ही मंगवा है, दो का पैसा मैं नहीं पे करूँगा। तो वेटर क्या कह सकता है, वेटर का आर्ग्यूमेंट क्या होगा कि इन दो में तो एक आपका इंक्लूडेड है ना, तो आपको दोनों का पैसा पे करना पड़ेगा। That means आपने अगर एक मंगाया है तो एक ही आना चाहिए, एक से ज्यादा नहीं आएगा। सिमिलरली यहाँ भी अगर वन हेड का है तो वन ही आएगा, वन से ज्यादा वाला केस हमें इंक्लूड नहीं करना है। तो one means only one and not more than one. तो only two cases are favourable out of four. Similarly probability of getting two heads, two head आने के चांसेस। सो एक ही ऐसा केस अवेलेबल है, head and head, so one divided by four. Probability of getting three heads, three heads आने के चांसेस क्या पॉसिबल है? नो, बिकॉज कॉइन ही जब टू है तो थ्री हेड कैसे आ सकते हैं? इम्पॉसिबल। और इम्पॉसिबल इवेंट की probability zero. Next is probability of getting at least one head. At least one head. अब एटलीस्ट का मतलब क्या है? कम से कम एक हेड आना चाहिए। At least one head means कम से कम एक हेड आना चाहिए। तो क्या एक से ज्यादा आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है। More than one is also favourable here. तो जहाँ पे एटलीस्ट वन लिखा है, कम से कम एक लिखा है, तो उस जगह पे हम क्या कहेंगे कि this is favourable. More than one is also favourable. तो इसमें वन वाला केस फेवरेबल होगा, अगर टू हेड्स आ जाए तो ये भी फेवरेबल होगा। Three heads, three is not possible because cases are, coins are two only. क्या वन से कम जीरो आ सकता है? No, zero is not favourable because हमें एटलीस्ट वन हेड तो रिक्वायर्ड है। तो वन हेड वाले केसेस कौन कौन से हो गए? Head and tail, tail and head. और कौन सा आ जाएगा? Two heads, head and head. So these three cases are favourable out of four. So probability is three by four, three upon four. तो ये सिचुएशन आपको ध्यान रखनी है। एटलीस्ट वर्ड अगर आता है दैट मीन्स मिनिमम इतने हेड्स तो आने ही चाहिए और उससे ज्यादा भी आ सकते हैं, बट उससे कम नहीं होने चाहिए, उससे कम नहीं होने चाहिए। Okay, one more, probability of getting at most one head.
At most one head, maximum एक हेड, एक से ज्यादा नहीं आना चाहिए, एक से ज्यादा नहीं आना चाहिए, मैक्सिमम वन हेड। तो यहाँ पे केसेस कौन कौन से फेवरेबल होंगे? वन आ सकता है, वन से ज्यादा two, two is not favourable because maximum one, one से ज्यादा रिक्वायर्ड नहीं है। देन क्या वन से कम जीरो आ सकता है? Yes, zero is possible because one से कम हो सकता है बट वन से ज्यादा नहीं आना चाहिए। तो अब हमें काउंट करने हैं जीरो एंड वन वाले केसेस। सो अब अगर देखा जाए तो कौन कौन से केसेस फेवरेबल होंगे? जीरो हेड्स, दैट मींस दोनों कौन से हैं? Tail. So one, then one head, this one and this one. So three cases are favourable out of four. So required probability is three by four, three by four. Okay, and probability of getting no heads, heads नहीं आना चाहिए, बिल्कुल नहीं आना चाहिए। इट मींस दोनों कॉइन पे क्या आएगा? टेल्स, दोनों पे tails, that means probability is zero, sorry one upon four, probability will be one upon four. दोनों पे क्या आएगा? Tail. So one case is favourable out of four, तो वन डिवाइडेड बाय फोर। ओके, चलिए इसे नोट कर लें फटाफट। फिर हम आएंगे थ्री कॉइन्स बेस्ड क्वेश्चन पे, थ्री कॉइन्स बेस्ड क्वेश्चंस। नोटेड?
सो ये कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है और कभी कभार एग्जाम में इतने सिंपल क्वेश्चंस भी आ जाते हैं। वैसे ये हमारे लिए बेसिक पार्ट ही है बिकॉज इस पे बेस्ड हाई लेवल क्वेश्चंस भी बनते हैं, तो एग्जाम में इनके आने के डायरेक्ट क्वेश्चन बनने के चांसेस काफी कम रहते हैं, बट अगर आ जाते हैं दैट मीन्स हम बहुत जल्दी उसे सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, सो इस पे बेस्ड जो आपके लिए क्वेश्चंस हमें गिवन है that is from 36 to 40। Question number 36 to 40 ये आपके लिए क्या है, होमवर्क। वैसे ये सारे हमने यहाँ डिस्कस कर लिए हैं इसी पार्ट में, तो बाकी आपको आंसर घर पे टिक कर लेने हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे आते हैं, three coins based question. Three coins based question. तो चलिए सबसे पहले फर्स्ट कॉइन हम टॉस कर रहे हैं, तो फर्स्ट टॉस पे क्या आएगा, हेड या फिर टेल, दोनों में से कुछ भी आ सकता है। ओके, फर्स्ट हेड आ गया, सेकंड टाइम क्या आएगा, अगेन हेड और टेल कुछ भी आ सकता है। एंड अगर पहले टेल आ रखा है तो हेड या टेल कुछ भी आ सकता है। फिर नेक्स्ट फर्स्ट एंड सेकंड दोनों में हेड आ गया तो थर्ड में अगेन हेड और टेल, देन पहले टेल आ रखा है तो अगेन हेड और टेल, हेड और tail, and again head and tail. So these are all possible cases. तो इसको हम एक प्रॉपर वे में लिख लेते हैं। So first part is head, head and head, all three are heads. Then second one head, head and tail. Next one is head, tail, head. Fourth one head, tail, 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 head, head, tail, head, tail, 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 head, and last one is tail, tail and tail. So these are 8 possible cases. तो ये 8 केसेस हमारे पास अवेलेबल है। अब इसमें हमें क्वेश्चंस क्या पूछे जा सकते हैं। 3 coins are tossed, what is the probability of getting one head? One head आने के chances. So one means only one, not more than one and not less than one.
तो कितने केसेस फेवरेबल है काउंट करके बताएं। सो वन हेड रिक्वायर्ड है, so this is one head, one head and one head. Three cases are favourable out of eight, so three upon eight. Then probability of getting two heads, two heads आने के चांसेस। तो टू हेड्स के लिए क्या करेंगे, कितने केसेस बनेंगे, तो अगेन काउंट कर लेते हैं। So this is the first case, second case and third case. Three cases are again favourable out of eight, so three by eight. Then comes probability of three heads. Three head आने के चांसेस, तो थ्री कैसे आ सकते हैं, हमें काउंट करना है। ऑल थ्री हेड्स, तीनों हेड चाहिए, तो ये रहा फर्स्ट पार्ट, तीनों हेड्स अवेलेबल है। So one case is favourable out of eight. तो सिंपली हमने केसेस में से देखना है कौन से फेवरेबल है। Then probability of getting four heads, four head is not possible because coins are three. Probability of getting zero head, it means no head. No head का मतलब क्या हो गए, सारे टेल्स आ जाएंगी। So one upon eight, one by eight. Then probability of getting at most one head, at most one head मतलब मैक्सिमम वन हेड, वन से ज्यादा नहीं आना चाहिए। At most one head, so at most one, तो वन से ज्यादा टू एंड थ्री ये केसेस नहीं आएंगे, बट वन से कम जीरो, जीरो वाला केस आ सकता है। तो हमें यही केसेस काउंट कर लेने हैं। तो जीरो वाला केस कौन सा था, that is one by eight, and one वाला केस था थ्री बाय एट। इनको सिंपली ऐड कर लेंगे। So correct answer will be four by eight, और we can say one upon two. Four cases are favourable out of eight. Next is probability of getting at most two heads. Maximum two heads, two से ज्यादा नहीं आना चाहिए। मैक्सिमम टू, टू से ज्यादा थ्री नहीं होना चाहिए। टू से कम क्या वन आ सकता है? यस आ सकता है, और जीरो भी आ सकता है, बट थ्री इज नॉट पॉसिबल। तो इन तीनों के केसेस को ऐड कर लेना है। तो जीरो में देयर इज सिंगल केस, वन में थ्री केसेस एंड टू में भी कितने हैं, थ्री केसेस। तो seven cases are favourable out of eight. सिर्फ एक केस फेवरेबल नहीं है जिसमें क्या होगा, सारे हेड्स होंगे, तो उसको छोड़ के remaining all seven cases are favourable. तो seven upon eight is the correct answer.
ओके, फिर आते हैं हम नेक्स्ट पे, probability of at least one head, कम से कम एक हेड आने के चांसेस। तो एटलीस्ट मींस मिनिमम, तो मिनिमम वन हेड तो आना ही चाहिए। वन से ज्यादा भी आ सकता है टू, एंड टू से ज्यादा थ्री भी आ सकता है, बट वन से कम zero is not required, zero नहीं चाहिए। हमें क्या करना है, इन तीनों को ऐड कर लेना है, तीनों के केसेस को। तो कितने केसेस है, वन के थ्री केसेस, टू के भी थ्री केसेस एंड थ्री के वन केस। तो seven cases are favourable out of eight, out of eight. And the last one, probability of getting at least two heads, कम से कम दो हेड आने चाहिए या उससे ज्यादा, तो टू हेड्स या फिर थ्री हेड्स, बट टू से कम नहीं आ सकता। सो फेवरेबल केसेस काउंट कर लें, three plus one four, four upon eight और वन बाय टू। सो इस तरीके से हमें सॉल्व करना है three coins based question. Okay, note कर लें, फिर आगे बढ़ते हैं। नोटेड।
अब इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन जो हमें गिवन है वो आपको सॉल्व करने हैं। क्वेश्चंस कौन से हैं? बिगिनिंग फ्रॉम 41। तो जिन्होंने नोट कर लिया है वो क्वेश्चन नंबर 41 से सॉल्व करना शुरू करेंगे, 41 टू 48। ये सारे 8 क्वेश्चंस हैं जो अभी हमने कॉन्सेप्ट डिस्कस किया है उसी पे। तो ये सारे क्वेश्चन आपको आराम से ट्राई कर लेने हैं, सारे क्वेश्चन इजीली हो जाएंगे। सिर्फ आपको ये लॉजिक लगाना है, ये कॉन्सेप्ट अप्लाई करना है। ओके, गुड मॉर्निंग क्लास। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे Probability का next topic, that is problems based on two dices. आज का जो हमारा मेन टॉपिक है that is problems based on two dices. अगर हम एक साथ में दो डाइस को थ्रो करें देन उस केस में what are the different possibilities, अलग अलग केसेस क्या बन सकते हैं, और फिर उसके लिए हम फाइंड आउट करेंगे Probability. तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कितने पॉसिबल केसेस बन सकते हैं when two dices are thrown. तो सबसे पहले जब हम फर्स्ट डाइस थ्रो करेंगे तो फर्स्ट डाइस पे क्या नंबर आ सकता है? नंबर 1 टू 6 कुछ भी आ सकता है, 1 2 3 4 5 एंड इवन 6। तो 1 से लेके 6 तक कोई भी नंबर आ सकता है। एंड सेकंड पे सेम वहां भी ऐसा ही है, 1 से लेके 6 तक कोई भी नंबर आ सकता है। तो हम डिफरेंट पॉसिबिलिटीज बना लेते हैं। What are the different possibilities? Like 1 and 1, then 1 and 2, 1 and 3, and so on. Last is 1 and 6. Similarly, 2 and 1, 2 and 2, and so on, 2 and 6. So similarly, last number will be 6 and 1, and here last one will be 6 and 6. तो इस तरह से बहुत सारे डिफरेंट केसेस बन जाएंगे। एंड इन टोटल, इन टोटल ये केसेस कितने होंगे? इन टोटल ये होंगे 36 केसेस, ये सारे होंगे 36 केसेस। सो इतने पॉसिबल केसेस हो सकते हैं when two dices are thrown. और इसके लिए अगर हम बात करें फॉर्मूला क्या है, so we can write the formula 6 to the power n, 6 to the power n. Like if there are two dices, in case of two dice, 6 square, that is there will be 36 cases. In case of 3 dice, अगर 3 डाइस थ्रो किए जाएंगे then 6 to the power 3, that is 216 cases. इतने नंबर ऑफ केसेस हमें मिलेंगे एंड सो ऑन। ओके, सो अब इस पे क्वेश्चन कैसे बन सकता है वो हम देखते हैं। Now first thing is, uh, question ये पूछेगा if two dice are thrown then what is the probability of getting sum 5? Sum 5 आने के चांसेस क्या है? Probability of getting sum 5. अब सम 5 कैसे आ सकता है तो उसके लिए डिफरेंट केसेस हमें फॉर्म करने पड़ेंगे, लाइक 1 एंड 4। फर्स्ट डाइस पे नंबर आ गया 1 एंड सेकेंड डाइस पे 4, 1 and 4, then 2 and 5, 2 and 5। Next is, sorry, हमें क्या चाहिए, uh, 5 रिक्वायर्ड, 2 and 3, then 3 and 2, 4 and 1। इन सबका सम कितना है 5। हमें सम रिक्वायर्ड है कितना 5, तो दोनों डाइस पे जो भी नंबर आएगा उनका टोटल 5 होना चाहिए। तो ये बन गए 4 केसेस। क्या और कोई केस पॉसिबल है जैसे टोटल 5 आ सकता है? 0 एंड 5, क्या ये पॉसिबल है? दोनों का सम तो 5 होता है बट डाइस पे नंबर 0 नहीं आता है, तो 0 and 5 and 5 and 0 is not possible. So in total 4 cases are favourable out of 36. 4 cases are favorable out of 36. So probability will be 1 by 9. 1 upon 9. Okay. Similarly, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। Again two dice are thrown. What is the probability of getting sum 6? 6 आने के चांसेस। अब 6 कैसे आ सकता है? हमें टोटल 6 चाहिए। सो अगेन डिफरेंट केसेस हम फॉर्म करते हैं, like 1 and 5, 2 and 4, similarly 3 and 3, 4 and 2, 5 and 1. So these are 5 possible cases. So 5 divided by 36, 5 upon 36. This is the correct answer. चलिए और आगे बढ़ते हैं।
Next question is, if we require sum more than sum more than 6, sum कितना चाहिए? 6 से ज्यादा। अब 6 से ज्यादा सम कितना आ सकता है? Sum can be 7, 8, 9, 10, 11, 12। क्या 13 भी आ सकता है सम? नो, नॉट पॉसिबल। क्यों नहीं है? बिकॉज दोनों डाइस पे मैक्सिमम वैल्यू क्या आ सकती है? 6 एंड 6, उससे ज्यादा पॉसिबल नहीं है। तो 6 प्लस 6 इज 12, तो 12 इज द मैक्सिमम टोटल। उस 12 से ज्यादा टोटल नहीं आ सकती है। That means what? Maximum total होगी 12, तो 6 से ज्यादा तो 7, 8, 9, 10, 11, 12, तो इतने सारे केसेस हमें बनाने पड़ेंगे और फिर जाके निकलेगी Probability. तो क्या इसका कोई शॉर्टकट तरीका अवेलेबल है? यस, बिल्कुल अवेलेबल है। तो अब हम बात करते हैं उस शॉर्ट ट्रिक की जिससे हम ये क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। अब वो ट्रिक क्या है? उस ट्रिक के लिए हमें एक चार्ट बनाना है पहले। So let us prepare the chart. So सबसे पहले हम लिखेंगे sum and then cases, sum and cases. So minimum sum, minimum sum कितना होगा? Minimum will be 2 and maximum sum will be 12। कि सम कम से कम कितना होगा? 2 एंड मैक्सिमम होगा 12। So we write the numbers. 2 के बाद सम 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 and 12. So these are the all possible cases. इतने सम हो गया। अब इनके केसेस कितने हैं ये हम राइट डाउन करेंगे। तो केसेस सम 2, सम 2 का केस कितना होता है? Only 1, there is single case, only 1. Then for 3 is 2, 3, 4, 5, 6, 5, 4, 3, 2 and then 1. So these are all possible cases. And middle में total number of cases कितने हैं? 36. Total number of cases is 36. अब हमें कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करना है तो सीधा आपने इस डायग्राम को देखा और आंसर आ जाएगा। लाइक like, सबसे पहले हमने किया था सम 5, अब सम 5 के सामने देखें केसेस क्या है, तो 5 के सामने लिखा है 4, so probability will be 4 upon 36। Sum 5 पूछा है तो उसके सामने केसेस कितने हैं, 4, 4 बाय 36। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट पूछा गया था नंबर 6, सम 6 आने के चांसेस। अब 6 के सामने नंबर ऑफ केसेस देखें, number of cases are 5, so probability will be 5 by 36। तो जैसा क्वेश्चन होगा अकॉर्डिंगली हम आंसर कर पाएंगे। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सम मोर देन 6, 6 से ज्यादा सम आना चाहिए। That means sum can be 7, 8, 9, 10, 11 and 12। ये सारे पॉसिबल केसेस और इसमें कितने कितने इवेंट्स हैं वो हम काउंट कर लेते हैं। 6, 5, 4, 3, 2 एंड 1। इन सबको एडअप कर दें, कितना आ जाएगा 21। तो 21 upon 36, this is the correct answer. So sum more than 6 is 21 by 36. This is the correct answer. तो इस डायग्राम को अच्छे से आप बना लें, कोई मिस्टेक ना हो, बिकॉज सबसे आसान डायग्राम है ये। तो पहले नंबर इंक्रीज होंगे 1 2 3 4 5 6 एंड देन रिवर्स ऑर्डर में 5 4 3 2 एंड 1। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ केसेस कहाँ पे है, 7 पे। सम 7 पे there are maximum number of cases that is 6। सबसे कम केसेस कहाँ पे है, दोनों एक्सट्रीम पे, that is 1 case and 1 case, sum 2 and sum 12। So कैसा भी क्वेश्चन पूछा जाए इन टू डाइस के बेसिस पे हम इस टेबल को देख के आंसर कर सकते हैं। नेक्स्ट इज सम 8 और 10। सम कितना होना चाहिए, 8 या फिर 10। तो 8 के सामने केसेस कितने हैं, 5, 10 के सामने केसेस कितने हैं, 3 upon 36। So 8 by 36 is the correct answer. 8 upon 36 is the correct answer.
Similarly sum as odd number, sum as odd number, odd number आना चाहिए। अब odd नंबर का सम, दैट मीन्स हमें क्या रिक्वायर्ड होगा? सम एज, क्या 1 पॉसिबल है? नो, सम 1 नहीं आ सकता। 1 के बाद में और next odd number is 3, 5, 7, 9 and 11। These are all possible cases. ये सारे पॉसिबल केसेस हैं, तो हम लिख लेते हैं possible cases. Sum can be 3, 5, 7, 9 and 11. So these are all possible cases. अब इसके सामने जो भी नंबर ऑफ केसेस है वो हम काउंट कर लेते हैं। That is 2 plus 4 plus 6 plus 4 plus 2 divided by 36. इन सबको ऐड कर दें, आ जाएगा आपका final answer, that is 18 by 36, 1 upon 2. तो odd नंबर सम आने के चांसेस है 1 by 2 and similarly even number का भी पूछा जाए तो 1 upon 2, 1 upon 2. Then next part is probability of getting sum 7 or 11. Probability of getting sum 7 or 11. तो 7 and 11 के केसेस देख लें, 6 and 2, 8 cases are favorable out of 36. And अगर पूछा जाए probability of not getting, probability of not getting 7 and 11, 7 और 11 नहीं आने के चांसेस, तो कैसे आएगा? 1 में से इसे माइनस कर दें, जैसा हमने किया था कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट्स में। सो 1 minus 8 by 36, that is 28 upon 36, 28 by 36. तो ये सारे क्वेश्चंस हो गए बेस्ड ऑन टू डाइसेस।
ये सारे एग्जाम्पल्स आपको ऑलवेज अच्छे से नोट करने हैं, बिकॉज जैसे ही आप एग्जाम्पल को एक बार गो थ्रू करोगे तो आपका रिवीजन बहुत फास्ट हो जाएगा। तो ये सारे एग्जाम्पल जो हम क्लास में डिस्कस कर रहे हैं, जितना ज़्यादा आप नोट करोगे उतना ही ज़्यादा आपको रिवीजन के टाइम पे फ़ायदा मिलेगा। ओके, तो अब आते हैं हम सेट पे। क्वेश्चन नंबर 49 में क्या required? In a single throw with two dice the probability of getting a sum of 2 on the dice. Sum कितना चाहिए? 2. तो 2 के सामने number of cases is only 1, so 1 by 36. 50. In a single throw with two dice, the probability of getting a sum of 5 on the two dice is. Sum कितना चाहिए? Sum of 5. अभी हमने सॉल्व किया है इसे 4 by 36, that is 1 by 9. 51. Again two dice are thrown. What is the probability of getting sum 6 on the two dice? So 5 by 36. Then 52. Chance of getting a sum of 10. तो 10 के सामने देखेंगे number of cases कितने हैं? 3. 3 by 36. 1 by 12. 53. Chance of getting sum 7 और 11. ये भी अभी हमने सॉल्व किया है 8 by 36, that is 2 by 9. 54. Two dice with face marked 1, 2, 3, 4, 5 and 6 are thrown simultaneously. Again दो डाइस हमने साथ में थ्रो किए हैं and the points on the dice are multiplied together. इस बार हमें सम नहीं करना है, क्या करना है? मल्टीप्लाई। दोनों के पॉइंट्स को मल्टीप्लाई किया है and the product is 12. Product कितना आना चाहिए? 12. ओके, तो अब हमें डिफरेंट केसेस फॉर्म करने हैं कि किन दो नंबर को मल्टीप्लाई करने से 12 आता है। सो 1 एंड 12, बट 12 एक डाइस पे तो आ नहीं सकता। So 1 and 12 is not the relevant case. Second, 2 and 6, number 2 and 6 multiply करने से 12 आता है। देन 3 एंड 4 इससे भी आता है।
4 and 3, and last one is 6 and 2. So there are 4 possible cases और कोई ऐसा केस नहीं बन रहा है। So 4 upon 36, this is the required probability. और सिंप्लीफाई करेंगे तो 1 by 9. So correct option is A. Option number A is the correct answer. Fine. Next is 55. Two dices with face mark from 1 to 6 are again thrown, and this time we require product as 10. दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करने पे 10 आना चाहिए। तो 10 कैसा आएगा? 1 and 10, but this case is not possible. 2 and 5, 5 and 2. और कोई case? No. So 2 comma 5 and 5 comma 2. So these two cases are possible. So correct probability is 2 by 36. Option number B. Next is 56. Two dice are thrown at a time. The probability that the difference of numbers shown is 1. दोनों नंबर में जो डिफरेंस होना चाहिए that must be 1. 1 का डिफरेंस। अब 1 का डिफरेंस कैसे आ सकता है, तो उसके लिए हमें केसेस फॉर्म करने पड़ेंगे। चलिए 56 में केसेस बनाते हैं। 1 and 2, 2 and 3, 3 and 4, 4 and 5, 5 and 6. और कोई नंबर? 6 and 5, 5 and 4, 4 and 3, 3 and 2, 2 and 1. तो इन सारे केसेस में दोनों नंबर्स का डिफरेंस कितना है, that is 1. तो कितने केसेस हो गए, इन्हें हम काउंट कर लेते हैं। So these are 10 cases. So 10 cases are favourable out of 36. So required probability 10 upon 36. Simplify करने पे आएगा 5 upon 18. Option number B is the correct answer. B option correct है। Next is 57. Two dice are thrown together. The probability that difference of number shown is 2. इस बार डिफरेंस कितना होना चाहिए? 2 का डिफरेंस। अब 2 का डिफरेंस करना है तो केसेस क्या बनेंगे?
1 and 3, 2 and 4, 3 and 5, 4 and 6, then reverse 6 and 4, 5 and 3, 4 and 2, 3 and 1. So these are 8 possible cases. 8 possible cases है ये. So required probability will be 8 by 36, that is 2 upon 9, 2 by 9. Next is 58. If two unbiased dice are rolled together, what is the probability of getting number, getting no difference of points? इस बार हमें कोई डिफरेंस नहीं चाहिए, कोई डिफरेंस नहीं चाहिए। दैट मीन सारे नंबर क्या होने चाहिए? Same, 1 and 1, 2 and 2, 3 and 3, 4 and 4, 5 and 5, 6 and 6. So these are 6 possible cases out of 36. So correct answer will be 1 upon 6, option number D. 59. Two dice are thrown together. The probability of the event that sum of the numbers shown is greater than 9. Sum कितना चाहिए? Greater than 9. That means sum कितना होना चाहिए? 10 और 11 और 12. So इन तीनों के केसेस हमें काउंट कर लेने हैं। 10 के केसेस 3, 11 के 2 एंड 12 के 1। तो 6 by 36, 1 upon 6. तो 1 by 6, option number C is the correct answer. This is the correct answer. Okay, तो ये हो गए सारे टू डाइस बेस्ड क्वेश्चन। कभी कभार थ्री डाइस का भी क्वेश्चन आ सकता है, बट वो बहुत सिंपल होगा। Like if question says, question ने ऐसा कहा, 3 dice are thrown, 3 dice are thrown, what is the probability of getting same numbers on all the dices? तीनों डाइस पे सेम नंबर आने के चांसेस। तो सेम नंबर कौन से हो सकते हैं? 1, 1 and 1, 2, 2 and 2, 3, 3 and 3, 4, 4 and 4, 5, 5 and 5, 6, 6 and 6. So these are 6 possible cases out of number of cases कितने होंगे? 3 डाइस है, so number of cases will be 6 to the power 3. So final answer will be 1 by 36.
1 upon 36. This is the final answer. Okay. So now we move towards the next question, that is question number 60. Question number 60 में क्या लिखा है समझते हैं पहले से। The table below shows the history of 1000 man. 1000 men की हिस्ट्री हमें गिवन है, life in years and number of persons survived. The probability that a man who is now 60 years old will survive to the age of 90 is. अगर कोई पर्सन जिसकी आज एज कितनी है 60, वो 90 की एज तक सर्वाइव करेगा, इसकी probability क्या है, चांसेस क्या है, ये हमें फाइंड आउट करने हैं। So this is simply probability based on some past events या ऑन पास्ट एक्सपीरियंस। तो हिस्ट्री के बेसिस पे, उस डेटा के बेसिस पे हमें फाइंड आउट करनी है probability. तो इस टेबल को हम एनालाइज करते हैं कि वो पर्सन जिसकी एज अभी कितनी है 60, और ऐसे कितने लोग हैं 1000। अब जब ये लोग 70 की एज तक आते हैं तो उसमें से कितने बच गए 500, तो 500 चले गए। Then after 10 more years, 70 से एज अब कितनी हो गई 80 इयर्स, और नंबर ऑफ पर्सन्स जो बचे थे 500, अब कितने रह गए ओनली 100 पर्सन्स, दैट मीन्स 400 फिर चले गए। और आफ्टर 10 मोर इयर्स जब एज 90 हो गई तो इन 100 में से 40 फिर चले गए, बैलेंस बचा है कितना 60। तो स्टार्टिंग में दे वर 1000 पर्सन्स और 30 इयर्स के बाद में कितने बचे हैं ओनली 60 पर्सन्स, सिर्फ 60 जने बचे हैं after 30 years. So what is the probability? तो simply we can answer that 60 out of 1000, 1000 में से 60 लोग बचे हैं। Option number A is the correct answer. Okay, next 61. A traffic census shows that out of 1000 vehicle passing a junction point on a highway, 600 turn to the right. 600 कहाँ टर्न हो गए? राइट साइड में। The probability of an automobile turning the right, तो फिर किसी ऑटोमोबाइल के राइट साइड में जाने के चांसेस क्या है? So again this is based on some past experience. तो एक्सपीरियंस क्या बता रहा है?
आउट ऑफ 1600 कहाँ टर्न होते हैं? राइट साइड में। तो किसी भी व्हीकल के राइट साइड में जाने के chances three by five, three upon five, option number B. Next is 62. If on an average 9 ships out of 10 return safely to a port, 10 में से 9 शिप पोर्ट पे बराबर आ जाती है तो एक शिप रह जाती है, दैट मीन्स कहीं ना कहीं डूब जाती है because there is risk involve in sea transportation, in water transportation. The probability that one ship return safely, तो किसी भी शिप के आने के चांसेस हमें पूछे हैं, तो कोई भी शिप वापस रिटर्न होगी उसके चांसेस क्या है। So 9 out of 10 return safely, so 9 by 10 is the required probability. Next is 63, इसी पे बेस्ड क्वेश्चन है। If on an average 9 ship out of 10 return safely to a port, the probability that one ship does not reach safely, उसके नहीं आने के चांसेस क्या होंगे? तो अगर आने के 9 बाई 10 है तो नहीं आने के simply 1 by 10, option number A. A is the correct answer. Okay, अब आते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट पे, that is very different point and important point from exam point of view. इस पैटर्न के क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार आते हैं और ये पैटर्न थोड़ा सा अलग है, तो अच्छे से इसे समझें। हेडिंग क्या है? Odd in favour, odd in favour and odd against, odd in favour and odd against. अब ये odd in favour क्या है? This is simply a ratio. एक रेशियो है जिसको हम लिख सकते हैं in the form of P is to Q. Odd in favour is ratio जिसको हमने लिखा in the form P is to Q. Similarly odd against is also a ratio, but इसे उल्टा लिखेंगे Q is to P, Q is to P. So इस फॉर्म में रेशियो को लिखा जाता है। अब यहां P and Q का मीनिंग क्या है? Here P means P means probability of success. P means probability of success and Q means probability of failure. Q means probability of failure. तो फेलियर के चांसेस एंड सक्सेस होने के चांसेस। अब हमें किसी भी इवेंट के लिए probability कैलकुलेट करनी है तो कैसे करेंगे? तो हमें क्वेश्चन में एक रेशियो गिवन होगा और रेशियो की हेल्प से probability कैलकुलेट करनी है। सो हम इसका फॉर्मूला लिखेंगे probability of an event A. किसी भी इवेंट ए की probability अगर हमें कैलकुलेट करनी है तो कैसे करेंगे? So P divided by P plus Q, P upon P plus Q. This is the required probability. Similarly, probability of not happening an event, event के नहीं होने के चांसेस, नहीं होने के चांसेस क्या है? Q upon P plus Q, Q upon P plus Q. तो ये क्या आ जाती है हमारी रिक्वायर्ड probability. ओके, तो ये फॉर्मूला किसके लिए है? odd in favour के लिए या अगेंस्ट के लिए? दोनों के लिए। फॉर्मूला वही है, दोनों में फॉर्मूले में कोई चेंज नहीं है, सिर्फ फर्क क्या है? odd in favour है, that means first figure is P and second one is Q, और odd अगेंस्ट है तो पहले गिवन होगा Q एंड बाद में P। Okay, चलिए अब एक एग्जांपल लेते हैं ताकि कॉन्सेप्ट पूरा हमें समझ में आ जाएगा। Odd in favour, odd in favour ये एक रेशियो हमें गिवन है, that is P is to Q, कितना है? Three is to five, three is to five. किसी इवेंट के लिए odd in favour हमें गिवन है थ्री इज टू फाइव। अब हमें क्या करना है? Probability कैलकुलेट करनी है कि उस इवेंट के अकर होने के chances, like an event A, तो इस इवेंट के अकर होने के चांसेस क्या है? सो न्यूमरेटर में क्या लिखेंगे? P, P is 3 divided by P plus Q, दोनों का sum, that is 8. So 3 by 8 is the required probability. Similarly, P A dash, event A के अकर नहीं होने के chances, that is 5 upon 3 plus 5, which is 8. So 3 by 8 and 5 by 8 is the required probability. Okay. Similarly, odd against, इस बार हम मान लेते हैं odd अगेंस्ट हमें दिया है four is to five, four is to five. अब हमें निकालना है probability of an event A, किसी इवेंट ए के अकर होने के चांसेस। तो ए के लिए फॉर्मूला क्या है, P upon P plus Q. अब 4 एंड 5 में से P कौन सा है, तो इस बार हमें ध्यान रखना है कि ये होता है in the form of Q is to P, ratio is in the form Q is to P. So value of P is 5 divided by their sum, so 5 by 9. And probability of not happening an event is 4 by 9. 4 by 9. Okay. So इस तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। ये नोट कर ले, फिर एक दो और एग्जाम्पल लेते हैं। इस बार हम लेते हैं reverse question. Now the question is probability of happening an event B, किसी B के इवेंट होने के chances. This is 3 by 10, 3 by 10. Then we have to find odd in favour. Odd in favour हमें कैलकुलेट करना है और हमें गिवन क्या है, probability of happening an event. That means ये 3 क्या होगा, this 3 is P and 10 is P plus Q, P plus Q, और हमें रिक्वायर्ड है P is to Q. So P में कितना लिखेंगे, 3। अब P and Q दोनों का सम 10 है। Value of P is 3, then what will be the value of Q? Q कितना हो जाएगा, 10 minus 3, that is 7. So required ratio is 3 is to 7. This is odd in favor. तो इस तरह से हम odd in favor को कैलकुलेट करते हैं।
And odd against अगर पूछा जाता तो हमारा आंसर क्या बन जाएगा? Q is to P, that means seven is to three, seven is to three. This is odd against. One more example, probability of not happening an event, किसी इवेंट के अकर नहीं होने के चांसेस ये हमें गिवन है five by eleven, five by eleven. Then we have to calculate odd against. Odd against हमें फाइंड आउट करना है। So odd against, that means ratio will be Q is to P, Q is to P. अब ये 5 क्या होगा? This 5 will be Q and 11 means P plus Q. तो Q में हम कितना लिखेंगे? 5, और P कितना आ जाएगा? 11 minus 5, that is 6. So 5 is to 6 is the required probability. Okay? तो हमें दोनों तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करना आना चाहिए, ratio to probability and probability to ratio. ये नोट कर लें, फिर आते हैं हम नोट्स के क्वेश्चन पे। Noted. Question number 64. A newly published book is given to 10 student. कोई किताब नहीं छपी है और हमने 10 students को डिस्ट्रीब्यूट कर दी है। If 7 students favoured this book, 7 student को बुक पसंद आ गई, then odd in favour, तो odd in favour क्या होगा? तो 7 को पसंद आ गई out of 10, so probability will be Seven upon ten. Seven is success and three is failure, तो seven by ten is the required probability. तो अब हम इसे रेशियो में कैसे लिखेंगे? तो odd in favour, तो फेवर में कितने हैं? सेवन। फेवर में है सेवन, तो P is to Q and against, against में कितने बचे? टेन में से सेवन फेवरेबल है तो three are against, so seven is to three. Option number B, B is the correct option. Okay, next sixty five, find the probability of an event A. किसी इवेंट ए की probability हमें फाइंड करनी है if odd in favour of it are three is to two. Odd in favour that means P is to Q given है, P is three and Q is two, and find करना है probability of that event. So simply three upon three plus two, three by five. Option number B. 66. Find the probability of an event B if odd in favor of it are three is to five. तो B के आकर होने के chances three upon three plus five, that is three by eight. three by eight. 67. Find the probability that price increases if odd against it are four is to three. Odd against हमें given है, Q is to P given है और हमें find करनी है probability. So again P upon P plus Q. So 3 divided by 3 plus 4, 3 by 7. Option number D. Next is 68. Find the probability that, uh, that price remain constant if odd in favor of it is 5 is to 2. So again probability is 5 upon 5 plus 2, 5 by 7. 69. If P is to Q are odd in favor of an event, then probability of that event, उस event के occur होने के chances P upon P plus Q. 70. Probability of, in, of event A is 5 by 9. Then odd against, reverse करना है हमें, P A given है, PA is 5 by 9. This 5 is P and 9 is P plus Q. और हमें फाइंड क्या करना है? Odd against. So we can calculate Q as 9 minus 5, that is 4, and final ratio will be Q is to P. So 4 is to 5. Option number C, 4 is to 5 is the correct answer. 71. If an unbiased dice is rolled once, एक बार हमने डाइस थ्रो किया है, the odd in favor of getting a point which is a multiple of 3, odd in favor required है और नंबर क्या होना चाहिए? Multiple of 3. So try करके देखें क्या आना चाहिए आंसर। क्वेश्चन बड़ा सिंपल है बट मिस्टेक्स होती है ऐसे क्वेश्चन में, तो आपको मिस्टेक नहीं करनी है, वो ध्यान रखें। तो सबसे पहले हम फाइंड करेंगे probability, और ये probability कैसे आ जाएगी? Multiple of 3, that means number 3 and number 6 are favorable. So two cases are favorable out of 6. So required probability is 1 upon 3. 1 upon 3. अब हमें फाइंड करना है ratio, that is P is to Q. Option number A और C, इन दोनों में कंफ्यूजन होता है। फाइनल आंसर ए ऑप्शन या C? Option number A. A is the correct answer. 1 is 2. Q कैसा आएगा? 3 minus 1, that is 2. So 1 is to 2 is the required ratio. Okay. So यहाँ फिनिश हुआ हमारा topic odd in favour and odd against. Now the next topic is addition rule. Addition rule.
अब Addition रूल कहाँ पे एप्लीकेबल होगा ये समझना बहुत ज़रूरी है। Addition की तरह एक Multiplication Rule भी होगा, तो हमें ये डिफ्रेंशिएट करना आना चाहिए किस टाइप ऑफ क्वेश्चन में Addition रूल अप्लाई होता है एंड किस टाइप के क्वेश्चन में Multiplication Rule अप्लाई होगा। और उसके लिए सबसे पहले हमें कुछ फॉर्मूलेज भी लिखने होंगे। तो सबसे पहले हम लिखते हैं फॉर्मूला। तो फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे when, when events are, when events are mutually exclusive, when events are mutually exclusive. Mutually exclusive का मीनिंग हमें याद होना चाहिए। इट सिंपली मीन्स जब दो इवेंट साथ में अकर नहीं हो सकते, दोनों में से एक टाइम पे एक ही इवेंट होगा, उससे ज्यादा पॉसिबिलिटी नहीं है। लाइक हेड होगा तो टेल नहीं आएगा और टेल आ गया तो हेड्स नहीं आएगा। सो फर्स्ट पार्ट हमने लिखा when events are mutually exclusive. अब इसमें फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे A union B. A union B, this symbol means union and union means addition. So A union B, इसका फॉर्मूला लिखेंगे P A plus PB, probability of A plus probability of B. Second, probability of A union B union C. In case of three events, अगर थ्री इवेंट्स है तो तीनों की probability को हमें ऐड कर देना है, P A plus P B plus P C, तीनों की probability को ऐड कर दिया जाएगा। Then second part, when events are not mutually exclusive.
When events are not mutually exclusive, that means जब इवेंट साथ में अकर हो सकते हैं, तो इस केस में हमारा फॉर्मूला क्या बनेगा? A union B equals to PA plus PB minus P A intersection B. And second, in case of three events, A union B union C, so probability of A plus probability of B plus probability of C minus probability of A intersection B minus probability of B intersection C minus probability of A intersection C plus probability of A intersection B intersection C. ये बन गया हमारा फॉर्मूला। तो in case of three events when they are not mutually exclusive, तो ये फॉर्मूला हमें यूज करना है। तो सबसे पहले ये फॉर्मूलेज हमें पता होनी चाहिए एंड म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मीनिंग हमें पता होना चाहिए। ओके, ये फॉर्मूले नोट कर लें, फिर इस पे बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सो, अभी तक हमने जो डिस्कस किया है दैट इज Addition rule के अंदर हमारा फॉर्मूला क्या बनेगा। सो, हमने दो केसेस लिखे हैं, when events are mutually exclusive and when events are not mutually exclusive. तो सबसे पहले हमें कुछ ऐसे एग्जाम्पल समझने होंगे जिससे हमें ये पता लग जाए कौन सा फॉर्मूला हमें यूज करना है। तो कुछ एग्जाम्पल हम ऐसे रख लेते हैं। चलिए, सबसे पहले फर्स्ट एग्जाम्पल हम ले रहे हैं that is based on cards.
सो, हमारे पास एक प्लेइंग कार्ड्स का पैकेट है और उसमें से पूछा जाता है कि one card is drawn at random. Randomly हम एक कार्ड ड्रॉ करते हैं। So what is the probability of getting card of spade और club? What is the probability of getting card of spade और क्लब? स्पेड या क्लब आने के चांसेस। तो सबसे पहले हमें ये सोचना है इवेंट्स कितने हैं। तो हमें दिख गया there are two events, one is spade and second one is club. अब दोनों इवेंट में से कौन सा अकर होना चाहिए? तो क्वेश्चन ने लिखा है स्पेड और क्लब। और का मतलब क्या है कि दोनों में से कोई एक इवेंट आना चाहिए, बिकॉज कार्ड हम एक निकाल रहे हैं तो दोनों में से इवेंट भी कोई एक ही होगा। दोनों इवेंट क्या साथ में हो सकते हैं? कि जैसे एक कार्ड हमने निकाला वो स्पेड भी है और क्लब भी है, क्या ऐसा पॉसिबल है? नो। दैट मीन्स ये दोनों इवेंट्स कैसे हुए? Mutually exclusive. दैट मीन्स दोनों में से एक टाइम पे एक ही इवेंट होगा, दूसरा नहीं होगा। स्पेड आएगा तो क्लब नहीं आएगा, ठीक है। सो स्पेड के आने के चांसेस क्या होते हैं? तो 13 कार्ड्स होते हैं स्पेड के आउट ऑफ 52, एंड क्लब के भी कितने होते हैं? 13 आउट ऑफ 52। और हमने म्यूचुअली एक्सक्लूसिव के केस में फॉर्मूला क्या लिखा है? P A union B is equal to probability of A plus probability of B. तो सिंपली दोनों को हमें ऐड कर देना है, तो बीच में हमने लगा दिया प्लस। सो 26 बाय 52 और we can say 1 by 2, 1 upon 2। तो सिंपली ये जज करना है इवेंट्स कैसे है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव या फिर नॉट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। नेक्स्ट एक और एग्जाम्पल लेते हैं। अगेन प्लेइंग कार्ड्स का एग्जाम्पल है। What is the probability of getting card of ace, या तो इक्का आ जाए और किंग और क्वीन, इन तीनों में से कुछ भी आ जाए, इधर एस और किंग और क्वीन। तो ऐसे केस में probability क्या होगी? तो हमें ये देखना है इवेंट्स म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है या नॉट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। क्या इनमें से कुछ साथ हो सकता है कि जैसे एक कार्ड हमने निकाला वो इक्का भी है और किंग भी है, या किंग और क्वीन दोनों हैं, क्या ऐसा पॉसिबल है? No. That means events are mutually exclusive. अब किंग आने के चांसेस कितने हैं?
एस आने के चांसेस कितने हैं और क्वीन आने के चांसेस कितने हैं। तो ये हमें पता है इन सभी के कार्ड्स कितने होते हैं, 4 आउट ऑफ 52। और अकॉर्डिंग टू द फॉर्मूला हम क्या करेंगे, तीनों को ऐड करेंगे, probability of A plus probability of B plus probability of C. तो तीनों को हमें सिंपली ऐड कर देना है। तो हमारा फाइनल रिजल्ट कितना आएगा, 12 डिवाइडेड बाय 52, 12 अपॉन 52। फाइन। नेक्स्ट अगला एग्जाम्पल लेते हैं। Again one card is drawn at random. Randomly एक ताश का पत्ता हमने निकाला है। Now what is the probability of getting card of heart, या तो हार्ट आ जाए और क्वीन, या फिर क्वीन आ जाए। हार्ट और क्वीन। अब देखें हार्ट और क्वीन क्या साथ आ सकते हैं कभी? क्या ऐसा पॉसिबल है? ऑफ कोर्स पॉसिबल है। क्वीन ऑफ हार्ट, लाल पान की जो बेगम है, क्वीन ऑफ हार्ट है, दैट मीन्स एक ही कार्ड में हार्ट भी हो सकता है और क्वीन भी हो सकती है, दोनों चीजें एक साथ में पॉसिबल है। That means events are not mutually exclusive. और जब नॉट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है तो हमारा फॉर्मूला क्या बनेगा, probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B, यानी कि हमें कुछ वापस माइनस भी करना है। क्या माइनस करना है? जो उन दोनों में कॉमन है, जो चीज डबल काउंट हो गई है उसे हमें वापस हटा देना है, सबट्रैक्ट कर लेना है। तो कैसे करेंगे? सबसे पहले हार्ट, हार्ट के चांसेस कितने हैं? So there are 13 cards out of 52। Queen के कितने हैं? 4 कार्ड्स, तो 4 by 52 minus A intersection B common. Common क्या है? Queen of heart, that means 1 card is common, so 1 by 52। Final result आएगा 16 अपॉन 52, 16 बाय 52। ओके, तो ये हो गया mutually exclusive and not mutually exclusive events. One more example लेते हैं। There are 1000 balls. Balls कितनी? 1000, numbered from 1 to 1000। हर बॉल पे एक नंबर लिखा है, किसी पे 1, किसी पे 2 and so on up to 1000। 1000 ball है हमारे पास। अब क्वेश्चन में क्या पूछा जाता है वो देखते हैं।
A ball is drawn at random. Randomly एक बॉल हमने निकाली है, कितनी? एक। One ball is drawn at random. Now what is the probability of drawing a ball? हमें ऐसी बॉल निकालनी है which is a multiple of 15 और 20, जो किसका मल्टीपल हो, 15 या फिर 20 का। 15 और 20। अब ये हमें सॉल्व करना है। तो सबसे पहला काम क्या है, इवेंट्स कैसे हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव या नॉट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, ये पता लगाएं। सोच के बताओ क्या होगा, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव या नॉट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। क्या कोई नंबर ऐसा हो सकता है जो 15 का भी मल्टीपल हो और 20 का भी मल्टीपल हो? क्या ऐसा पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है। तो ऐसे कौन से नंबर होंगे और कितने होंगे, ये सब हमें फाइंड करना है। तो क्योंकि ये हमें पता लग गया है कि दोनों में कॉमन मल्टीपल कुछ तो है, और जब कॉमन मल्टीपल है, दोनों इवेंट साथ हो सकते हैं, तो हम इसे कहेंगे नॉट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। तो पहले हम पता लगाते हैं 15 के मल्टीपल्स कितने होंगे। तो उसके लिए बेस्ट तरीका क्या है, 1000 में डिवाइड करेंगे किसका, 15 का। चलिए डिवाइड करके देखें कितने ऐसे नंबर हैं जो 15 के मल्टीपल है। कितना आ रहा है, 66.66। बट हमें क्या करना है, राउंड ऑफ नहीं करेंगे, ओनली जो कंप्लीट नंबर है दैट इज 66, इतने मल्टीपल है। तो 66 अपॉन 1000, ये क्या है, 15 के मल्टीपल्स। सिमिलरली 1000 अपॉन 20, ताकि 20 के मल्टीपल्स आ जाए हमारे पास। 1000 अपॉन 20, ये करके देखें कितना आता है, 50। So there are 50 multiples of 20 out of 1000। अब आता है लास्ट में, क्या कुछ कॉमन है दोनों में? बिल्कुल कॉमन है। और कॉमन कैसे निकलता है? कॉमन के लिए हमें एलसीएम लेना पड़ेगा। सो एलसीएम ऑफ 15, 20, 15 एंड 20 का एलसीएम कितना होता है, 60। अब क्या करेंगे, कितने मल्टीपल ऐसे होंगे जो कॉमन है, तो 1000 डिवाइडेड बाय 60, ये करके देखो कितना आता है, 16। 16 मल्टीपल ऐसे हैं जो कॉमन है दोनों में, तो माइनस हमने कर दिया 16 बाय 1000। सो फाइनल आंसर देख के बताओ कितना होगा।
Hundred upon thousand, in short one by ten, one upon ten. This is the required probability. Fine. तो इस तरह से हम probability की कैलकुलेशन करते हैं। अब हम एक चीज कुछ लिख लेते हैं कि क्वेश्चन में क्या लिखा हो तब हमें Addition रूल यूज लेना चाहिए। तो अगर क्वेश्चन में लिखा है सबसे पहले probability of A plus B, दूसरा लिखा होना चाहिए probability of, probability of A union B, probability of A union B, और क्या लिखा हो सकता है probability ऑफ ए और B, probability of either A और B, any of them, both of them, both नहीं लिखेंगे, बोथ की जगह लिखेंगे at least one of them, at least one. So इन सारे केसेस में हमें यूज करना है Addition रूल। अगर क्वेश्चन में A प्लस बी मेंशन है, ए और बी, ए यूनियन बी, या फिर लिखा है any of them, either of them, at least one, इन सारे केसेस का मतलब क्या है कि इनमें से कोई एक इवेंट होना चाहिए, ऐसा नहीं कि सारे होने चाहिए, इनमें से सिर्फ कोई एक इवेंट अगर होगा, या तो ए या बी या सी, कोई एक इवेंट अगर होगा तो हमें यूज करना है Addition रूल। तो ये अच्छे से आप नोट कर लें, ये आगे बहुत काम आने वाला है।
Noted? So, अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 72 पे। कुछ केसेस हमें गिवन हैं। Which of the following pairs of events are mutually exclusive, ये हमें बताना है। कौन सा पेयर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, दैट मीन्स वो दोनों साथ में नहीं हो सकते। पहला option, the student read in school, student school में पढ़ता है और सामने लिखा ही स्टडीज फिलोसॉफी, तो ऐसा पॉसिबल है, दोनों इवेंट हो सकते हैं। स्कूल में पढ़ रहा है, क्या पढ़ रहा है, फिलोसॉफी, तो दोनों इवेंट साथ में हो सकते हैं। सो फर्स्ट को हम क्या कहेंगे, not mutually exclusive. First one is not mutually exclusive. Second, Arihant was born in India and he is a fine engineer. क्या पॉसिबल है? ऑफ कोर्स पॉसिबल है। So this is also not mutually exclusive. Shivani is 12 years old and she is a good singer. क्या 12 इयर्स की शिवानी अच्छे सिंगर हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। So again these are not mutually exclusive. Then Udit is under 14 years of age and he is a voter of Delhi. 14 की एज में क्या वोटर बन सकते हैं? No, minimum age is 18 years. That means last वाला जो इवेंट है उसे हम कहेंगे mutually exclusive. Option number D. 73. If A, B and C are mutually exclusive, independent and exhaustive events, तो इवेंट्स है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, फिर इंडिपेंडेंट एंड एग्जॉस्टिव। एक्सक्लूसिव का मतलब साथ में, आ, नहीं हो सकते। इंडिपेंडेंट एक का इफेक्ट दूसरे के ऊपर नहीं आता है। And third one is exhaustive. Exhaustive का मतलब इससे ज्यादा इवेंट्स पॉसिबल नहीं है, इससे ज्यादा इवेंट पॉसिबल नहीं है, उसे कहा जाएगा एग्जॉस्टिव इवेंट्स।
Then what is the probability that they occur simultaneously? तो इनके साइमल्टेनियसली यानी कि साथ साथ अकर होने के चांसेस क्या है? तो इसका आंसर क्वेश्चन में ही छुपा था, बता दें क्या टिक करेंगे आंसर, 1, 0.5, 0 या any value between 0 and 1। Final answer, क्योंकि क्वेश्चन ने लिखा है इवेंट्स आर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, मतलब साथ में नहीं हो सकते। और फिर क्वेश्चन पूछ क्या रहा है कि साथ में अकर होने के चांसेस बता दो। तो पहले जब खुद ने ही कह दिया साथ में नहीं हो सकता तो probability क्या होगी, 0। Option number C. 74, if A denotes that a student read in a school, event A क्या कह रहा है, एक स्टूडेंट है जो स्कूल में पढ़ रहा है। दूसरा event B denotes that he plays cricket, B में लिखा है वो क्रिकेट खेल रहा है, पहले में स्कूल में पढ़ रहा है, दूसरे में क्रिकेट खेल रहा है। नाउ अब हमें कुछ चीजें लिख रखी है। ए इंटरसेक्शन बी मतलब दोनों में कॉमन कितना है, equal to 1, A union B equal to 1, A intersection B equal to 0 and P A is equal to P B. तो सबसे पहले ये सोचना है इवेंट ए और बी क्या दोनों साथ हो सकते हैं या नहीं हो सकते, कि स्टूडेंट पढ़ भी रहा है और खेल भी रहा है, तो दोनों साथ में नहीं हो सकते। That means events are mutually exclusive. Mutually exclusive है, that means there is nothing common between them. A और बी में कुछ भी कॉमन नहीं है, that means ए और बी साथ में नहीं हो सकते। तो ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू, कॉमन वैल्यू क्या होगी, 0। There is nothing common, so A intersection B is equal to 0। Next is 75. Probability of occurrence of at least one of the events A and B is denoted by. तो अभी हमने डिस्कस किया था एटलीस्ट वन लिखा आता है तो कौन सा रूल लगेगा, addition rule. So probability of A plus B. 76, two events A and B are mutually exclusive means they are, क्या है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, साथ साथ नहीं हो सकते, that means they are अलग, different, disjoint. Option number B. Then क्या हम इसे इक्वली लाइकली कह सकते हैं? नो, क्योंकि हमें पता ही नहीं उसकी probability क्या है। तो जब तक probability नहीं पता होगी तब तक हम इक्वली लाइकली नहीं कह सकते।
77, the probability of occurrence of at least one of the two events A and B which may not be mutually exclusive is given by. तो at least one means addition rule and not mutually exclusive कहा है, तो not का फॉर्मूला क्या है? Probability of A plus probability of B minus P A intersection B. That means option number, कौन सा ऑप्शन सही है? Option number B. So P A plus P B minus P A intersection B. तो A intersection B को हम A into B भी लिख सकते हैं, one and the same thing. P A B लिखें या A intersection B, एक ही बात है। So option number B is correct. 78 पे आते हैं। P A is one by two, P B is one by three and P A B, A B means A intersection B, कितना दिया है? One upon four. Then the value of P A plus B, तो A plus B की वैल्यू क्या होगी? That means addition rule की बात हो रही है, तो हमें फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो क्योंकि इंटरसेक्शन हमें दिया है तो फॉर्मूला होगा not mutually exclusive. So P A plus B equals to P A plus P B minus P A intersection B. 1 by 2 plus 1 by 3 minus 1 by 4. LCM कितना आएगा? 12. So 6 plus 4 minus 3, 7 by 12. Option number B. B option is the correct answer. तो इस तरीके से हमें कैलकुलेशन करनी है। Next is 79. Probability of A is 1 by 5, probability of B is 1 by 2, and A and B are mutually exclusive. Mutually exclusive है. That means what? क्या कहेंगे? PA plus PB, सिर्फ इतना ही फॉर्मूला होगा। So P A plus B equals to 1 by 5 plus 1 by 2. LCM is 10, 2 plus 5 7, 7 by 10. Option number A is the correct answer.
Next is question number 80. Probability of A is 1 by 4, probability of B is 2 by 5 and P A plus B given है इस बार 1 by 2. Find क्या करना है? P A B. P A B की वैल्यू हमें रिक्वायर्ड है। So again using the same formula, वही फॉर्मूला हमें यूज करना है। अब जो वैल्यूज गिवन है उसे पुट कर दें। So 1 by 2 equals to 1 by 4 plus 2 by 5 minus P A intersection B. तो एलसीएम कितना आ जाएगा? 5, 4 and 2. LCM will be 20. So 5 plus 8 minus 10, that is 3 upon 20. This is P A B, A intersection B. Okay, so ये हो गए हमारे सारे question which is based on addition rule. अब Addition rule के बाद में जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है उसे हम कहेंगे Multiplication Rule. Multiplication Rule और फिर उसके बाद में कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जहां पे हमें Addition और मल्टीप्लिकेशन दोनों को साथ में यूज करना होगा। तो पहले हम समझेंगे किसको, Multiplication Rule को। Multiplication Rule. अब इसमें भी सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, कुछ कंडीशंस लिखेंगे, कुछ फॉर्मूलेज लिखेंगे और फिर एग्जाम्पल्स लेते हैं। सो फर्स्ट पॉइंट जो आपको लिखना है that is when, when events are, when events are independent, When events are independent. अब इंडिपेंडेंट है, that means what? Independent का मतलब एक का इफेक्ट दूसरे के ऊपर नहीं आता है। एक इवेंट अगर अकर होगा उसका इफेक्ट दूसरे इवेंट पे नहीं आता है, तो उसे हम कहेंगे इवेंट्स आर इंडिपेंडेंट। तो इसमें हमारा फॉर्मूला क्या होगा? Probability of A multiplication rule है तो हम कहेंगे A into B, P A B is equal to P A into P B, P A into P B in case of two events, P A into P B. और पी ए बी नहीं लिखना है, बीच में साइन भी आपको यूज करना है, तो क्या लिख सकते हैं? Probability of A intersection B. Similarly in case of three events, अगर थ्री इवेंट्स है A intersection B intersection C, तो तीनों में common P A into P B into P C. तो जहां पे तीनों इवेंट अकर होनी चाहिए तो हम क्या करेंगे, तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। So in case of two events P A into P B and in case of three events P A into P B into P C. ऐसा कब करना है? When events are independent. कोई एग्जाम्पल इसका? Best example is tossing a coin. तो फर्स्ट टाइम हमने टॉस किया, क्या आ गया? हेड। सेकेंड टाइम टॉस करेंगे, क्या आएगा? कुछ भी आ सकता है। थर्ड टाइम कुछ भी आ सकता है। तो जो फर्स्ट में आया वो सेकंड को अफेक्ट नहीं कर रहा है, तो सेकंड में आया वो थर्ड को अफेक्ट नहीं करेगा। So all these events are independent. Okay, second, second लिखेंगे when, when events are dependent. जब इवेंट्स कैसे हैं? डिपेंडेंट हैं। अब इसमें फॉर्मूला लिखना है probability of A intersection B equals to, क्या फॉर्मूला होगा? Probability of A into probability of B by A, probability of B upon A. ये हमारा फॉर्मूला है। अब इसमें ये B अपॉन A जो हमने लिखा है इसका मीनिंग क्या है? This means that, इसका मतलब है probability of event B when event A has already occurred. जब इवेंट ए अकर हो चुका है तो उसके बाद इवेंट बी के अकर होने के chances. So probability of event B when event A has already occurred, event A हो चुका है। Okay, and similarly in case of three events, three में लिखेंगे A intersection B intersection C equals to probability of A into probability of B by A and into करेंगे probability of C divided by A intersection B. अब इसका क्या मतलब हुआ? अब इसका मतलब है probability of C when events A and B both has occurred. ये दोनों इवेंट हो चुके हैं, इवेंट ए भी हो चुका है और बी भी हो चुका है, उसके बाद में सी के अकर होने के चांसेस। तो ये है हमारे सारे फॉर्मूले in case of dependent events and in case of independent events. Okay, अब इन्हें अप्लाई कैसे करना है, इनके ऊपर क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं, वो डिस्कस करेंगे। तो पहले इन्हें नोट कर लें अच्छे से, फिर कुछ एग्जाम्पल लेते हैं। नोटेड?
अब आते हैं कुछ एग्जाम्पल पे। सबसे पहला example, two coins are tossed. कितने सिक्के उछाल रहे हैं? दो सिक्के उछाल रहे हैं। Two coins are tossed, what is the probability of getting head on first and tails on second? क्या चाहिए हमें? Head on first and tails on second. तो क्या करेंगे, सबसे पहले हेड आने के चांसेस, हेड आने के चांसेस हमें पता है कितने होते हैं, one by two, and tail आने के चांसेस ये भी कितने हैं, वन बाय टू। ये तो हमने लिख दिया। अब पॉइंट ये आता है, हमें सोचना ये है प्लस या मल्टीप्लाई क्या होना चाहिए, हमें प्लस करना है या मल्टीप्लाई, ये डिसाइड करना सबसे डिफिकल्ट टास्क होता है। तो ये हम कैसे करेंगे, तो हमें सिर्फ इतना ध्यान रखना है, Addition rule कहाँ लगाया था, जब हमें पता है दोनों में से कोई एक इवेंट होना चाहिए, किंग और क्वीन, हेड और टेल, डाइस पे नंबर वन और नंबर टू। तो जब कोई एक इवेंट अकर होना चाहिए तो Addition rule, और जब दोनों ही इवेंट हो जाने चाहिए तो उसे हम कहेंगे Multiplication Rule. ये हेड भी आना चाहिए, टेल भी आना चाहिए, दोनों इवेंट होने चाहिए तो Multiplication Rule, दोनों में से एक इवेंट होना चाहिए तो Addition rule. तो सिर्फ इतना सा पॉइंट हमें ध्यान रखना है और सारे क्वेश्चन हमारे सही होंगे। ओके, तो हमें यहाँ रिक्वायर्ड है दोनों इवेंट, पहले पे हेड और दूसरे पे टेल्स। तो सिंपली दोनों को मल्टीप्लाई करना है। So one by two into one by two is one upon four, one divided by four. Similarly in case of three coins, three coin है, सब पे क्या रिक्वायर्ड है हमें, हेड्स। फर्स्ट पे heads, second heads and third also heads, तीनों पे हेड चाहिए, तीनों रिक्वायर्ड है, that means Multiplication Rule. अब हेड आने के chances one by two, one by two and again one by two. So final answer is one by eight, one upon eight. Next is dice. Two dices are thrown. What is the probability of getting number 2 on first dice and number 5 on second dice? पहले डाइस पे क्या आना चाहिए, नंबर 2, दूसरे पे नंबर 5, तो दोनों पे कुछ न कुछ आना चाहिए, तो दोनों इवेंट्स अकर होने चाहिए। सो Multiplication Rule, नंबर 2 आने के चांसेस one by six and number 5 आने के चांसेस ये भी कितने हैं, वन बाय सिक्स, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, that means one by thirty six, one upon thirty six.
One more example. Now this time one coin and one dice are thrown together. इधर कॉइन को टॉस किया, इधर हमने डाइस को टॉस किया। तो कॉइन पे आना चाहिए टेल एंड डाइस पे आना चाहिए number six. What is the probability? That means दोनों इवेंट अकर होने चाहिए। तो क्या करेंगे, टेल्स के chances one by two, number six आने के चांसेस वन बाय सिक्स, दोनों होने चाहिए, multiply one by twelve, one by twelve. So this is the required probability. तो इन सारे केसेस में क्या था, events were independent. That means पहली बार जो हुआ उसका दूसरे पे इफेक्ट नहीं आया। कॉइन पे अगर टेल आया तो उसका डाइस के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं आएगा। So all these were independent events. Okay, चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। There are two packets of playing cards. Playing card के कितने पैकेट हैं? Two packets. फर्स्ट पैकेट में से हमने एक कार्ड ड्रॉ किया है। What is the probability of getting ace? And one card is also drawn from second packet and second पे आना चाहिए किंग। सो, अब हमने क्या किया, अल्टीमेटली दोनों में से वन वन कार्ड हमने ड्रॉ किया है। फर्स्ट में रिक्वायर्ड है एस एंड सेकंड में से रिक्वायर्ड है किंग। तो दोनों के आने के चांसेस, दोनों इवेंट्स के अकर होने के चांसेस क्या होंगे? तो इवेंट्स कैसे हैं, डिपेंडेंट या इंडिपेंडेंट? तो first packet and second packet, तो फर्स्ट में से जो कार्ड निकाला वो सेकंड पैकेट को अफेक्ट नहीं करेगा। तो events are again independent. So four by fifty two is the probability of getting ace and again four by fifty two is the probability of getting king. दोनों को multiply, so one divided by one sixty nine, one upon one six nine. This is the required probability. अब अगला क्वेश्चन, ये बहुत ध्यान से आपको समझना है, थोड़ा सा अलग है। There is only one packet of playing cards. इस बार ओनली वन पैकेट है, one packet of playing cards.
सिचुएशन क्या है? Two cards are drawn at random. Two cards are drawn at random. अब इसमें there are those two situation. First one is with replacement and second one is without replacement. With replacement and without replacement. अब ये टू सिचुएशंस हमारे पास अवेलेबल है। So what will be the required probability? अच्छा, अब हमने टू कार्ड्स निकाले हैं तो फाइंड क्या करना है? Two cards are drawn at random with replacement और without replacement. So find the probability that both the cards are ace. दोनों कार्ड्स कौन से होने चाहिए? एस के होने चाहिए। तो सबसे पहले हम आते हैं किस पे, विद रिप्लेसमेंट या विदाउट रिप्लेसमेंट। हम आएँगे पहले विद रिप्लेसमेंट पे। टू एसेस विद रिप्लेसमेंट। अब इस रिप्लेसमेंट का मतलब क्या है? हमने पैकेट में से कार्ड निकाला, फर्स्ट कार्ड निकाला और फिर वापस रख दिया। फिर सेकंड कार्ड हमने फिर से निकाला। दैट मीन्स हर बार जब हमने कार्ड्स निकाले हैं तो टोटल कार्ड्स कितने थे? 52। ऑलवेज देर वर 52 कार्ड्स। तो जब हमने फर्स्ट कार्ड निकाला, फर्स्ट कौन सा रिक्वायर्ड है? एस। तो एस कितने होते हैं? 4 आउट ऑफ 52। फिर हमने उस कार्ड को वापस रख दिया। अभी वापस हमारे पास में कितने कार्ड्स है? 52। फिर से हमें निकालना है एस। तो again there are 4 favourable cards out of 52। और हमें पता है दोनों इवेंट्स अकर होने चाहिए। That means first ace and second भी एस होना चाहिए। That means multiply. So 1 upon 169, 1 by 169. And second condition is two aces without replacement.
टू एसेस हमें चाहिए कैसे, विदाउट रिप्लेसमेंट। अब विदाउट रिप्लेसमेंट है, इसका मतलब क्या हुआ, हमने फर्स्ट कार्ड निकाला और उसे बाहर ही छोड़ दिया, फिर उसके बाद हमने सेकंड कार्ड निकाला है। तो जब फर्स्ट कार्ड हम ड्रॉ करेंगे तो फेवरेबल कार्ड्स एसेस कितने होंगे, 4, कितने में से, 52 में से। अब एक कार्ड क्योंकि बाहर रख दिया है तो रिमेनिंग कार्ड्स कितने हैं, रिमेनिंग कार्ड्स आर 51, तो रिमेनिंग कार्ड्स है 51। अब उसमें से एस कितने होंगे, क्योंकि एक एस हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, तो रिमेनिंग एसेस आर 3, सो 3 बाय 51। अब क्या करना है, दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है। सो 4 अपॉन 52 then multiply by 3 by 51, so 1 by 13 into 1 by 70। Okay, तो इस तरह से हमें ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो अब यहाँ पे हुआ क्या, तो जो हमारी कंडीशन थी कौन सी, विदाउट रिप्लेसमेंट, हमने कार्ड को वापस नहीं रखा तो हमारी probability चेंज हो गई, क्योंकि वैसे तो हमें पता है एस के अकर होने के चांसेस क्या होते हैं, 4 बाय 52, बट हमने यहाँ पे क्या लिखा, 3 बाय 52। 3 बाय 52 क्यों लिखा, क्योंकि सेकेंड जो कार्ड हमने निकाला वो फर्स्ट इवेंट पे डिपेंडेंट है, तो इसलिए probability चेंज हो गई। सो, ये जो केस था विदाउट रिप्लेसमेंट का, दिस वाज Dependent Event, तो जहां पे एक इवेंट दूसरे पे डिपेंडेंट है। ओके, गुड मॉर्निंग क्लास। चलिए, अभी तक जो हमने डिस्कस किया है probability चैप्टर में, that was addition rule and multiplication rule. ये दो पॉइंट्स अभी हमने डिस्कस किए हैं। Multiplication Rule में लास्ट जो हमने डिस्कस किए थे points, that was when events are independent and in case events are dependent. तो ये दो केसेस हमने डिस्कस किए हैं। अब इसके आगे हमें कुछ कंडीशंस डिस्कस करनी है and some more formulas for multiplication rule. फिर हम आएंगे इसके क्वेश्चंस पे। तो आज सबसे पहला हमें काम क्या करना है, कुछ कंडीशंस हमें लिखनी है। ठीक है, चलिए लिखते हैं। If two events, if two events A and B are independent, are independent, Then अगर ये दो इवेंट्स ए एंड बी कैसे हैं, इंडिपेंडेंट है, तो फिर क्या होगा? Then first point, A and B dash, second A dash and B, third one A dash and B dash. अगर इवेंट्स ए और बी कैसे हैं, इंडिपेंडेंट है, तो फिर ये तीनों इवेंट्स, ये तीनों इवेंट्स भी कैसे होने चाहिए, independent. If A and B are independent, that means एक का दूसरे पे कोई इफेक्ट नहीं आता है। That means इनके जो कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट्स है वो भी कैसे होंगे, इंडिपेंडेंट होंगे। कि लाइक हेड एंड टेल्स, ये दो इवेंट्स हैं, दोनों कैसे हैं, इंडिपेंडेंट। तो हेड का आना, हम कहते हैं हेड का नहीं आना, जो कि उसका कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट है। तो हेड का आना हो या हेड का नहीं आना है, दोनों ही इवेंट कैसे होंगे, इंडिपेंडेंट होंगे, दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं है। They simply depends on chance. Chance का मतलब कुछ भी हो सकता है, नथिंग इज फिक्स्ड। तो अगर दो इवेंट्स इंडिपेंडेंट है तो उनके कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट्स भी क्या होंगे, इंडिपेंडेंट होंगे। फाइन, चलिए नेक्स्ट पॉइंट लिखते हैं। नेक्स्ट में लिखना है if P A by B is equal to P A, if probability of A by B is equal to P A, और if probability of B by A is equal to probability of B. अगर A by B A के इक्वल है, that means events are, event कैसे हैं, इंडिपेंडेंट है। In both these cases events are independent. Events कैसे हैं, इंडिपेंडेंट है। ओके, अब इसका एग्जाम्पल हम क्या ले सकते हैं कि like there is a packet of playing cards, और इस प्लेइंग कार्ड के पैकेट में से हमें ड्रॉ करने हैं one by one two cards, and वो दोनों कार्ड्स कौन से होने चाहिए, king. Card must be king. तो हम इसको कैसे निकाल सकते हैं, with replacement and without replacement. With replacement and without replacement. अगर हमने उस कार्ड को ड्रॉ किया है विदाउट रिप्लेसमेंट से, विदाउट रिप्लेसमेंट, तो उस केस में क्या होगा ये देखते हैं। अगर विदाउट रिप्लेसमेंट है then in that case what will happen, probability of drawing a king, probability of drawing two kings without replacement. तो फर्स्ट किंग हमने निकाला, then what are the chances, four by fifty two, four by fifty two is the chance. Then second time जब हम निकालेंगे तो अब चांसेस क्या होंगे, तो सेकेंड टाइम के केस में विदाउट रिप्लेसमेंट मतलब हमने जो फर्स्ट कार्ड निकाला है उसे वापस अंदर नहीं रखा गया, और जब वापस अंदर नहीं रखा so remaining kings are 3 and remaining playing cards are 51। So required probability क्या हो गई, four by fifty two into three by fifty one. ये हुआ in case of without replacement कि हमने कार्ड वापस अंदर नहीं रखा। तो हमारा फॉर्मूला क्या होगा, यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला अप्लाई हुआ है, probability of A intersection B equals to probability of A into probability of B by A. Probability of A मतलब पहले इवेंट ए अकर हो चुका है और उसके बाद में B by A means probability of event B when event A has already occurred. Event A तो हो चुका है, उसके बाद में इवेंट B के अकर होने के चांसेस। ठीक है, तो अब यहाँ पे दोनों केस में इनकी जो probability है वो अलग हो गई। फर्स्ट किंग के chances four by fifty two and second king के chances three by fifty one. That means P B by A is not equal to P B. P B by A is not equal to P B in this case. इस केस में ये दोनों इक्वल नहीं है। तो ये दोनों इक्वल कब होंगे, अगर हम क्या कर दें, अगर हम यहां अप्लाई कर दें with replacement, in case of with replacement क्या होगा, probability of two kings, first king हमने ड्रॉ किया है तो चांसेस फोर बाय फिफ्टी टू, किंग को निकाल के हमने बॉक्स में या कार्ड्स में वापस रख दिया, तो वापस रख दिया तो अभी हमारे पास किंग कितने हैं, फिर से 4, और टोटल कार्ड्स कितने हैं, अगेन 52।
That means second time भी हमारे पास किंग आने के चांसेस उतने ही हैं जितने पहले थे। तो इन दिस केस हम कह सकते हैं probability ऑफ बी मतलब second event is equal to probability of B by A. तो यहाँ पे दोनों इक्वल है और ऐसा कब होगा? व्हेन इवेंट्स आर इंडिपेंडेंट, जब इवेंट्स इंडिपेंडेंट होंगे। फाइन। सो अब लिखेंगे हम कुछ फॉर्मूलेज। सबसे पहला फॉर्मूला जो हमें लिखना है that is probability of A upon B, probability of A by B. तो इसका मीनिंग तो हमें पता है, probability of event A when event B has already occurred. तो जब इवेंट बी हो चुका है तो उसके बाद में इवेंट ए के अकर होने के चांसेस। तो अब ये probability हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं? तो इसका फॉर्मूला है probability of A intersection B, क्या करना है, दोनों का intersection divided by probability of B. Formula हमने कैसे बनाया, ए अपॉन बी है तो क्या करेंगे, ए इंटरसेक्शन बी। इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है, कॉमन। तो ए एंड बी में कॉमन, ये कहां जाएगा, न्यूमरेटर में। अपॉन में क्या आएगा, तो अपॉन में कौन सा इवेंट है, बी, तो उस इवेंट बी की probability. So probability of event B. Fine. Similarly हमें ऐसे बहुत सारे फॉर्मूलेज बनाने हैं, like A dash upon B, A dash upon B. अब ये कैसे आएगा, तो फिर से वही तरीका, probability of A dash intersection B upon probability of B. तो जो दोनों इवेंट्स हमें गिवन है उन दोनों का क्या करेंगे, पहले इंटरसेक्शन न्यूमरेटर में एंड जो डिनोमिनेटर में है उसकी probability. Then probability of A upon B dash, A upon B dash क्या करेंगे, probability of A intersection B dash upon P B dash.
Similarly probability of A dash upon B dash. So probability of A dash intersection B dash divided by probability of P B dash, P B dash. Next is probability of B by A, B upon A. B by A कैसे आएगा? तो अगेन A and B में इंटरसेक्शन। अब हम चाहे पहले B लिखें या A, it makes no difference. B intersection A लिखा जाए या A intersection B, बात वही है, क्योंकि हमें दोनों में कॉमन लेना है। So probability of A intersection B divided by, upon में क्या है, इवेंट A, तो इवेंट A की probability, so probability of event A. Similarly B dash upon A, B dash upon A क्या करना है इसमें, P A intersection B dash upon P A. Okay, similarly probability of B upon A dash, so probability of A dash intersection B upon probability of B, probability of B. Next thing is probability of B dash upon A dash. B dash upon A dash के लिए A dash intersection B dash upon P A dash. Okay, तो इस तरह से हमें ये सारे फॉर्मूले बनाने हैं। मगअप बिल्कुल भी नहीं करना है, रटना नहीं है, सिर्फ हमारे पास ट्रिक होनी चाहिए कि किस तरीके से फॉर्मूला बन सकता है। सो फॉर्मूला बनाना ये इंपॉर्टेंट है। तो ये फॉर्मूलेज फटाफट नोट कर लें। फिर हम आते हैं इनमें से कुछ और चीजें हमें फाइंड आउट करनी पड़ेगी।
नोटेड? अब आते हैं वन बाय वन सारे फॉर्मूलेस पे। सबसे पहले हमने लिखा P A by B equals to A intersection B. तो ए इंटरसेक्शन बी का फॉर्मूला हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो ये हमें आता है। पी बी ये भी हमें पता है, probability ऑफ इवेंट बी। अब बात आती है probability of A dash intersection B. A dash intersection B ये कहाँ से लाएँगे, ये होता क्या है और कैसे आएगा, तो ये हमें कैलकुलेट करना है। तो इसका फॉर्मूला हम लिखेंगे probability of A dash intersection B. A dash का मतलब क्या हुआ, हमें ए नहीं चाहिए, ए डैश मींस ए नहीं चाहिए, एंड इंटरसेक्शन क्या है, बी, मतलब बी तो रिक्वायर्ड है बट ए नहीं रिक्वायर्ड है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले डायग्राम बनाते हैं सिंपल सा कि like this is A and B, these are two events, event A and event B, event A and event B, और ये है दोनों में कॉमन, दैट इज इंटरसेक्शन, दोनों का इंटरसेक्शन। अब हमें क्या चाहिए, हमें ओनली बी रिक्वायर्ड है, बिकॉज ए डैश मतलब ए नहीं चाहिए, ओनली बी रिक्वायर्ड है। तो हम क्या करेंगे, इस बी के अंदर जो ए का पोर्शन है उसे लेस कर दिया जाएगा। बी में जो ए का जो पोर्शन है इसे लेस कर देते हैं। सो दिस इज बी, और इस बी में ये जो इतना पोर्शन है इसे हमें हटा देना है, रिमूव कर देना है। तो हमने माइनस कर दिया इस पोर्शन को, और इसको माइनस करने के बाद में कुछ इस तरह का डायग्राम बन जाएगा। तो this is what A dash intersection B, जिसको हम कह सकते हैं probability of only B, probability of only B, कि हमें सिर्फ बी चाहिए, ए नहीं चाहिए। So A dash intersection B also known as P only B.
एक और नेम इसे हम दे सकते हैं, that is P B minus A, कि बी में जितना भी ए का पोर्शन है उसे हटा दो, उसे रिमूव कर दो, तो आ जाएगा P B minus A, B minus A. Okay, तो यहाँ पे हमारा फॉर्मूला क्या बना, हमने बेसिकली किया क्या है, इस probability ऑफ बी में से कॉमन पोर्शन को हटा दिया है। तो probability of B minus probability of A intersection B, ये हमने कर दिया है। पी बी में से दोनों का जो इंटरसेक्शन है, कॉमन है, वो हमने लेस कर दिया, तो उससे क्या आ जाएगा, A dash intersection B. Okay, तो this is the formula. Similarly हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो भी ऐसा ही है, A dash intersection B dash, A dash intersection B dash. ये कैसे आएगा, ये भी ऐसे ही आएगा, probability of A intersection B dash. B पे डैश है, that means B नहीं चाहिए, ओनली क्या रिक्वायर्ड है, ए। इसे हम लिख सकते हैं ए माइनस बी, ए में अगर बी का पोर्शन है तो उसे हटा दिया जाए, या फिर only A, we require only A. अब डायग्राम कैसा बनेगा, अगेन ये दोनों का इंटरसेक्शन, इधर event A and event B. अब हमें करना क्या है, ये जो ए है इसमें से ये कॉमन पोर्शन हमें लेस कर देना है और इससे कुछ इस तरह का डायग्राम बन जाएगा। So this is P, this is only A, इसे हम कहेंगे ओनली ए। फाइन। तो फाइनली हमारा फॉर्मूला क्या बनेगा, हमने probability ऑफ ए में से कॉमन पोर्शन को सब्ट्रैक्ट कर दिया है, that is A intersection B, इस कॉमन पोर्शन को लेस कर दिया। फाइन।
अब इसी तरह से कुछ और फॉर्मूलेज हैं जो हमें लिखने हैं। तो चलिए नेक्स्ट फॉर्मूला हम लिखते हैं, probability of A dash intersection B dash, A dash intersection B dash. तो हमें यहाँ पर क्या करना है, ए नहीं रिक्वायर्ड है, बी भी नहीं चाहिए, दोनों ही नहीं चाहिए हमें। तो क्या करेंगे, 1 minus probability of A union B. तो जो दोनों का जो टोटल पोर्शन है ए एंड बी का, यूनियन मींस दोनों का एडिशन टोटल, तो ए एंड बी दोनों को हमने क्या कर दिया, 1 में से माइनस कर दिया, तो जो रिमेनिंग पार्ट है वो आ जाएगा हमारा required area. So probability of A intersection B dash, sorry A dash intersection B dash equals to 1 minus probability of A union B. Similarly इसका reverse A dash union B dash, तो क्या लिखेंगे, 1 minus probability of A intersection B, 1 minus probability of A intersection B. तो ये सारे फॉर्मूलेज हमें याद रखने हैं। अब इसके ऊपर बेस्ड काफी सारे क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। ओके, ये नोट कर लें अच्छे से पहले। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 81 पे। Probability of occurrence of A as well as B is denoted by.
तो अब देखिए हमें ध्यान रखना है Multiplication Rule कब लगेगा एंड Addition Rule कब लगेगा। तो कुछ कंडीशंस थी जो हमें ऑलवेज याद रखनी है। तो Addition Rule तब लगता है जब दोनों में से या जितने भी इवेंट्स हैं उनमें से कोई एक इवेंट अकर होना चाहिए। जब सभी में से सिर्फ एक इवेंट अकर होना चाहिए, that means हम यूज करेंगे Addition Rule. और जब सारे ही इवेंट्स अकर होने चाहिए, ए, ए के बाद बी, बी के बाद में सी, that means उस केस में यूज करना है Multiplication Rule. So Multiplication Rule कहां कहां पे अप्लाई होगा ये याद होना चाहिए। Like event A and B, A and B, A as well as B, both A and B, that means कुछ भी ऐसा वर्ड जो सिग्निफाई करता है कि हमारे दोनों इवेंट्स या सारे इवेंट्स होने चाहिए, तो उसे हम क्या कहेंगे, तो उस केस में Multiplication Rule लगेगा, अप्लाई होगा। Fine. So 81, probability of occurrence of A as well as B is denoted by, ये हम किससे डिनोट करते हैं, Multiplication Rule, that is P of A B, option number A. 82, if two events A and B, A intersection B is not equal to P A into PB. अब P A into PB ये फॉर्मूला कब होता है, when events are independent, और ये कह रहा है इंडिपेंडेंट नहीं है तो कैसे होंगे, dependent. So option number B. 83, if two events are independent, अगर दो इवेंट्स कैसे हैं, इंडिपेंडेंट हैं, तो कौन सा फॉर्मूला करेक्ट होगा। सो, हमें गिवन है probability of B by A is equal to P A B upon P A. Second, P A by B is equal to P A B upon P B. Third one is P B by A is equal to P B and P B by A is equal to P A. तो इंडिपेंडेंट हमने कुछ कंडीशंस लिखी थी, तो उन कंडीशंस को देख के ही सोच के आपको आंसर करना है कि like probability of B upon A and probability of B, जब ये दोनों सेम हैं that means events are independent. Option number C. 84, events A, B and C are three mutually exclusive independent with their probabilities 0.3, 0.5 and 0.7 respectively. Now what is probability of A intersection B intersection C? तो इनका इंटरसेक्शन क्या होगा? तो इंटरसेक्शन है तो क्वेश्चन ने ये क्लियर किया है इवेंट्स आर इंडिपेंडेंट, और इंडिपेंडेंट के केस में formula A intersection B intersection C equals to P A into P B into P C. Simply तीनों की probability को मल्टीप्लाई कर देना है। So 0.3 into 0.5 into 0.7. So final answer will be 0.105. 0.105. Option number B. Okay. Next, 85. If events A and B are independent, अगर ये दो इवेंट कैसे हैं, इंडिपेंडेंट है, तो हमने पढ़ा था इनके कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट्स भी कैसे होंगे, इंडिपेंडेंट होंगे। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? Option number D, complementary of A as well as complementary of B are also independent. Next is 86. If two events A and B are independent, अगर ये दोनों इंडिपेंडेंट है तो क्या होगा? तो फिर इनके कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट्स भी होंगे इंडिपेंडेंट। तो कौन सा complementary? A and complementary of B. First option में लिखा है A and B dash, second में B and A dash, third में A dash and B dash. तो कौन सा करेक्ट है? Option D, all of these, ये सभी करेक्ट है। 87. The conditional probability of an event B on the assumption that another event A has actually occurred is given by, कि दूसरा इवेंट अकर हो चुका है तो कौन सा फॉर्मूला होगा, सोच के बताएं। Probability of event B when event A has actually occurred. So P B by A का फॉर्मूला हमें बताना है, तो कौन सा फॉर्मूला करेक्ट है वो देखेंगे। So option number A, P B by A, that means दोनों का intersection, A intersection B divided by, upon में क्या आएगा, probability of A. Next again question is similar, question number 88, probability of B upon A defines the probability that event B occurs on the assumption that A has happened, A हो चुका है और उसके बाद में B के अकर होने के चांसेस, तो इसे क्या कहेंगे, true, yes, option number A.
89, if probability of A upon B is equal to P A, अगर ये दोनों इक्वल है तो इवेंट कैसे होंगे? इंडिपेंडेंट। अब ऑप्शन में क्या गिवन है? A is independent of B and B is independent of A, तो कौन सा सही है? कौन इंडिपेंडेंट होगा? दोनों ही इंडिपेंडेंट होंगे, तो A as well as B दोनों इंडिपेंडेंट है। कौन सा ऑप्शन टिक करेंगे? Option number D, both A and B. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 90 पे। Probability of A is 1 by 2, PB is 1 by 3 and PAB, AB means A intersection B, ये गिवन है 1 by 4। फाइंड करना है probability of A upon B, तो A upon B का फॉर्मूला अप्लाई करना है आपको, और फॉर्मूला क्या लिखा था हमने? A intersection B divided by probability of B, ये हमारा फॉर्मूला अप्लाई करना है। <clears throat> सो ये आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। This is your homework. अभी जो आपका क्लास वर्क है वो कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 91। अभी आपको इसे थोड़ा सा ट्राई करना है, फिर हम डिस्कस करेंगे। A and B are two events such that probability of A is 1 by 4, PB is 1 by 3 and A union B is 1 by 2. Union हमें दे रखा है और फाइंड करना है P B upon A, B upon A. अब कैसे कैलकुलेट होगा? तो सबसे पहला काम हमने लिखा फॉर्मूला। किसका फॉर्मूला लिखेंगे? B अपॉन A का। फॉर्मूला क्या होगा? A इंटरसेक्शन B, दोनों में common, divided by P A. अब पॉइंट ये आता है A इंटरसेक्शन B तो हमें गिवन नहीं है, तो इसकी वैल्यू कैसे आएगी? तो A इंटरसेक्शन B की प्लेस पे हमें कुछ और गिवन है। क्या गिवन है? A union B, A union B हमें गिवन है और इसका फॉर्मूला हमें पता है। कौन सा फॉर्मूला होगा? Probability of A plus probability of B minus P A intersection B. अगर हम इसमें वैल्यूज पुट कर दें तो क्या आ जाएगा? A इंटरसेक्शन B आ जाएगा। चलिए वैल्यू पुट करते हैं। 1 by 2 equal to P A is 1 by 4, P B is 1 by 3 minus intersection हमें कैलकुलेट करना है।
तो simply one by four plus one by three minus one by two. तो हमें क्या करना है, पहले एलसीएम लेंगे, तो फोर थ्री एंड टू का एलसीएम कितना आ जाएगा, ट्वेल्व। तो एलसीएम हमने लिया है twelve. So three plus four minus six, one by twelve. तो वन बाय ट्वेल्व किसकी वैल्यू है, ए यूनियन बी की, सॉरी ए इंटरसेक्शन बी की। अब हमें यहां पे पुट कर देना है one by twelve divided by P A. P A कितना है, one by four, one by four. अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर दें, कितना आ जाएगा, one upon three, one upon three. Option number B is correct. Okay, ये नोट कर लें। फिर हम आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्टी टू पे। Noted. Now question number ninety two is very much similar, ये बहुत सिमिलर है, सो इसे हम रख देते हैं होमवर्क। अब उसके बाद में ट्राई करेंगे कौन सा, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी थ्री। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी थ्री ये हमें अभी सॉल्व करना है। कैसे करेंगे वो देखते हैं। सबसे पहला स्टेप, सबसे फर्स्ट थिंग जो हमें कैलकुलेट करनी है वो क्या है, probability of A dash upon B. Probability of A dash upon B. अब ये क्या है, इसका फॉर्मूला जो भी हमने पढ़ा था, probability of A dash intersection B divided by P B, ये हमारा फॉर्मूला। अब बात आती है ए डैश इंटरसेक्शन बी, ये कहां से लाएंगे।
तो इसका भी फॉर्मूला अभी हमने डिस्कस किया है, that is probability of B minus probability of A intersection B. B में से कॉमन पोर्शन को सब्ट्रैक्ट कर देना है, माइनस कर देना है, divided by probability of B. अब क्या हमारे पास A इंटरसेक्शन B अवेलेबल है? नो। तो क्या अवेलेबल है? A union B. A union B की वैल्यू अवेलेबल है, तो A इंटरसेक्शन B हमें पहले फाइंड करना पड़ेगा उसी मेथड से, उसी प्रोसेस से जो अभी हमने फॉलो किया है। तो चलिए शुरू करते हैं calculation of A intersection B. तो उसके लिए फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा A union B equal to P A plus P B minus P A intersection B. P A is two by three, P B is three by five minus P A intersection B and union is five by six. So P A intersection B equals two by three plus three by five minus five by six. अब इन तीनों का एलसीएम, एलसीएम कितना आएगा? 30. So 20 plus 18 minus 25. This comes as 13 by 30. 13 upon 30. अब क्या करेंगे? अब यहां वैल्यू पुट कर देते हैं। PB is 3 by 5 minus intersection is 13 by 30 divided by PB 3 by 5. अब एलसीएम लेंगे 5 एंड 30 का, that is 30. 18 minus 13 divided by 3 by 5. अब इसे हमने सिंप्लीफाई करना है, कितना आ जाएगा इस 5 एंड किसको हम कैंसिल कर सकते हैं, 30 को, कितना बचा 6, फाइनली बचेगा 5 by 18, 5 upon 18. So this is the correct answer for part 1. Okay, इसी तरीके से आपको ट्राई करना है सेकेंड एंड थर्ड पार्ट। चलिए अभी कर लें फटाफट।
A upon B dash. So P A intersection B dash divided by P B dash. तो A intersection B dash कैसे आता है? P A minus P A intersection B divided by P B dash, मतलब B हमें नहीं चाहिए तो क्या करेंगे? Complementary 1 minus P B. P A की वैल्यू कितनी है? Two by three minus A intersection B is thirteen by thirty divided by 1 minus P B. P B probability of B ये कितना है? That is three by five. अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। Twenty minus thirteen divided by the two by five. तो फाइनल आंसर कितना जाएगा चेक करें, सेवन अपॉन, ये हमने कैंसिल कर दिया, तो seven by twelve, seven by twelve. Okay, अब सॉल्व करते हैं third part. P A dash upon B dash, क्या फॉर्मूला यूज करेंगे? Probability of A dash intersection B dash divided by probability of B dash. अब क्या करेंगे formula A dash intersection B dash का हमने लिखा था 1 minus P A union B divided by 1 minus P B. So 1 minus A union B कितना है? Five by six divided by 1 minus three by five, one by six and two by five. So final answer is five by twelve, five by twelve. तो इस तरीके से हमें ये सारे क्वेश्चंस सॉल्व करने हैं।
Noted? Next question number 94, ये होगा आपका होमवर्क और इसका हिंट मैं आपको एक बार दे देता हूँ। वैसे सिंपल है। Probability of A minus B is given. A minus B का मतलब है probability ऑफ ओनली ए, ये गिवन है। P A is given, P B is also given. What is the probability that out of two events A and B only B would occur? हमें फाइंड करना है P only B. Only B का मतलब क्या हुआ? Probability of B minus A, ये हमें कैलकुलेट करना है। अब ये हम कैलकुलेट कैसे कर पाएंगे, ये कैलकुलेट कैसे होगा? तो इसके लिए B बाय ए का फॉर्मूला हमें पता है, probability of B minus probability of A intersection B. और इस फॉर्मूले में probability ऑफ B तो हमारे पास अवेलेबल है, but A intersection B is missing. और ये मिसिंग फिगर कहाँ से आएगा? ये आएगा from the formula probability of only A. तो वहां से आपको मिसिंग फिगर कैलकुलेट करना है और इस जगह पे पुट कर देना है, आ जाएगा answer. Okay, next is 95. P A is A, P B is B and P C, P C is C. अब हमें क्या करना है? A dash intersection B dash calculate करना है। अब A dash intersection B dash ये कैसे कैलकुलेट होगा? तो उसके लिए हमारा फॉर्मूला क्या है? Probability of A dash intersection B dash 1 minus probability of A union B. And A union B का फॉर्मूला क्या है?
Probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. अब यहीं पे वैल्यू पुट कर देते हैं, A plus B minus C, so 1 minus A minus B plus C plus C, option number D. Okay, question number 96 पे अब हम आएंगे। 96 क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, डिफरेंट है, इंटरेस्टिंग भी है। A card is drawn from each of two well shuffled pack of cards. सबसे पहले इस लाइन में, इस स्टेटमेंट में क्या-क्या पॉइंट्स हम एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं वो देखेंगे। अ कार्ड इज ड्रॉन, एक कार्ड हमने निकाला है, किसमें से? From each of two well shuffled pack of playing cards, मतलब प्लेइंग कार्ड्स के दो पैकेट्स हमारे पास अवेलेबल है और दोनों में से हमने एक एक कार्ड ड्रॉ किया है। फर्स्ट पैकेट में से वन कार्ड, सेकंड पैकेट में से भी वन कार्ड, इनमें से हमने वन वन कार्ड्स ड्रॉ किए हैं। अब क्या करना है आगे? The probability that at least one of them is an ace, at least one of them, कम से कम एक जना क्या होना चाहिए, एक होना चाहिए, एस होना चाहिए, एक कार्ड एस आना चाहिए, तो उसके चांसेस क्या है? तो चलिए सबसे पहले हमारे पास ऑप्शंस क्या-क्या अवेलेबल है वो देखते हैं। There are two packets, first and second. अब पॉसिबिलिटी क्या-क्या बन सकती है, एस किस में से आएगा, फर्स्ट में से या सेकंड में से, कहीं से भी आ सकता है। अब उसमें डिफरेंट केसेस क्या बन सकते हैं। फर्स्ट पैकेट में आ गया एस, बट सेकंड में क्या आया, other than ace, any other card.
ऐसा भी हो सकता है फर्स्ट में आ जाए अदर कार्ड एंड सेकेंड में एस। थर्ड केस दोनों में एस आ सकता है एंड फोर्थ केस दोनों में अदर कार्ड भी तो आ सकता है। So these are four possible cases. तो ये फोर केसेस हमारे पास पॉसिबल है, वन, टू, थ्री एंड फोर। क्या इनके अलावा और कोई केस पॉसिबल है? नो। दो पैकेट में से इतनी सिचुएशंस ही बन सकती है, या तो एस आएगा या नहीं आएगा। तो ये फोर केसेस बन गए। That means events are exhaustive. Exhaustive का मतलब इससे ज्यादा इवेंट पॉसिबल नहीं है। और अगर एग्जॉस्टिव होता है तो इनका टोटल भी कितना होगा? वन। तो हम लिख देते हैं events are exhaustive, events exhaustive है। अब हमारे लिए इन सारे केसेस में से कौन से केसेस फेवरेबल है? तो हमें क्या रिक्वायर्ड था? एटलीस्ट वन एस, कम से कम एक एस आ जाए या उससे ज्यादा भी आए तो भी चलेगा। That means case number one, two and three, ये तीनों केसेस फेवरेबल है। Fourth one is not favourable because वहां पर एस नहीं आ रहा है। तो हम क्या करते हैं, हम इन तीनों की Probability को ऐड कर देते हैं। Probability of first case plus second case and plus third case, तीनों की Probability को ऐड कर दिया जाए। तो फर्स्ट केस में क्या है? Probability of ace and other card. तो एस के आने के चांसेस, एक पूरा पैकेट हमारे पास है, number of aces are four, so four divided by fifty two. अब साथ में क्या लिखा है? अदर कार्ड भी आना चाहिए, अदर कार्ड भी आना चाहिए, that means दोनों केसेस होने चाहिए। तो हम यूज करेंगे Multiplication Rule. अब दूसरे पैकेट में से क्या चाहिए? Other card other than ace. तो एस तो फोर है, अदर कार्ड्स कितने होंगे? Remaining cards that is forty eight, so forty eight upon fifty two और दोनों के बीच में multiply. This is probability of first event. Second की कैसे आएगी? फर्स्ट में अदर एंड सेकंड में एस, तो forty eight by fifty two multiply by four by fifty two. And third case में, थर्ड में दोनों में क्या चाहिए? एस, तो four by fifty two into four by fifty two.
दोनों में एस आ जाएगा। अब वन बाय वन क्या करेंगे, इनको सिंप्लीफाई करते हैं। One by thirteen into twelve by thirteen plus twelve by thirteen into one by thirteen plus one by thirteen into one by thirteen. तो ये हो गए सारे possible cases, twelve plus twelve plus one upon one sixty nine. So 25 divided by 169, this is the final answer. So ये हमने क्या कैलकुलेट किया, probability of getting at least one ace. तो इसे आप नोट कर लें, फिर हम डिस्कस करेंगे इसी क्वेश्चन का शॉर्टकट फॉर्मूला, शॉर्टकट तरीका। ओके, नोटेड। अब बात आती है हमारे सेकंड मेथड की। अभी हमने क्या लिखा, इवेंट्स आर एग्जॉस्टिव। एग्जॉस्टिव का मतलब है इन सब का टोटल कितना होगा, 1। That means probability of event 1 plus 2 plus 3 plus 4 is equal to 1, ये इक्वल टू 1 है। अभी हमने कैलकुलेट क्या किया, P1 plus P2 plus P3। अब हम ऐसा करते हैं 1 माइनस P4, P4 को हमने ऑपोजिट साइड में भेज दिया और दोनों के बीच में क्या लगा है, इक्वल टू साइन। तो हमने इस फर्स्ट पार्ट को कैलकुलेट कर लिया है, इसका आंसर आ गया और ये किसके इक्वल होगा, 1 माइनस पी फोर के इक्वल होगा। दैट मीन्स अगर हम 1 माइनस पी फोर करेंगे तब भी हमारा यही आंसर आने वाला है और वो आंसर जल्दी आ जाएगा, वो हमारा शॉर्ट तरीका है। सो अगर क्वेश्चन में कहीं भी लिखा है probability of at least 1, तो हमारा फॉर्मूला क्या लगेगा, 1 माइनस probability ऑफ नन।
एटलीस्ट वन तो वन माइनस नन। नन का मतलब यहाँ पे क्या है? कुछ नहीं आने के चांसेस। जैसे बात एस की हो रही है तो एस नहीं आने के चांसेस को वन में से माइनस कर देना है। एस नहीं आने के चांसेस को वन में से माइनस कर देना है तो उससे क्या आ जाएगा? एटलीस्ट वन। या हम ऐसा कहते हैं one minus fourth case. Fourth case क्या है? Other card and other card. तो दोनों जगह अदर कार्ड आने के chances 48 by 52 into 48 by 52. So 1 minus 12 by 13 into 12 by 13. So final answer फिर से वही आ गया 25 divided by 169. और एटलीस्ट वन वाले क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज़्यादा रिपीट होते हैं, तो इसलिए आपको स्पेशली बहुत ज़्यादा फोकस करना है ऐसे क्वेश्चंस पे। कहीं भी एटलीस्ट वन लिखा है तो सीधा क्या कर लेंगे, one minus probability of none. None का मतलब नहीं आने के chances. Okay, good morning class. Last class में हमने अभी तक जो डिस्कस किया है that was Multiplication Rule, और फिर उसके बाद में हमने काफ़ी सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी की है। आज हम करते हैं कुछ और क्वेश्चंस, और next question number is 97। Question number 97 पे आते हैं हम। A B and C are three mutually exclusive. Mutually exclusive का मतलब ये तीनों साथ में अकर नहीं हो सकते। एंड एग्जॉस्टिव, एग्जॉस्टिव का मतलब इन तीन इवेंट्स के अलावा और कोई इवेंट पॉसिबल नहीं है। तो इन तीनों की probability का सम कितना होगा? That will be 1, such that probability of A is equal to 2 times of probability of B is equal to 3 time of probability of C. तो ये पूरी हमें एक इक्वेशन गिवन है। और अब फाइंड क्या करना है? Find the value of PB, probability of B, ये हमें कैलकुलेट करना है। ओके, तो सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, जो हमें फाइंड आउट करना है उसे लेट कर लेते हैं x।
Let probability of B equals to x, ये हमने अज्यूम कर लिया है x। अब अगर हम पूरी सीरीज को देखें तो P A equal to 2 times of P B equal to 3 time of P C. तो सबसे पहले हम कंपेयर करेंगे, किसे कंपेयर करते हैं, A and B को। A and B को हम कंपेयर करेंगे तो इससे क्या आएगा कि probability of A, probability of A is equal to 2 times of P B को हमने लेट किया है x, so P A will become 2x। A की probability B की probability से डबल हो गई है, 2 टाइम्स ऑफ x। Similarly हम कंपेयर करते हैं B and C को, तो इस कंपैरिजन से क्या सामने आएगा, 2 times of x is equal to 3 times of P C, 3 times of P C. So P C equals to 2 by 3x, 2 by 3x। अब, अब क्योंकि क्वेश्चन में गिवन है इवेंट्स आर एग्जॉस्टिव, तो इन तीनों की probability का sum P A plus P B plus P C, ये सम कितना होगा, this will be equal to 1। ये सम होगा इक्वल टू 1। अब हम क्या करते हैं, इनमें वैल्यूज पुट कर देते हैं। P A is 2x, P B is x and P C is 2 by 3x। इन सबका टोटल है 1। अब इसको आगे थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। 11x upon 3 equals to 1, so x equal to 3 by 11। और हमने PB को ही माना था x, so 3 by 11 is the value of PB। But क्या 3 by 11 ऑप्शन में गिवन है हमें? अगर हम ऑप्शन देखें तो 3 by 11 तो नहीं है, तो फिर हम किसे सेलेक्ट करेंगे? तो ऐसे केस में अगर आप ऑप्शन को थोड़ा ध्यान से देखेंगे, आपको एक ऑप्शन मिलेगा 6 by 22, which is nothing but double of 3 by 11, कि यहाँ पर दोनों जगह पे numerator as well as denominator में 2 से मल्टीप्लाई कर रखा है। अगर आप इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो इससे वही आएगा 3 by 11। So option number B बिल्कुल सही है। तो कई बार इस तरह से ऑप्शन आ सकते हैं, आपको अपने माइंड को थोड़ा फास्ट यूज करना है कि कौन सा ऑप्शन अप्रोप्रिएट है। ओके, चलिए इसे नोट करें, फिर आगे बढ़ते हैं।
Noted. Next question number is 98. It is given that a family of two children has a girl. एक फैमिली जिसमें कितने बच्चे हैं, there are two childrens and उसमें क्या है, एक गर्ल है। What is the probability that other child is also a girl? तो अदर चाइल्ड के भी गर्ल होने के चांसेस क्या होंगे? सोच के बताएं आंसर। ये आपके सामने क्वेश्चन अवेलेबल है। A family have two children and out of two one is definitely a girl. Other child के गर्ल होने के चांसेस क्या होंगे? इस क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा मिस्टेक्स होती है, तो आपको आंसर सोच समझ के करना है। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट इसका आंसर करते हैं कितना, वन बाय टू। That means जो क्वेश्चन का उनका इंटरप्रिटेशन है वो गलत हो जाता है। गलत कैसे? स्टूडेंट यहाँ पे क्या सोच लेते हैं कि एक चाइल्ड एग्जिस्टिंग है, दूसरा बॉर्न होने वाला है। ये सिचुएशन नहीं है, लेकिन काफी स्टूडेंट ऐसा सोच लेते हैं कि क्वेश्चन में ऐसा पूछा है कि ऐसा चाइल्ड जो बॉर्न होने वाला है तो या तो मेल होगा या फिर फीमेल, तो चांसेस वन बाय टू हो गए। ये थिंकिंग बिल्कुल गलत है। क्वेश्चन ने ऐसा बिल्कुल भी नहीं पूछा है। क्वेश्चन ने ये बता रखा है कि there are already two children, पहले से ही दो चिल्ड्रन हैं और इन दोनों में से एक के बारे में तो हमें पता है, one is a girl, other child अब वो गर्ल है कि बॉय ये हमें नहीं पता। तो उस चीज को हमें क्लैरिफाई करना है कि अदर चाइल्ड भी गर्ल हो, अदर चाइल्ड भी गर्ल हो यानी कि दोनों गर्ल्स होने के चांसेस क्या होंगे ये हमें बताना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले डिफरेंट केसेस फॉर्म करते हैं कि what are the all possible cases. So first case is girl and girl, girl and boy, boy and girl, boy and boy. तो ये फोर केसेस है, बट इसमें से जो लास्ट केस है ये पॉसिबल नहीं है। पॉसिबल क्यों नहीं है? बिकॉज क्वेश्चन ने ऑलरेडी मेंशन कर रखा है one is a girl, that means दोनों बॉयज वाला केस हम कंसिडर नहीं कर सकते हैं। So total number of events, total number of outcomes are 3। अब इसमें से हमारे लिए फेवरेबल कौन सा होगा? हमें, हमारे लिए सिर्फ और सिर्फ वही केस फेवरेबल होगा जिसमें दोनों गर्ल्स होंगी। That means first case is favourable. So what is the required probability? 1 divided by 3. One case is favorable out of 3. So 1 by 3 is the required probability. Okay. Next is 99. For 3 events A, B and C, the probability that only A occur is. Only A के अकर होने के चांसेस हमें बताने हैं। तो ओनली ए अकर होना चाहिए, तो बी नहीं होगा तो B dash, and C occur नहीं होना चाहिए तो C dash. So A intersection B dash intersection C dash. जिसके ऊपर डैश है उसका मतलब वो इवेंट अकर नहीं होगा, और जिस पे डैश नहीं है वही इवेंट अकर होगा। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन दिख रहा है? Correct is D, option number D. अब यहां से शुरू होता है हमारा क्वेश्चन का next pattern, that is using combination. अब वर्ड कॉम्बिनेशन एंड परम्यूटेशन ये आपने पढ़ा होगा MATHEMATICS के पार्ट में, और क्योंकि इनके फॉर्मूलेज वहाँ डिटेल में डिस्कस हो चुके हैं, काफ़ी क्वेश्चन भी आपने वहाँ प्रैक्टिस किए हैं, तो इसलिए हम इसका बेसिक फॉर्मूला और वो डिस्कस नहीं कर रहे हैं। सीधा हम आएंगे probability के कॉन्सेप्ट पे। तो यहाँ पे आपको कॉम्बिनेशन को यूज करते हुए probability कैलकुलेट करनी है। कैसे करना है? Starting with the basic question. तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कॉम्बिनेशन का यूज कहाँ पर होता है, कॉम्बिनेशन कब हमें काम में लेना है और कब यूज नहीं करना है। इसी में सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है, तो हमें इसे डिसाइड करना आना चाहिए। तो combination is use for selection, ये आपने पढ़ा होगा मैथ्स में कि जहां भी हमें कुछ चीजें सेलेक्ट करनी है हम यूज करेंगे combination. Like there is a group of student and there are 10 student, उसमें से हमें 2 स्टूडेंट सेलेक्ट करने हैं। कौन से सेलेक्ट करेंगे? तो देर आर वेरियस वेज, बहुत सारे तरीके हैं जिनमें हम स्टूडेंट को सेलेक्ट कर सकते हैं। सो नंबर ऑफ वेज कितने होंगे तो वो हम बता सकते हैं, देर आर 10 सी 2 वेज। तो इतने तरीके से हम उसे सेलेक्ट कर सकते हैं।
Similarly there are 5 balls, 5 में से 1 हमें सेलेक्ट करनी है तो five c one, two select करना है तो फाइव सी टू। ओके, तो नॉर्मली कॉम्बिनेशन कहाँ पर काम में लिया जाता है? When selections are more than 1, जहाँ पे एक से ज्यादा सिलेक्शन होगा वहाँ पे हमें कॉम्बिनेशन को यूज करना है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 100 को discuss. A bag contains 3 red and 2 green balls. So पहले हमने लिखा रेड, रेड बॉल्स कितनी है? 3 and green balls, green balls are 2. What is the probability that 2 balls drawn are all red? अब जो हमने बॉल्स ड्रॉ की है वो रेड कलर की हो, क्या probability है? So probability of getting 2 red balls. अब देखें रेड हमारे पास कितनी है, देर आर 3 रेड बॉल्स और 3 में से हमें कितना सेलेक्ट करना है, 2। So number of favourable events three c two. इतने तरीके से हम सिलेक्शन कर सकते हैं। 3 रेड बॉल, 3 में से 2 को सेलेक्ट करना है, divided by total number of events. Total balls कितनी है, टोटल बॉल्स आर 5। 5 में से कितना सिलेक्शन करना है, 2 बॉल्स का, तो कैसे करेंगे, five c two, five c two. Okay, अब थ्री सी टू को सॉल्व करते हैं। Three c two can also be written as three c one और सॉल्व करने पे कितना आता है, 3। फाइव सी टू सॉल्व कैसे करते हैं, five into four upon two into one. So final answer is three by ten, three by ten. So this is the probability of getting red ball. Similarly, second part, probability of green ball. दोनों बॉल ग्रीन कलर की हो तो क्या चांसेस होंगे? सो ग्रीन बॉल्स हमारे पास कितनी है, 2, एंड 2 में से कितना सेलेक्ट करना है, 2, divided by total number of balls are 5 and 5 में से सिलेक्शन करना है कितना, 2 का। So two c two is 1 and five c two is 10. So 1 upon 10 is the required probability. Okay.
And now the third case, probability of getting one red and one green ball. One red, red balls कितनी है हमारे पास? थ्री, और थ्री में से कितना सेलेक्ट करना है? वन। ग्रीन बॉल्स कितनी है? टू, टू में से भी सेलेक्ट करना है कितना? One. Upon total number of balls are five, और फाइव में से सेलेक्ट करना है कितना? टू। अब सबसे इंपॉर्टेंट ये आता है न्यूमरेटर में जो हमने दोनों फिगर्स लिखे हैं उसके बीच में प्लस या मल्टीप्लाई क्या करना चाहिए, दोनों के बीच में हम कौन सा साइन यूज करेंगे, प्लस या फिर मल्टीप्लाई। तो Multiplication Rule में हमने डिस्कस किया है जब दोनों इवेंट्स अकर होने चाहिए, जब दोनों इवेंट्स अकर होने चाहिए तो उस केस में क्या करेंगे, Multiplication Rule. तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा, सिक्स अपॉन टेन, और we can say three by five. So this is the required probability. इस तरीके से कैलकुलेशन होती है। सो ये था हमारा basic question for probability using combination. तो कॉम्बिनेशन में आपको वही करना है जैसा आपने MATHEMATICS में पढ़ा है, सिलेक्शन। तो जितनी बॉल्स है उसमें से आपको सेलेक्ट करनी है। फाइव में से टू ड्रॉ करनी है तो फाइव सी टू, वन करनी है तो फाइव सी वन। ओके, चलिए next question one zero one is similar, so it is your homework. Next is one zero two. A committee of three people is to be appointed from three officers of production department, two officers of purchase department and one officer of sales department. तो सबसे पहला क्वेश्चन जो हमें दिख रहा है कि हमें क्या करना है, कमेटी फॉर्म करनी है। किसकी? थ्री पीपल की, थ्री पर्सन्स की। सिलेक्शन किसमें से करना है? Three officers of production department, two of purchase department and one of sales department. तो in total there are six persons. Find the probability of forming the committee. तो कमेटी बना लेनी है। That there must be one from each category. Her category से एक जना होना चाहिए, वन फ्रॉम ईच कैटेगरी। अब क्या करेंगे? So required probability equals to, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में देर आर थ्री पर्सन्स, थ्री में से वन को सेलेक्ट करना है। कैसे करेंगे? Three C one. Second department था purchase department, and purchase department में देर आर टू ऑफिसर्स, टू में से वन सेलेक्ट करना है। कैसे किया जाएगा? Two C one. And last में one officer of sales department, तो वन ऑन वन, वन में से वन को सेलेक्ट करना है। अब क्या करेंगे, तीनों को multiply and then divided by total number of events. Total हमारे पास कितने पीपल हैं? सिक्स, और सिक्स में से कितने सेलेक्ट करने हैं? थ्री, तो सिक्स सी थ्री। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं। Three into two is six divided by six into five into four upon three into two into one. अब कुछ चीजें कैंसिल आउट हो जाएगी, ये कैंसिल आउट हो गया, पीछे क्या बच गया है? सिक्स बाय ट्वेंटी, और we can say three by ten. Option number C, this is the correct answer. Okay, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट आपको पहले ट्राई करना है, थोड़ा सा कंफ्यूजिव आपको लग सकता है, तो जब भी कोई क्वेश्चन कंफ्यूजिव लगे तो उसे दो बार तीन बार अच्छे से पढ़ लें कि क्वेश्चन क्या इंफॉर्मेशन देना चाह रहा है और हमें क्या फाइंड आउट करने के लिए बोला जा रहा है। तो दोनों चीजें आपको देख लेनी है। So what is the chance of getting at least one defective item? Word क्या आ रहा है वो ध्यान से देखें, एटलीस्ट वन डिफेक्टिव आइटम, इसकी Probability हमें निकालनी है। If three items are drawn randomly, selection कितना है? थ्री आइटम्स का है। कितने में से? From a lot containing six item, तो इन टोटल आइटम कितने हमारे पास? सिक्स है। ऑफ विच टू आर डिफेक्टिव, और उन सिक्स में से टू क्या है? डिफेक्टिव है। तो हमारे पास कितने तरह के आइटम्स हो गए? Non defective and defective. Total number of items are six. तो डिफेक्टिव क्वेश्चन ने कहा है टू है, तो नॉन डिफेक्टिव कितना हुआ? फोर। तो इतने आइटम्स हमारे पास अवेलेबल है। अब हमें सेलेक्ट क्या करना है? एटलीस्ट वन डिफेक्ट। तो जहां भी एटलीस्ट वन डिफेक्ट आता है, हमने डिस्कस किया था, क्या डिस्कस किया था?
एटलीस्ट वन आते ही हम करेंगे one minus probability of none. None का मतलब क्या होगा? नन मीन्स यहाँ पे no defect. One minus probability of no defect. So one minus no defect, इसका मतलब सिलेक्शन कहाँ से होगा? नॉन डिफेक्टिव में से। तो नॉन डिफेक्टिव आइटम्स कितने हैं? फोर। अब हमें सिलेक्शन करना कितना है? Three items are drawn, so four C three, three item हमें सेलेक्ट करने हैं, divided by, divided by total items कितने हैं? सिक्स, और सिक्स में से सेलेक्ट करना है कितना? थ्री। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं, one minus four by twenty, sixteen by twenty, और we can say four by five और zero point eight, option number C. तो ऐसे क्वेश्चन में आपको ऑलवेज यही ट्रिक यूज करनी है, कहीं भी अगर लिखा आता है एटलीस्ट वन तो सीधा करेंगे one minus probability of none, one minus probability of none. Next question पे आते हैं one zero four. If two letters are taken at random from the word home. अब एक वर्ड है हमारे पास, कौन सा वर्ड है? Home. What is the probability that none of the letters would be vowel? तो हमें टू लेटर्स इस वर्ड में से सेलेक्ट करने हैं and none of the letters would be vowel. Vowel नहीं होना चाहिए। अब सबसे पहले आपको ये बात पता होनी चाहिए वॉवेल्स कौन से होते हैं। Vowels A, E, I, O and U, these are vowels. So five letters are vowels and remaining twenty-one letters are known as consonants. Remaining letters को हम कहते हैं कॉन्सोनेंट्स। तो कॉन्सोनेंट्स कितने होते हैं? ट्वेंटी वन। अब हमें ये देखना है जो वर्ड होम है इसमें वॉवेल नहीं आना चाहिए। तो वॉवेल कौन सा है? H, O M E, इसमें वॉवेल कौन सा है? ओ एंड ई, तो ये नहीं आना चाहिए। तो क्या आना चाहिए? एच और एम आना चाहिए। So favourable cases are 2, तो 2 में से हमने 2 को सेलेक्ट किया, divided by total number of observation हमारे पास 4, और 4 में से कितना सेलेक्ट करना है? 2। सो कितना आ जाएगा? 1 divided by 6। This is the required probability. तो क्वेश्चन ने क्लियरली मेंशन किया था वॉवेल नहीं चाहिए, तो हमने वॉवेल को हटा दिया। सो रिमेनिंग वर 2 लेटर्स और 2 में से 2 का सिलेक्शन करना है। So two C two divided by total number of cases, तो 4 लेटर्स में से 2 सेलेक्ट करने हैं, so four C two. Done. Next is 105. A and B played 12 games of chess. A won 6 games. A ने 6 गेम जीते हैं। B 4 games and 2 games end in a tie. Now they agree to play 3 more games. अब 3 गेम्स और खेले जा रहे हैं। So what is the probability that A and B wins alternatively? A और B के ऑल्टरनेटिवली यानी कि बारी-बारी से जीतने के चांसेस क्या है ये हमें बता देना है। तो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, हम फाइंड करके रख देते हैं probability. Probability of winning game by A, A के जीतने के चांसेस कितने हैं, तो A one six out of twelve, so one by two, ये हो गया chances of winning game by A. Similarly chances of winning by B, तो four upon twelve, one by three, one by three. <clears throat> अब नेक्स्ट आइटम हमें क्या करना है, A and B wins alternatively. So first game कौन विन करेगा, ए या बी, कोई भी कर सकता है। अगर फर्स्ट गेम ए ने वन किया तो second game B, because they must win alternatively, and third game वापस कौन विन करेगा, ए।
क्या और कोई केस पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है। फर्स्ट गेम बी ने वन किया, second A and third by B. So these are the two possible cases. ये दो पॉसिबिलिटी हो सकती है। <clears throat> अब इन दोनों में से कौन सा केस अकर होगा? क्या दोनों होंगे या दोनों में से कोई एक? तो जब हमें इतना पता लगता है कि दोनों इवेंट्स में से सिर्फ कोई एक ही इवेंट अकर होगा, that means addition rule apply करेंगे, और जब दोनों इवेंट्स होने चाहिए तो Multiplication Rule. तो यहाँ पे सिंपली दोनों के बीच में प्लस हो जाएगा addition. Now A one, A one is one by two, first game A ने जीता है, सेकेंड बी ने, तो बी के चांसेस वन बाय थ्री, और थर्ड ए ने विन किया है तो वन अपॉन टू। अब क्या करेंगे, तीनों को multiply. Similarly plus first game is one by B, one by three, second by A and third by B. कितना आ जाएगा वो देखें, तो one upon twelve plus one upon eighteen, LCM लिया हमने तो five by thirty six, five upon thirty six, this is the correct answer. ये है इस क्वेश्चन का first part. Now part number second. Second part is very easy. Second part में क्या करना है देखते हैं। <clears throat> Probability that A wins all the games, सारे गेम एक को जीतने हैं, A one, A two and A three, सारे गेम ए अगर जीतेगा तो चांसेस क्या होंगे, one by two into one by two into one by two, so one upon eight. This will be the required probability. <clears throat> And now the third part, A loses all the games. यहां सोच के बताएं क्या आंसर होगा। यहां बहुत सारे मिस्टेक्स होती है, आपको मिस्टेक नहीं करनी है। A loses all the games, क्या करेंगे? <clears throat> काफी स्टूडेंट आंसर करते हैं one minus one upon eight, that is seven by eight, but seven by eight is the wrong answer. Correct answer क्या होगा? तो क्वेश्चन में लिखा है A loses all the game. A कब लूज करेगा? जब बी विन करेगा। दैट मींस ए लूजेस, इसका मतलब ही ये होता है B win all the games. तो सारे गेम बी विन करेगा, B one, B two and B three.
अब क्या करेंगे, तीनों को multiply, one by three into one by three into one by three, that is one upon twenty seven. This is the required probability. ये है हमारा correct answer. Okay, good morning class. So probability chapter में अभी तक हमने क्वेश्चंस किए थे up to 105। Next question is 106। चलिए 106 देखते हैं क्या लिखा है। If for two events A and B, दो इवेंट्स है A and B, and probability of A union B is equal to 1। दोनों का जो यूनियन है वो कितना है, 1, और 1 का मतलब क्या हुआ, इवेंट्स आर एग्जॉस्टिव, कि उनसे ज्यादा इवेंट्स पॉसिबल नहीं है। तो इन दो के अलावा और कोई इवेंट पॉसिबल नहीं है। अब चार ऑप्शन हैं। फर्स्ट इज म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। तो क्या हमें क्वेश्चन में ऐसा कुछ भी हिंट गिवन है जिससे हम पता लगा सकें कि दोनों इवेंट साथ में होंगे या नहीं होंगे? तो ऐसा कुछ भी गिवन नहीं है, तो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव को टिक नहीं किया जा सकता। सेकेंड इज इक्वली लाइकली, क्या दोनों की probability सेम होगी? मे और मे नॉट, तो ये भी जरूरी नहीं है। थर्ड एग्जॉस्टिव, एग्जॉस्टिव मतलब इनके अलावा और कोई इवेंट पॉसिबल नहीं है। So C is absolutely correct because इनका यूनियन 1 है। And fourth one dependent events, तो ये भी नहीं कहा जा सकता, तो करेक्ट आंसर हुआ सी। 107, A player has 7 cards in hand, of which 5 are red. 7 cards है, उसमें से 5 कौन से रेड कलर के हैं। And of these 5, 2 are kings, और इन 5 में से 2 क्या है, किंग्स। <clears throat> तो चलिए इसके लिए एक डायग्राम बनाते हैं। टोटल 7 कार्ड्स, 7 में से रेड, रेड कार्ड्स कितने हैं, 5, एंड रिमेनिंग कौन से हो जाएँगे, black. Black cards will be 2, and of these 5 2 are kings. तो इस 5 में से किंग्स, किंग्स कितने हैं, 2, and other than kings that will be 3।
अब करना क्या है, a card is drawn at random. Randomly एक कार्ड हमने ड्रॉ किया है, the probability that it is a king, तो उस कार्ड के किंग होने के चांसेस क्या है ये हमें बताना है। It being known that it is red, और ये हमें पता है वो कार्ड कौन सा है, रेड कलर का है। तो इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे कि अगर हमें रेड कार्ड सेलेक्ट करना है तो रेड कार्ड के चांसेस तो क्या होंगे, five by seven, five by seven, and उसके अलावा हमें किंग सेलेक्ट करना है रेड में से, तो उसके चांसेस क्या होंगे, two by five, two by five. तो इसको हम करना चाहें तो डायरेक्टली भी कर सकते हैं, अदरवाइज बेस थ्योरम भी यूज की जा सकती है। डायरेक्टली कैसे करना है कि लाइक फाइव कार्ड्स है रेड कलर के एंड उसमें से टू किंग्स हैं, so probability of getting two kings is simply two by five. और अगर बेस थ्योरम के अकॉर्डिंग करना है तो क्या करेंगे, डिनोमिनेटर में पहले हमें रेड सेलेक्ट करना है तो five are red out of seven. अब हमें किंग सेलेक्ट करना है, सो किंग टू है टोटल सेवन में से, तो सेवन एंड सेवन गॉट कैंसिल और पीछे बच जाएगा two by five, two upon five. तो this is the correct answer. अब आते हैं नेक्स्ट वन जीरो एट पे। Mister Roy is selected for three separate post. तीन पोस्ट पे मिस्टर रॉय का सिलेक्शन हुआ। For the first post there are three candidate, तीन जने हैं। For second there are five candidates and for third there are ten candidates. What is the probability that Mister Roy would be selected? तो सबसे पहले जो हमें क्वेश्चन में गिवन है तो उसमें हम देखते हैं कि what is the probability of selection at first post. First post पे मिस्टर रॉय के सेलेक्ट होने के चांसेस कितने हैं? <clears throat> तो फर्स्ट पोस्ट पे देर आर थ्री कैंडिडेट्स, उसमें से एक कौन है, मिस्टर रॉय। तो रॉय के चांसेस हो गए one divided by three, one upon three. Second post, second post पे है फाइव कैंडिडेट्स, तो रॉय के चांसेस हो गए one by five. And third post पे देर आर टेन कैंडिडेट्स, तो उसमें वन अपॉन टेन। तो इतने इतने हमारे चांसेस हो गए सेलेक्ट होने के। ये सब है सिलेक्शन। और अगर हम निकालें फॉर नॉट गेटिंग सेलेक्टेड, सेलेक्ट नहीं होने के चांसेस अगर निकालने हैं तो वो कैसे फाइंड आउट होगा? तो इसे सिंपली वन में से माइनस कर देंगे। Probability of not getting selected at first place, तो two by three, probability of not getting selected at second place four by five, and probability of not getting selected at third place is nine by ten. तो ये सारा हो गया probability of not getting selected. अब, अब हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट केसेस फॉर्म होंगे <clears throat> और हमें ये देखना है कि मिस्टर रॉय का सिलेक्शन कहाँ पे हो सकता है, फर्स्ट प्लेस, सेकंड प्लेस या थर्ड प्लेस। ऑप्शन हमारे पास बहुत सारे हैं। This is the first place, second place and third place. <clears throat> अब इसमें मिस्टर रॉय का सिलेक्शन कहाँ पे होगा ये हमें देखना है। सबसे पहले फर्स्ट प्लेस पे हो सकता है एंड सेकेंड एंड थर्ड में नहीं होगा, या हम ऐसा कह रहे हैं सेकेंड प्लेस पे होगा तो फर्स्ट एंड थर्ड में नहीं होगा, या अगर थर्ड में हो गया तो फर्स्ट एंड सेकेंड में नहीं होगा। क्या और कोई केस पॉसिबल हो सकता है? बिल्कुल पॉसिबल है। क्या पॉसिबिलिटी बन सकती है कि दो जगह रॉय का सिलेक्शन हो जाए, फर्स्ट एंड सेकेंड, या सेकेंड एंड थर्ड और फर्स्ट एंड थर्ड, इस तरह से भी तो सिलेक्शन हो सकता है। और कोई तीनों में सिलेक्शन हो जाए एंड किसी में भी सिलेक्शन नहीं हो। तो इतने सारे पॉसिबल केसेस है हमारे पास। तो कितने हो गए इसे काउंट कर लेते हैं। First, second, third, fourth, fifth, sixth, seven and eight. So these are eight possible cases. Eight cases हो गए हमारे पास। ओके, अब इस एट केसेस में से हमको ये देखना है कि कौन-कौन से हमारे लिए फेवरेबल हैं, कि इनमें से मिस्टर रॉय का सिलेक्शन कहां पर हो रहा है। सो अगर हम देखें फर्स्ट केस में रॉय इज गेटिंग सेलेक्टेड, सेकेंड में भी सिलेक्शन हो गया, third, fourth, fifth, sixth, seventh, one से लेके सेवन तक इन सारे केसेस में मिस्टर रॉय का सिलेक्शन हो रहा है। अब इसको सॉल्व करने के हमारे पास दो तरीके हैं। फर्स्ट मेथड तो क्या है कि जितने भी हमारे फेवरेबल केसेस बन रहे हैं उन सब की Probability को निकाल करके ऐड कर दिया जाए। वन से लेके सेवन तक सारे केसेस की पहले Probability निकालेंगे और फिर उसे ऐड कर देंगे। ये हमारा पहला तरीका, जो कि बिल्कुल भी यूजफुल नहीं है, टाइम ज़्यादा वेस्ट होगा एंड कैलकुलेशन भी ज़्यादा हमारी हो, हो जाएगी। तो ऐसे केस में दूसरा तरीका क्या है, ये हमें पता है इवेंट्स आर एग्जॉस्टिव, इनके अलावा और कोई इवेंट पॉसिबल नहीं है। तो हम इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं, probability of case one to case eight, इन सब का सम कितना है वन। हमें चाहिए वन से लेके सेवन तक, तो एट को हमने ऑपोजिट में भेज दिया। या तो हम रखें वन से सेवन तक की Probability या फिर वन माइनस एट की Probability, दोनों से आंसर सेम आएगा। तो जो सेकंड पार्ट है ये हमारे लिए बेटर है। तो क्या करेंगे, one minus probability of this eighth case. अब एट्थ केस क्या है कि रॉय का तीनों में से कहीं भी सिलेक्शन ना हो। अगर कहीं भी सिलेक्शन नहीं होगा तो उसके चांसेस क्या होंगे, फर्स्ट प्लेस पे नहीं होने के चांसेस टू बाय थ्री हमने निकाल रखे हैं, सेकंड प्लेस के लिए four by five and third place के लिए नाइन बाय टेन। अब इन तीनों के बीच में क्या करेंगे, प्लस या मल्टीप्लाई। तो जब हमें ये पता है कि सारे इवेंट्स अकर होने चाहिए, फर्स्ट भी होगा, सेकंड भी होगा, थर्ड भी होगा, तो यूज होगा Multiplication Rule. और तीनों में से कोई एक इवेंट होना चाहिए तो फिर होगा Addition rule. तो यहां पर क्या है, तीनों प्लेसेस पे सिलेक्शन नहीं होना चाहिए, तो Multiplication Rule. तो वन माइनस और फिर इन सबको मल्टीप्लाई कर देंगे। अब आगे सॉल्व कर लें, आ जाएगा आंसर। सो वन माइनस, कुछ चीजें कैंसिल आउट हो रही है, so one minus twelve upon twenty five, final answer is thirteen divided by twenty five.
Thirteen upon twenty five. तो सीधा सा इसको कैसे करना था, 1 माइनस probability ऑफ नन। नन का मतलब यहाँ पे क्या है, रॉय का सिलेक्शन तीनों प्लेसेस पे नहीं हो, इस probability को हमने 1 में से माइनस कर दिया तो क्या आ जाएगा, probability of getting selected. Okay, चलिए इसे अच्छे से नोट कर लें, फिर आएंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे 109। Next is 109. The independent probabilities that three section of costing department will encounter a computer error are 0.2, 0.3 and 0.1 per week. So ये तीनों हमें क्या गिवन है, probability of getting error in the department. What is the probability that there would be at least one computer error per week? At least one computer error. जैसे ही आपके पास at least one का क्वेश्चन आता है तो पहला पॉइंट हमारे माइंड में क्या आना चाहिए, 1 minus probability of none. 1 minus probability of none. None का मतलब यहां पे क्या है, तो हमें क्वेश्चन में गिवन है एरर होने के चांसेस, हमने लिखा है नन, दैट मींस एरर नहीं होने के चांसेस। तो देखें फर्स्ट डिपार्टमेंट में एरर होने के चांसेस क्या है, 0.2, तो नहीं होने के 1 में से माइनस कर दें तो 0.8। सेकेंड डिपार्टमेंट में 0.3 एरर है तो नहीं होने के 0.7 एंड थर्ड में नहीं होने के 0.9। अब क्या करेंगे, तीनों को मल्टीप्लाई, तीनों को हमने कर दिया मल्टीप्लाई। सो 1 माइनस 7 इंटू 8 इंटू 9, इन सबको मल्टीप्लाई कर दें और फिर देखें कितना आता है। सो 0.8 इंटू 0.9 इंटू 0.7, 0.504, 0.496 और राउंड ऑफ किया तो 0.5। Okay, so option number B is the correct answer.
Fine. Next is 110. There are three persons A, A, B and C having different ages. तीन लोग हैं और सबकी एज अलग है। The probability that A survive another 5 years, A के नेक्स्ट 5 इयर्स तक जिंदा रहने के चांसेस, सर्वाइवल के चांसेस कितने हैं? 0.8। Then B survive for another 5 years is 0.6, B के लिए 0.6 and for C it is 0.5। ये तीनों के सर्वाइवल के chances. The probability that A and B survive for another 5 years is 0.46। इस बार ए और बी का साथ में दे रखा है 0.46, बी एंड सी का साथ में है 0.32 एंड ए एंड सी का साथ में है 0.48 और लास्ट में तीनों पर्सन्स का साथ में 0.26। Find the probability that at least one of them survive another 5 years. At least one of them survive. अब at least one फिर से आ गया है, तो at least one में एक तो हमारे माइंड में क्लिक होता है 1 माइनस नन, लेकिन यहाँ पे क्योंकि इतनी सारी चीजें दे रखी है तो एटलीस्ट वन और कहाँ पे यूज आता है, तो हमने इसे पढ़ा है Addition rule में। Addition rule, और उसमें एक फॉर्मूला हमने लिखा था in case of three events, in case of three events A union B union C equals to formula P A plus P B plus P C minus P A intersection B minus P B intersection C minus P A intersection C and then last में वापस ऐड कर देते हैं A intersection B intersection C. <clears throat> So this is the formula और ये सारी वैल्यूज हमें क्वेश्चन में दे रखी है। अब इसे पुट करते हैं 0.8 plus 0.6 plus 0.5 minus 0.46 minus 0.32 minus 0.48 and last में प्लस 0.26। अब इससे आ जाएगी हमारी रिक्वायर्ड Probability. तो कैलकुलेट करते हैं 0.8 प्लस 0.6, फटाफट से कर लें कैलकुलेशन।
डन। कितना आ गया? 0.9। Option number B, this is the correct answer. Okay, next is 111. What is the probability of having at least one six from three throws of a perfect dice? हमने 3 डाइस को थ्रो किया है या एक ही डाइस को 3 टाइम थ्रो किया है, then what is the probability of getting at least one six? तो फिर से आ गया है एटलीस्ट 1। तो क्या करेंगे? 1 minus probability of none. So 1 minus none का मतलब यहाँ पे क्या है? 6 नहीं आने के चांसेस। तो 6 आने के चांसेस कितने होते हैं डाइस पे? 1/6। नहीं आने की 5/6। तो फर्स्ट पे नहीं आएगा 5/6, सेकंड पे भी 5/6 एंड थर्ड पे भी कितना है? 5/6। तो final answer 1 minus 5/6 cube. Okay, so this is the correct answer. Next is 112. ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, डिफरेंट है, इसको समझते हैं क्या लिखा है। Find the probability that a 4 digit number comprising the digits 2, 5, 6 and 7 would be divisible by 4. तो ये क्या है? 4 डिजिट्स है और ये 4 डिजिट किससे डिविजिबल हो? 4 से डिविजिबल हो, तो उसकी probability हमें निकालनी है। तो सबसे पहले परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन चैप्टर में हमने पढ़ा होगा कि अगर 4 हमारे पास नंबर्स है तो उससे कितने 4 डिजिट के नंबर बनाए जा सकते हैं।
So we can have total number of cases. कितने केसेस हैं? Factorial 4। So total events और total cases will be factorial 4, that is 24। तो 24 केसेस अवेलेबल हैं। अब इसमें से कुछ केस ऐसे होंगे जो 4 से डिविजिबल है। तो कौन-कौन से ऐसे केसेस हैं जो 4 से डिविजिबल है, वही probability हमें कैलकुलेट करनी है। तो देखें, सबसे पहले 4 डिजिट। तो हमें कैसे पता लगेगा कि कोई भी नंबर 4 से डिविजिबल है या नहीं है? उसके लिए कुछ प्रॉपर्टी होती है जो क्लास सिक्स सेवन्थ में आप लोगों ने पढ़ी होगी। अगर याद है तो सोच के बताएं, ऐसा कौन सा नंबर होगा जो 4 से डिविजिबल होगा? कैसे पता लगाएंगे? क्या नंबर इवन होना चाहिए? क्या सारे इवन नंबर 4 से डिविजिबल है? नो, लाइक 6, देन 10, 14, ये सारे नंबर इवन है लेकिन 4 से डिविजिबल नहीं है। तो तरीका क्या है? अगर लास्ट 2 नंबर 4 से डिविजिबल है तो पूरा नंबर क्या होगा? 4 से डिविजिबल होगा। If last two numbers are divisible, then the whole number will be divisible by 4. तो हमारे पास चार लेटर्स क्या है? 2, 5, 6 एंड 7। अब लास्ट 2 डिजिट हम क्या रखें? अगर 25 रखें तो 25 is not divisible by 4। 52, 52 is divisible, 52 is divisible. तो अब क्या बचा? दूसरे लेटर्स बचे 6 एंड 7। इनको इंटरचेंज भी हम कर सकते हैं, 7 एंड 6, लास्ट में 5 2। ठीक है, चलो 52 हो गया। और कोई केस पॉसिबल है? 52 के बाद 56, 56 is also divisible by 4, ये भी 4 से डिविजिबल है। तो लास्ट 2 डिजिट आ गए 56। अब आगे क्या आ जाएगा? 2 एंड 7 एंड 7 एंड 2। अब और कोई केस? 65 is not divisible, then 67, 76, 76 is divisible. Remaining numbers are 2 and 5, 5 and 2. अब लास्ट में और कोई नंबर ऐसा है? 72 इज आल्सो डिविजिबल, 72, पीछे नंबर बच गया है 6 एंड 5, 5 एंड 6।
So these are all possible cases. कितने केसेस बन गए? 8 cases out of 24. So required probability is 8 cases out of 24 is favorable. So correct answer will be 1 upon 3. 1 divided by 3. Okay. ये नोट कर लें अच्छे से। Noted. Next is 113. A pair of dice is thrown together and the sum of points of the two dice is noted to be 10. हमने दो डाइस थ्रो किए हैं और दोनों डाइस पे जो नंबर आया उनका सम कितना है? That sum is 10. That sum is 10. What is the probability that one of the two dice has shown the point 4? तो किसी एक डाइस पे नंबर 4 आया होगा, इसके चांसेस क्या है? तो पहले देखें सम 10 कैसे आ सकता है। 10 के केसेस क्या बनेंगे? 4 and 6, 5 and 5, 6 and 4। बस इतने केसेस हैं। अब इसमें से फेवरेबल केसेस कि जहां भी नंबर 4 आ रहा है that is favourable. So 2 cases are favourable out of 3. So the required probability will be 2 upon 3. 2 upon 3. Next is 114. In a group of 20 males and 15 females, एक ग्रुप में मेल कितने हैं? 20 एंड फीमेल्स है 50.
Male 20, females 15. 12 males and 8 females are service holders. तो 20 में से सर्विस होल्डर्स मेल है 12 एंड फीमेल में से सर्विस होल्डर है 8। तो रिमेनिंग कौन हो गए? नॉन सर्विस होल्डर, जो सर्विस नहीं करते हैं। इधर भी remaining are non service holder, remaining is 7। अब क्या करना है? What is the probability that a person selected at random from the group is a service holder given that selected person is a male? कि मेल में से सिलेक्शन करना है, वो भी किसका? सर्विस होल्डर का। Then what are the chances? तो male 20, service holder 12, required probability will be 12 upon 20, 0.6. Option number D, 0.6. Okay. अब इसके बाद, अ, जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट होता है उसका नेम है Expected Value. Expected Value is nothing but mean. ये एक तरह से मीन होता है। तो हम मीन यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे यूजिंग Probability. मीन हमें कैलकुलेट करना है यूजिंग Probability. तो अब हम डिस्कस करते हैं हमारे इस नेक्स्ट टॉपिक को। So Expected Value, <clears throat> also known as mean, average और मैथमेटिकल एक्सपेक्टेशन। सो सबसे पहले हम इसे एक बार रीड कर लेते हैं, आखिर इस पॉइंट में लिखा क्या है। वैसे बड़ा सिंपल सा टॉपिक है और एग्जाम में क्वेश्चंस भी कई बार आते हैं। Expected Value of a random variable may be defined as the sum of products of the different values taken by random variable and corresponding probability. अब यहां पर क्या लिखा है, एक फॉर्मूला लिख रखा है। किसका फॉर्मूला? Expected Value का, विच इज मीन। फॉर्मूला क्या बनेगा? सम। सबसे पहले लिखा है सम, सम मीन्स सिग्मा। सो हम लिख लेते हैं सिग्मा Expected Value is equal to sigma है, किसका सिग्मा है? दो चीजों के प्रोडक्ट का। किसका प्रोडक्ट करना है? एक तो है हमारे पास डिफरेंट वैल्यूज जिसको हम कहेंगे x, और दूसरा है उनकी probability p। तो sigma p into x, this is the formula for expected value. So expected value is defined as sum of the product. Sum हो गया सिग्मा एंड प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई, किसका? Of different values taken by random variable, variable x and the corresponding probability, उनकी probability, तो इनको आपस में मल्टीप्लाई करना है। If random variable x assume n values from x1, x2 and so on up to xn with the probabilities p1, p2 and so on up to pn, तो हम उससे कैलकुलेट कैसे करेंगे? तो p1 को मल्टीप्लाई किया x1 से, p2 multiplied by x2, p3 by x3 and so on. तो जितनी भी वैल्यूज है उसे हम पूरा मल्टीप्लाई कर देंगे और इसे शॉर्ट में लिखा गया है sigma p into x. Okay, so this is the first formula, expected value of x, which is commonly known as mean. इसको हम कहेंगे मीन। तो अगर हमें मीन कैलकुलेट करना है यूजिंग probability तो दिस इज द फॉर्मूला। तो इसे हम लिखेंगे E एंड ब्रैकेट में x, which means expected value of x, EX expected value of x। अब अगर क्वेश्चन कह देता है find expected value of x square, find expected value of x square, तो कैसे होगा? तो हम कहेंगे sigma p into x square, sigma p into x square. तो इस बार हमने किसको मल्टीप्लाई किया है? वेरिएबल x के स्क्वायर को। किससे मल्टीप्लाई किया है? Probability p से। Then expected value of variable may be positive, negative और जीरो। वेरिएबल की Expected Value कुछ भी हो सकती है, पॉजिटिव, नेगेटिव या फिर zero. If expected value is positive, अगर ये पॉजिटिव है then result will be favourable and vice versa. अब अगर जो हमारे पास वेरिएबल की वैल्यू है ये पॉजिटिव है तो Expected Value पॉजिटिव आएगी, और अगर वेरिएबल की वैल्यू नेगेटिव है तो हमारा रिजल्ट भी नेगेटिव हो सकता है। ठीक है, तो ये डिपेंड करता है हमारे वेरिएबल की वैल्यू कैसी है, पॉजिटिव या फिर नेगेटिव।
अब एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं, लाइक एक बिजनेसमैन अगर वो बिजनेस स्टार्ट करता है तो उसको प्रॉफिट भी हो सकता है और लॉस भी हो सकता है। सो दो केसेस बन रहे हैं। फर्स्ट वन इज कि उस बिजनेसमैन को प्रॉफिट हो सकता है, कितना? वन लाख रुपीस का। दूसरा ऑप्शन है कि लॉस हो सकता है कितना? फिफ्टी थाउजेंड रुपीस का। अब दोनों के चांसेस कितने हैं? तो हमने कहा फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है, इट मीन्स पॉइंट फाइव चांस तो है प्रॉफिट का एंड पॉइंट फाइव चांस है लॉस का। अब Expected Value कैलकुलेट करनी है तो हम क्या करते हैं, P इंटू एक्स, दोनों को मल्टीप्लाई। तो वन लाख इंटू पॉइंट फाइव फिफ्टी थाउजेंड एंड फिफ्टी थाउजेंड इंटू पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे नेगेटिव ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। अब इनका टोटल ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड क्या है? एक्सपेक्टेड प्रॉफिट, एस्टिमेटेड प्रॉफिट है। क्या ये एक्चुअल में भी यही होगा? नो, एक्चुअल में तो दोनों में से कोई एक सिचुएशन होगी, वन लाख या माइनस फिफ्टी, बट ये ट्वेंटी फाइव हमें क्या बता रहा है? एक्सपेक्टेशन कि ज्यादा चांसेस किसके हैं? प्रॉफिट के हैं। So this twenty five thousand is E X, expected value of X. Fine. तो इस तरीके से हमें फॉर्मूला अप्लाई करना है। अब साथ में इसकी कुछ प्रॉपर्टीज भी हैं जो हमें क्वेश्चन को सॉल्व करने में हेल्प करेगी। प्रॉपर्टीज ऑफ Expected Value की प्रॉपर्टीज। फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है? Expected value of x plus y. X and y दो अलग-अलग वेरिएबल्स हैं और इनके सम की Expected Value अगर पूछी जाए तो हम क्या करेंगे? तो हम पहले x की Expected Value फाइंड करेंगे, फिर y की Expected Value एंड फिर दोनों को ऐड कर देंगे। Fine. So expected value of x plus expected value of y, दोनों को ऐड कर देना है। Second one is expected value of k x. K x की Expected Value, तो k का मतलब क्या है? कोई भी कांस्टेंट, कोई भी नंबर, टू, फाइव, टेन, ट्वेंटी, कोई भी नंबर हो सकता है। और फिर x, तो हम क्या करेंगे, k को पहले अलग कर देंगे और फिर Expected Value ऑफ x को कैलकुलेट करना है। So k multiply by expected value of x।
Then third, expected value of X Y. X Y की Expected Value, तो क्या करेंगे, x इंटू वाई है तो दोनों को मल्टीप्लाई करना है, Expected Value of x into Expected Value of y, and minus का साइन लगा है तो दोनों की Expected Value कैलकुलेट करके माइनस कर देंगे। So E X minus E Y, fine. So these are four properties, ये चारों हो गई हमारी प्रॉपर्टीज। अब आते हैं क्वेश्चन पे। Question number 115, for a probability distribution dash is the Expected Value of x. तो कौन होगा इसका answer? Mean. Mean is the Expected Value. 116, if a random variable <clears throat> assumes the value 0, 1 and 2 with probability 0.3, 0.5 and 0.2, then expected value is. तो Expected Value क्या होगी? 116 को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले काम क्या करना है, हमें एक टेबल बना लेनी है। टेबल में क्या लिखेंगे, x and p, 0, 1 and 2। P कितना है, 0.3, 0.5 एंड 0.2। अब Expected Value का फॉर्मूला p into x, दोनों को मल्टीप्लाई, सो 0, 0.5 एंड 0.4। अब क्या करेंगे, इनका सम 0.9, तो 0.9 is the Expected Value of x। तो कितना सिंपल है, तो हम आसानी से ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। अब इसी में ही हम थोड़ा सा मिक्स एंड मैच करते हैं ताकि हमारी कुछ प्रॉपर्टीज काम में आ जाएगी। सो फर्स्ट थिंग हमने फाइंड आउट की है Expected Value of x। अगर मान लें हमें फाइंड करना है Expected Value of two x, two x, तो अभी हमने एक प्रॉपर्टी को डिस्कस किया, वही फॉर्मूला वही प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं। So it can be written as 2 into Expected Value of x। अब ई एक्स तो हमें पता है तो इसको 2 से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ जाएगा आंसर, 1.8। This is Expected Value of 2x।
अगर मान ले पूछा जाए find expected value of three x plus five, three x plus five की Expected Value, तो इसको हम कैसे अरेंज करेंगे? पहले three into expected value of x और फिर प्लस करेंगे फाइव, प्लस कर देना है कितना, फाइव। स्प्लिट हो गया। अब वैल्यू पुट कर दो, three into point nine plus five, seven point seven, seven point seven. अगर पूछा जाए expected value of x square, तो एक्स स्क्वायर के लिए हमने फॉर्मूला क्या लिखा है, sigma p into x square. तो क्या करेंगे, पी एक्स स्क्वायर हमें चाहिए, तो पी एक्स स्क्वायर के लिए बेटर क्या है, एक्स को मल्टीप्लाई कर देते हैं किससे, पी एक्स से। एक्स को पी एक्स से मल्टीप्लाई, कितना आ जाएगा, zero, zero point five and zero point eight, one point three zero, one point three zero. तो सीधा हम आंसर लिख लेते हैं वन पॉइंट थ्री जीरो। और इसके ऊपर एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन आ भी चुके हैं, तो अच्छी प्रैक्टिस आपको रखनी है। वैसे ज़्यादा टाइम कंज्यूम नहीं होता है सॉल्व करने में और याद रखने में भी, ठीक है। नोट कर लें, फिर आगे आते हैं। नोट कर लिया है, आगे बढ़ें। चलिए वन वन सेवन पे आते हैं। What is expected value of numbers when a dice is thrown once. अब पहले क्वेश्चन को समझना जरूरी है, क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा है। हमें Expected Value निकालनी है, ठीक है, किसकी, उन नंबर्स की Expected Value निकालनी है जो एक डाइस थ्रो करने पे आते हैं, जो डाइस थ्रो करने पे आते हैं।
तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक टेबल बनाएँगे कि कितने हमारे पास पॉसिबल केसेस हैं। अगर हम डाइस थ्रो करेंगे तो डाइस पे नंबर वन आ सकता है, two, three, four, five and six. तो ये छह पॉसिबल केसेस हैं। अब हमें क्या लिखनी है, इनकी probability. डाइस पे नंबर वन आने के चांसेस कितने होते हैं, वन बाय सिक्स। टू आने के चांसेस वन बाय सिक्स, थ्री के वन बाय सिक्स, सभी के चांसेस हमें पता है वन बाय सिक्स होते हैं। अब हम क्या करेंगे, पी एक्स निकालेंगे, P into X. So one by six, two by six, three by six, four by six, five by six and six by six. ये आ गया पी इंटू एक्स। और अब इनका total twenty one upon six, that is three point five. Three point five ये आ गई हमारी Expected Value, है ना सिंपल। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो भी इससे मिलता जुलता है, रिलेटेड क्वेश्चन है और आसानी से आप सॉल्व भी कर सकते हो। कैसे? The expected value of X, the sum of score when two dice are rolled. इस बार दो डाइस हमने थ्रो किए हैं तो Expected Value क्या होगी? तो हम पहले क्या लिखेंगे, expected value of two dice, that means two X हमें कैलकुलेट करना है। या हम ऐसा भी कह सकते हैं expected value of sum of two dices, first dice X है और सेकेंड डाइस वाई। अगर हम कोई भी फॉर्मूला अप्लाई करें तो आंसर तो वही आने वाला है। फर्स्ट फॉर्मूला अप्लाई करते हैं two into expected value of X, तो ई एक्स कितना है थ्री पॉइंट फाइव, तो ये आ जाएगा सेवन। और अगर सेकेंड अप्लाई करते हैं, अगर फर्स्ट डाइस को थ्रो करेंगे तो Expected Value कितनी आएगी थ्री पॉइंट फाइव, और सेकंड को थ्रो करने पर वहाँ भी कितनी होगी थ्री पॉइंट फाइव। तो दोनों को हम ऐड कर लेते हैं तो कितना आ जाएगा सेवन।
तो 7 is the expected value. Fine. Next is 119. The probability distribution of x is given below. Value of x and then probability. Find हमें क्या करना है, मीन, मीन कैलकुलेट करना है। तो फिर से वही चीज है, x and p। कितना लिखा है x में, 1 and 0, p and 1 minus p। तो सीधा हम करते हैं p into x, p into x, 1 into p is p and 0 into 1 minus p is 0। तो Expected Value कितनी आ गई है, p। P is the expected value. Okay, 120 ये क्वेश्चन हम ऊपर ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिसका आंसर आ गया था कितना, 1.3। 121 भी हमने ऊपर डिस्कस कर लिया है, Expected Value of 2x, it was 1.8। ये सारा पार्ट हम डिस्कस कर चुके हैं। अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा, जिसे हम कहेंगे लास्ट टॉपिक है, वेरिएंस एंड स्टैंडर्ड डेविएशन। तो जब से ये स्टैंडर्ड डेविएशन स्टार्ट हुआ है तब से चिपका पड़ा है स्टैट्स के साथ में, बिल्कुल भी दूर नहीं जा रहा है और वो लास्ट चैप्टर तक हमारे साथ में रहने वाला है। तो स्टैंडर्ड डेविएशन का हर चैप्टर में कुछ न कुछ नया कॉन्सेप्ट या नया फॉर्मूला आ जाता है। पहले हमने डिस्पर्शन में पढ़ा, फिर कोरिलेशन में आने लग गया, फिर रिग्रेशन में भी आ गया, रिग्रेशन के बाद में probability में फिर से आ गया, और इसका अगला चैप्टर probability डिस्ट्रीब्यूशन वहां फिर से आ जाएगा। तो ये चैप्टर ऐसा है, ये जो टॉपिक है वो ऐसा है जो हर चैप्टर में आ जाता है। अब यहाँ पे एक नया फॉर्मूला जो इंट्रोड्यूस हुआ है फॉर कैलकुलेशन ऑफ वेरिएंस, वो पढ़ते हैं।
तो variance of x is denoted by eta square, ये तो हमें पता है। अब इसका जो दूसरा फॉर्मूला हमें लिखना है वो क्या है? Variance equal to expected value of x minus mu square. ये जो सिंबल आपको दिख रहा है, this symbol is mu, M U. इसका यहां पर मीनिंग क्या है? Mean. Mu simply means mean. तो हमारा फॉर्मूला, किसका फॉर्मूला हम लिखना है? वेरिएंस का। Variance V x equal to expected value of x minus mu square, ये हमारा फॉर्मूला। और, और क्या लिख सकते हैं? म्यू का मतलब mean, mean means expected value, so this can also be written as expected value of x minus E x का होल स्क्वायर, इस तरह से भी लिखा जा सकता है। और कोई तरीका, और कोई फॉर्मूला? और तीसरा जो फॉर्मूला है expected value of x square minus mu square. तो हमें प्रैक्टिस के लिए, क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए जो फॉर्मूला काम में लेना है वो है ये लास्ट वाला, expected value of x square जो भी हमने निकाला है उसमें से माइनस करना है किसको? म्यू स्क्वायर को, और म्यू स्क्वायर का मतलब हो गया एक्स स्क्वायर, तो Expected Value ऑफ एक्स का होल स्क्वायर। तो ये फॉर्मूला हमें अप्लाई करना है किसके लिए? फॉर कैलकुलेशन ऑफ वेरिएंस। अगर स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करना हो तो, तो इस वेरिएंस का स्क्वायर रूट कर देंगे तो क्या आ जाएगा? Standard deviation. ओके, तो ये आ गया स्टैंडर्ड डेविएशन का formula. Then standard deviation and variance, इन दोनों की वैल्यू ऑलवेज कैसी होनी चाहिए? पॉजिटिव, हमेशा पॉजिटिव ही होंगी। अगर नेगेटिव आ गई तो, तो हमें कहीं ना कहीं मिस्टेक की होगी, ये ध्यान में रखना है। तो ये दोनों ऑलवेज पॉजिटिव आते हैं। If all observation are equal, अगर सारे ऑब्जर्वेशन सेम हो तो फिर हमें पता है देयर इज नो डेविएशन, तो variance will be zero, deviation will be zero. ठीक है, अब आते हैं 122 पे। Variance of random variable x is given by, variance के लिए कौन सा फॉर्मूला सही है ये बताना है। तो फर्स्ट एंड सेकंड दोनों हमें सही लग रहे हैं, बात एक ही है दोनों फॉर्मूले में, तो क्या टिक करेंगे? डी, ए और बी।
123, find standard deviation from the following data. Standard deviation calculate करना है। अब हमारे पास देखें क्या क्या अवेलेबल है, x and p। X की वैल्यू 0, 1 and 2, p 1/4, 1/2 and 1/4। अब हमें क्या करना है, standard deviation, that means variance पहले निकालना पड़ेगा, और वेरिएंस के लिए अभी हमने देखा हमें चाहिए E X and E X square, ये दोनों चीजें हमें रिक्वायर्ड है। तो हम पहले निकालेंगे expected value of x। So p into x 0, 1/2 and 1/2, total आ गया है कितना, 1। और अब पी एक्स स्क्वायर, तो पी एक्स स्क्वायर कैसे आएगा, x into P x, 0, 1/2 and 1, total 1.5। अब वेरिएंस का फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं, expected value of x square minus expected value of x का होल स्क्वायर कितना होगा, 1.5 minus 1 square, that is 0.5। 0.5 तो क्या है, वेरिएंस है, बट हमें चाहिए स्टैंडर्ड डेविएशन, तो क्या करेंगे इसका square root, so root of 0.5 कितना आएगा, 0.707, 0.707। ओके, नेक्स्ट इज 124, find variance from the following data. Variance calculate करना है और ये सीरीज हमें दे रखी है, तो बिल्कुल इसी के जैसा क्वेश्चन है। दिस इज योर होमवर्क, ये आप घर पे आसानी से कर सकते हो। फाइन।
चलिए अब एक तरह से चैप्टर हमने फिनिश कर लिया है। अब कुछ ऐसे क्वेश्चन लेते हैं जिसमें कोई दूसरी टेक्निक रिक्वायर्ड है या कोई पे कोई ट्रिक काम में आ रही है या कोई टिपिकल क्वेश्चन है, तो वो भी कुछ क्वेश्चंस हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। Amitabh plays a game of tossing a dice. Dice throw करने का एक गेम खेलते हैं। If the number less than 3 appears, अगर डाइस पे नंबर 3 से कम आता है, he is getting rupees x, तो अमिताभ को कितने मिलेंगे? एक्स रुपीज मिलेंगे। अदरवाइज नहीं तो he has to pay rupees 10, तो नहीं तो उसको 10 रुपए देने पड़ेंगे। If the game is fair, find the value of x. अगर गेम फेयर है तो एक्स की वैल्यू निकालो। चलिए अब आते हैं हम हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे, that is some typical questions और ट्रिकी क्वेश्चंस। तो ये क्वेश्चन कुछ ऐसे हैं जो कुछ एग्जाम में आ भी रखे हैं, थोड़े से लेंदी है या कोई ट्रिक इसमें इन्वॉल्व है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे आते हैं। Amitabh plays a game of tossing a dice. Dice throw करने का एक गेम खेलता है कौन? Amitabh. If the number less than 3 appears, he is getting rupees x. अगर डाइस पे नंबर 3 से कम आया तो कितना मिलेगा? एक्स रुपीज मिलेंगे। अदरवाइज नहीं तो he has to pay rupees 10। तो अगर नंबर 3 से कम नहीं आया तो, तो 10 रुपए देने पड़ेंगे। If the game is fair, find the value of x. तो एक्स की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो जहाँ भी ऐसा क्वेश्चन आ रहा है that means हमें क्या करना है, Expected Value का फॉर्मूला अप्लाई करना है। तो Expected Value कैसे करना है वो समझते हैं। तो Expected Value के लिए हमें चाहिए variable x and probability p। सबसे पहले हमको, अ, x में क्या लिखना है, ऑल पॉसिबल इवेंट्स, जो भी इवेंट्स हो सकते हैं वो हमें x में लिखना है। तो क्या इवेंट हो सकते हैं कि हमें या तो x रुपीज मिलेंगे या 10 रुपीज देने पड़ेंगे। तो x मिलेगा या 10 देना है, 10 देना है तो आगे हमने लिखा minus, minus 10। Then probability p, number 3 से कम अगर आता है तो x मिलेगा, तो 3 से कम आने की Probability क्या है, 2/6, जिसको हम लिख सकते हैं 1/3 या 2/6। सिमिलरली Minus ten, minus ten कब होगा? जब नंबर थ्री से कम नहीं आएगा। तो नंबर क्या आ सकता है? थ्री, फोर, फाइव या सिक्स। तो probability क्या हुई? फोर बाय सिक्स और we can say two by three, two by three. अब फाइंड करते हैं Expected Value p into x, कितना आएगा? X by three and minus twenty by three, minus twenty by three. इनका सम अगर करें तो x by three minus twenty by three. अब इसको सॉल्व कैसे करना है? तो क्वेश्चन ने एक लास्ट में एक और पॉइंट बताया है, if the game is fair find the value of x. अब गेम फेयर है, इसका क्या मतलब है? गेम इज फेयर, इसका मतलब है Expected Value is zero. Expected Value में क्या लिखना है? Zero, no profit no loss. Fair game का मतलब नो प्रॉफिट नो लॉस। तो Expected Value is zero. तो इसको हम इक्वेट करते हैं जीरो से। So x by three equals to twenty by three. So three and three got cancelled, x की वैल्यू आ गई कितनी? Twenty. X equal to twenty. Fine, ये नोट कर लें। फिर आते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू पे। नाउ सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है? The odds are nine is to five against a person who is fifty years living till he is seventy. कोई पर्सन जिसकी एज अभी कितनी है? फिफ्टी इयर्स, उसके सेवेंटी इयर्स तक लिव के, जिंदा रहने के चांसेस, अलाइव रहने के चांसेस कितने गिवन हैं? तो ये हमें गिवन है अगेंस्ट में nine is to five and eight is to six against the person who is sixty living till he is eighty. तो कोई पर्सन सिक्सटी का है, एटी तक अलाइव रहने के चांसेस और अगेंस्ट हमें दे रखा है eight is to six. Find the probability that at least one of them will be alive after twenty years. कम से कम एक जना अलाइव होगा आफ्टर ट्वेंटी इयर्स, बीस साल के बाद में। तो सबसे पहले हम गिवन इंफॉर्मेशन को अरेंज करते हैं।
गिवन में first person is A, A के लिए रेशियो है नाइन इज टू फाइव और ये है in the form of against. Against का मतलब होगा Q is to P, तो पहले लिखेंगे Q and बाद में P, Q is to P. So probability that A survive, A के सर्वाइवल के चांसेस, तो P कौन सा है, बाद वाला है, that is 5 upon total 14, and A dash live नहीं रहने के chances nine by fourteen, nine by fourteen. Similarly second one is B. अब B के चांसेस हमें गिवन है eight is to six, this is also odd against, so probability of B equals कितना आएगा, six by fourteen and probability of B dash eight upon fourteen, eight by fourteen. अब क्या करेंगे, अब क्वेश्चन क्या पूछा है, find the probability that at least one of them will be alive after 20 years. कम से कम एक जना अलाइव रहेगा। तो कहीं भी हमने डिस्कस किया था, कहीं भी एटलीस्ट वन आता है तो सॉल्व करने का बेस्ट तरीका 1 minus probability of none, 1 minus none. तो 1 माइनस दोनों के लाइव नहीं रहने के चांसेस को क्या करना है, माइनस करना है। तो ए के नहीं रहने के चांसेस नाइन बाय फोर्टीन और बी के नहीं रहने के चांसेस एट बाय फोर्टीन। इसको सॉल्व कर लेते हैं। 14 into 14 is 196 minus 8 into 9 is 72 divided by 196। कितना आएगा, 124 अपॉन 196। अब इसे थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लें और फिर देखें कितना आता है, 31 upon 49। Option number C is correct.
Okay, C option correct है। सो, अगर स्टैट्स में कोई भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है तो पहले गिवन वैल्यूज को सही तरीके से अरेंज कर लें, और एक बार आपने अरेंज कर लिया तो आपके माइंड में अलग-अलग आइडियाज आने लगते हैं कि हम उससे किस तरह से सॉल्व कर पाएंगे। तो पहले अरेंज कर लें, फिर जो भी उससे रिलेटेड फॉर्मूला अगर है तो आपको याद आता है उससे लिख दे और वैल्यू पुट कर दें, तो अपने आप आपका आंसर आने लगेगा। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, question number 3। The odds that a book will be favorably received by 3 independent reviewers are five is to two, four is to three and three is to four. What is the probability that out of 3 reviewers a majority will be favorable? अब हमने बुक को रिव्यू करने के लिए दिया है 3 लोगों को, तो उनको लिख देते हैं हम पहले। First one, first one is A and A का रेशियो कितना गिवन है, five is to two, B के लिए है four is to three and C के लिए three is to four. Three is to four, ये हो गए तीनों जने। What is the probability that out of 3 majority will be favourable? तो 3 में से मेजॉरिटी, मेजॉरिटी का मतलब 50% से ज्यादा, तो 3 का 50% कितना हुआ 1.5, और 1.5 के बाद में होल नंबर कौन सा आता है 2। तो 3 में से कम से कम 2 जने क्या होने चाहिए फेवर में। So out of 3 majority will be favourable. तो मेजॉरिटी फेवरेबल का मतलब हुआ at least 2 will favour the book, at least 2 will favour. ये हमें कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं वन बाय वन सबकी probability. ए के फेवर में रिव्यू करने के चांसेस five by seven and B के लिए टू बाय, सॉरी, अगेंस्ट के चांसेस हैं, अगेंस्ट के चांसेस हैं टू बाय सेवन। सिमिलरली बी के लिए जो चांसेस होंगे that is four by seven and थ्री बाय सेवन और सी के लिए जो चांसेस हैं that is three by seven and नहीं होने के चांसेस फोर बाय सेवन। तो हमने रेशियो को Probability में कन्वर्ट कर दिया। अब हमें डिफरेंट केसेस बनाने हैं। अब डिफरेंट केसेस कैसे बनाने हैं वो समझते हैं। ए, बी एंड सी। तो अगर दो जने फेवर कर रहे हैं तो कौन लोग कर रहे हैं favour? A and B favour कर रहे हैं तो सी अगेंस्ट में है। सेकंड पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है? ए, बी एंड सी में से बी अगेंस्ट में है या फिर ए अगेंस्ट में है। और एक और केस जो हमारे फेवर में है that is all persons are in favour, सारे पर्सन फेवर में है। तो these are four different cases. अब इनमें से कौन सा केस अकर होगा? इन चारों में से कौन सा केस होगा? कोई भी हो सकता है, लेकिन क्या सारे होंगे? नहीं, सारे तो नहीं होंगे, इनमें से कोई एक होगा। That means इन सब के बीच में प्लस Addition rule अप्लाई होगा। तो first A B and C dash, A के लिए फाइव बाय सेवन, बी के लिए four by seven and C dash is four by seven. क्या करेंगे? Multiply. Similarly second case five by seven, B dash three by seven and C three by seven. A dash, A dash के लिए five by seven, B four by seven and C three by seven. अब last one, all in favour, five by seven into four by seven into three by seven. इन सबको क्या करना है? ऐड कर देना है और ये ऐड करते ही आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो ये कैलकुलेशन आप घर पे कर सकते हैं। अभी इसे नोट कर लें और कैलकुलेशन वाला पार्ट आपको घर पे करना है।
ओके, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, question number 4। If 10 men among whom are A and B stand in a row, 10 जने हैं, 10 में से 2 कौन है, ए एंड बी, और ये सब 10 लोग एक लाइन में खड़े होते हैं। What is the probability that there will be exactly 3 men between A and B? A और बी के बीच में 3 जने होंगे, इसके चांसेस कितने हैं ये हमें बताना है। तो सबसे पहले जैसा क्वेश्चन कह रहा है, देर आर 10 पर्सन्स, 10 जने हैं। तो पहले हम 10 प्लेसेस बना देते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 एंड 10। तो ये 10 जने हो गए and they are standing in a row, एक रो में है। अब इसमें ए और बी में क्या लिखा है, दोनों के बीच में 3 जने होने चाहिए। तो अगर फर्स्ट प्लेस पे ए है तो बी कौन सी प्लेस पे आएगा, फोर्थ पे नहीं, फिफ्थ पे, बिकॉज दोनों के बीच में 3 जने आने चाहिए। 1 2 एंड 3। तो अगर ए फर्स्ट प्लेस पे है तो B will be on fifth place, तभी उनके बीच में 3 जने आ पाएंगे। तो अब हमें इसकी probability कैलकुलेट करनी है। देखिए स्टेप बाय स्टेप हम चलते हैं। सबसे पहले हमने ए और बी को फिक्स कर दिया कि ये उनकी प्लेस है। तो इन दोनों के बीच में जो 3 पर्सन है ये कौन होंगे, तो रिमेनिंग 8 में से, रिमेनिंग 8 में से 3 कोई भी आ सकते हैं। तो हमें क्या करना है, रिमेनिंग 8 में से 3 पर्सन को सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए सेलेक्ट करते हैं, एट सी थ्री, 8 में से 3 सेलेक्ट करने हैं तो हमने कर लिया एट सी थ्री। अब ये जो 3 जने हैं इस प्लेस पे, क्या इन्हें आपस में एडजस्ट किया जा सकता है? क्या आपस में ये अपनी प्लेस चेंज कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। तो कितने तरीके से करेंगे ये भी आप लोगों ने पढ़ा है परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन चैप्टर में। तो they can interchange their places in factorial 3 ways. इतनी तरीके से वो अपनी प्लेस को चेंज कर सकते हैं।
चलिए अब क्या हुआ, अब एक पूरा ग्रुप बन गया, किसका, ए बी एंड इनके साथ में इन तीन जनों का। तो ये पूरा ग्रुप बन गया of 5 persons. This is treated as now single unit. ये हमारे पूरा एक अलग यूनिट है। और इस यूनिट के अलावा और कितने प्लेसेस हैं और कितने पर्सन्स हैं, 1 2 3 4 एंड 5। इसके अलावा 5 और, तो टोटल कितने हो गए, 6। अब इन 6 को हम कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, we can arrange them in factorial 6 ways. Factorial 6 तरीके से इन्हें अरेंज किया जा सकता है। अब A and B, A पहले है और B बाद में खड़ा है, क्या ये दोनों अपनी प्लेस को चेंज कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। कितने तरीके से? इन फैक्टोरियल 2 वेज। तो हमने मल्टीप्लाई कर दिया फैक्टोरियल 2। ये है favourable cases divided by total number of cases चाहिए, तो टोटल नंबर ऑफ केसेस के लिए 10 persons can be arranged in factorial 10 ways. तो अपॉन में आ गया फैक्टोरियल 10। सो ये बन जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। फिर से एक बार समझ लें, A and B दोनों के बीच में 3 पर्सन्स आने चाहिए, तो वो 3 लोग कौन से होंगे, तो हमने सेलेक्ट कर लिया है एट सी थ्री। अब इन तीनों को आपस में अरेंज कर सकते हैं, तो इंटू फैक्टोरियल 3। अब पूरा एक यूनिट बन गया A B and 3 persons का, और टोटल यूनिट्स कितने हो गए, 5 प्लस 1 6। इन 6 को हम अरेंज कर सकते हैं इन फैक्टोरियल 6 वेज, वो भी हमने कर लिया। और उसके बाद A and B can interchange their places into factorial 2 and at last divided by total number of cases, that is factorial 10. Okay, अब इसको सॉल्व करने पर हमारा फाइनल आंसर कितना आएगा, two by fifteen, two by fifteen. Okay, question number 5 पे आते हैं। If 15 persons are to be seated around two round tables, two round tables available हैं, one occupying 8 persons and another 7 persons. Find the number of ways in which they can be seated. कितने तरीके से ये लोग बैठ सकते हैं।
सबसे पहले 15 पर्सन्स एंड राउंड टेबल है हमारे पास दो कैपेसिटी की, वन में 8 पर्सन्स आ सकते हैं और दूसरे में 7। अब राउंड टेबल कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा होगा कि राउंड, अ, जो भी चीज है, अब चाहे वो हम गार्लैंड की बात कर रहे हैं, कोई माला है, गार्लैंड है, नेकलेस हुआ या फिर कोई राउंड टेबल, इन सारे केसेस में जो अरेंज करने के तरीके हैं वो कितने होते हैं, factorial n minus one, factorial n minus one. अब हमारे पास 15 पर्सन्स है और इन 15 पर्सन्स को अरेंज करना है हमें इन टू टेबल्स पे। तो पहले हम क्या कर सकते हैं, 15 में से 8 पर्सन को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो क्या करेंगे, 15 सी एट। अब इनको सेलेक्ट करने के बाद हम कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, फैक्टोरियल 8 माइनस 1। ओके, तो इनको अरेंज कर दिया। अब पीछे कितने बचे, 7। तो क्या 7 को वापस सेलेक्ट करना पड़ेगा क्या? नो, वापस सिलेक्शन करने की जरूरत ही नहीं है, बिकॉज अब 7 ही तो बचे हैं, तो वापस हमें सिलेक्शन नहीं करना। अब सीधा उन्हें अरेंज कर देना है 7 की कैपेसिटी वाली टेबल पे। तो फैक्टोरियल 7 माइनस 1, 7 माइनस 1, ठीक है। या हम ऐसा भी कर सकते थे, पहले 8 की जगह हम 7 को सेलेक्ट करें, तो 15 सी 7। उसके बाद में क्या करेंगे, उन 7 को हम अरेंज कर देंगे इन फैक्टोरियल 6 वेज, और जो रिमेनिंग बचेंगे 8 पर्सन्स उनको हम अरेंज कर देंगे इन फैक्टोरियल 7 वेज। तो दोनों पॉसिबिलिटी है। तो हमने ये लिखा मल्टीप्लाई बाय 2, क्योंकि वो सेकंड पॉसिबिलिटी दूसरी है हमारे पास। So this is the correct answer. तो कौन सा ऑप्शन मिलेगा आपको, डी ऑप्शन। तो वैसे ये क्वेश्चन है आपका परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन का, बट क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड हमने क्वेश्चंस किए हैं तो ये हमने यहाँ पे कवर कर रखा है। Okay, next is question number 6। ये आपको अपने आप करना है, हिंट मैं आपको दे देता हूं। There are 6 slips in a box, uh, numbered from 1 and 1, 2 and 2, 3 and 3. These number are written on the slips. 2 slip are taken at random from the box. Box से कितने स्लिप निकालिए? 2.
The expected value of sum of the numbers on the slip is, इनके सम की Expected Value क्या होगी ये हमें बताना है। तो Expected Value के लिए आपको क्या करना है, x and p calculate करना है। X में क्या आएगा, all possible sum, minimum sum कितना होगा, 1 and 1 that is 2, फिर 1 एंड 2 आ गया या 2 एंड 1 आ गया तो 3, फिर सम 4 भी आ सकता है। 4 कैसा आएगा, 1 and 3, 3 and 1, 2 and 2। फिर सम 5 भी आ सकता है, 2 and 3, 3 and 2, then sum 6 भी आ सकता है, 3 and 3। So these are all possible cases और इनके सामने आपको लिखनी है Probability. Probability लिखने के बाद में p into x calculate करना है और उससे आ जाएगी Expected Value, Expected Value, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क। नेक्स्ट आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 7 पे। 7 में क्या मेंशन है देखें। Moidul draws 2 ball from a bag containing 3 white and 5 red balls. Moidul ने कितनी बॉल ड्रॉ की है? 2। किसमें से? एक बैग में से, containing 3 white and 5 red balls. He gets rupees 500 if he draws a white ball. अगर व्हाइट बॉल निकाली जाए तो कितने रुपए मिलेंगे? 500। And rupees 200 if he draws a red ball. Red निकाला तो मिलेंगे 200। What is his expectation? तो हमें Expected Value कैलकुलेट करनी है। If he is asked to pay rupees 400 for participating the game, would he consider it a fair game and participate? क्या मोइदुल पार्टिसिपेट करेगा या नहीं, ये हमें बताना है। तो सबसे पहले हमारे पास डिफरेंट केसेस जो फॉर्म होंगे, 2 बॉल्स ड्रॉ हो रही है तो first red and second red, दोनों रेड आ सकती है, या फिर दोनों बॉल वाइट भी हो सकती है, और ऐसा भी हो सकता है 1 red ball and 1 white ball, दोनों रेड दोनों वाइट, या 1 रेड एंड 1 वाइट।
अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे? तो सबसे पहले हम x में लिखते हैं कि अगर दोनों बॉल रेड हो गई तो कितना पेमेंट मिलेगा। तो हमें पता है पर रेड बॉल 200 रुपीज है, तो 200 प्लस 200 इज 400। दोनों व्हाइट बॉल है तो 5 प्लस 500 इज 1000। 1 रेड एंड 1 वाइट, तो 5 प्लस 2 700। ये डिफरेंट केसेस हो गए। अब हमें क्या लिखनी है आगे? Probability लिखनी है। अब Probability कैसे आएगी? वैसे सिंपल है, टू रेड बॉल निकालने के चांसेस, तो रेड बॉल्स कितनी है? 5, 5 में से 2 सेलेक्ट करनी है, divided by total number of balls is 8 और 8 में से 2 सेलेक्ट करना है। This is the probability five C two upon eight C two. Similarly दोनों व्हाइट बॉल आने के chances, white is 3, three C two upon eight C two, and then 1 red and 1 white, तो 1 red five C one, 1 white three C one and then divided by eight C two. ये आपकी Probability. तो अब आपको क्या करना है, इसको थोड़ा सॉल्व करें एंड x से मल्टीप्लाई कर दें, तब आ जाएगी हमारी रिक्वायर्ड Probability. अब उसके बाद में लास्ट में क्या करेंगे, गेम इज फेयर और नॉट। अगर Expected Value, Expected Value कितनी आती है, मोर देन 400, 400 से ज्यादा है, क्योंकि 400 तो मोइदुल को पेमेंट करना पड़ रहा है। अगर Expected Value 400 से ज्यादा है, that means मोइदुल को होगा profit. If Expected Value is less than rupees 400, कम है तो मोइदुल को क्या होगा, लॉस। और अगर Expected Value इक्वल टू 400 है तो उसे हम कहेंगे game is fair, that is no profit no loss. तो आपको सिंपली देखना है इन तीनों में से कौन सा केस होता है। फाइन।
चलिए अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 8 पे। The odd in favour of an event is two is to three and odd against another event is three is to seven. हमें क्या गिवन है? Odd in favour given है। Odd in favour is two is to three and odd against is three is to seven. Find the probability that only one of the two events occur. Only one of the two event occur. दो में से सिर्फ कोई एक इवेंट अकर होना चाहिए। तो देखें इसको सॉल्व हम कैसे करेंगे। सबसे पहले probability of event A, event A के लिए गिवन है odd in favour. So probability of A कितना लिखेंगे? Two upon five and probability of not happening in event A is three by five. Similarly जो हमारा सेकेंड इवेंट है probability ऑफ बी, अब इसमें गिवन है odd against, that is Q is to P, Q is to P, so three is to seven. Now probability of happening this event will be seven upon ten, seven by ten, and not happening this event, so B dash will be three by ten. अब हमारा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? Only one of the event occur, दोनों में से कोई एक इवेंट अकर होना चाहिए। तो कौन सा इवेंट अकर होगा? Probability that A occurs but B does not occur, A occur हो रहा है बट बी नहीं होना चाहिए, या फिर हम ऐसा कह दें ए अकर नहीं होगा बट बी अकर होगा। तो इनमें से कोई भी केस हो सकता है। तो हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे? Probability of happening an event A is two by five and B के अकर नहीं होने के chances is three by ten. Similarly A dash, A occur नहीं होना चाहिए is three by five and multiply by B के अकर होने के चांसेस सेवन बाय टेन। अब इनको सॉल्व कर लें। Six plus twenty one upon fifty, तो twenty seven divided by fifty. This is option number D. Okay.
Next 9, 4 married couples have gathered in a room. 1 room and 4 married couples. 2 persons are selected at random amongst them. और उनमें से 2 पर्सन्स हमने सेलेक्ट किए हैं। Find the probability that selected persons are, जिनको हमने सेलेक्ट किया है वो पर्सन क्या होने चाहिए? A gentleman and a lady. One gentleman, one male and one female, but not a couple, लेकिन वो आपस में कपल नहीं होने चाहिए। तो देखें कैसे सॉल्व करना है, बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले हमें ये पता है we have to select 2 persons out of 8, because 4 married couples that means 8 persons. तो 8 में से 2 लोग हमें सेलेक्ट करने हैं। कैसे सेलेक्ट हो सकता है? तो हम लिखेंगे एट सी टू, 8 में से 2 को सेलेक्ट करना है। ओके, अब 1 मेल एंड 1 फीमेल, तो 1 मेल को सेलेक्ट करना है तो मेल कितने हैं? 4, एंड 4 में से 1 will be selected, so 4 C 1। अब हमें फीमेल को भी सेलेक्ट करना है तो क्या करेंगे? मल्टीप्लाई। लेकिन कंडीशन क्या है? They must not be a couple. तो हमने जिस पर्सन को, जिस मेल को सेलेक्ट कर लिया है तो उसकी वाइफ को सेलेक्ट नहीं करना है। तो हम क्या करेंगे अब यहाँ पे कि जिस मेल को हमने सेलेक्ट कर दिया उनकी वाइफ को बोलेंगे आंटी जी साइड में, आंटी जी को साइड में कर देंगे बिकॉज उन्हें हमें सेलेक्ट नहीं करना है। तो किसका सिलेक्शन होगा? रिमेनिंग 3 में से किसी 1 पर्सन का। So remaining 3 C 1। So male 1 and female also 1, but male के लिए हमारे पास 4 ऑप्शंस थे, फीमेल के लिए हमारे पास ओनली 3 ऑप्शन है because the selected persons must not be a couple, वो कपल नहीं होना चाहिए। ओके, तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। 4 into 3 is 12, eight C two, eight into seven divided by 2। अब इसे सिंप्लीफाई कर दें, कितना आ जाएगा आंसर? 12 अपॉन 28 और we can say 3 by 7। Option number B, B option correct है। ओके, <clears throat> Next is question number 10. There are 3 boxes with the following composition. अब एक पूरी टेबल हमें बना रखी है, colour of boxes blue, red and white, and number of box 1, first box, second and then third box. One ball is drawn from each box. Her box में से एक बॉल हमें सेलेक्ट करनी है। What is the probability that they would be of same colour? उनके सेम कलर के होने के चांसेस क्या है? तो हमें ये ध्यान रखना है, हमें सारे बॉक्स में से वन बॉल सेलेक्ट करनी है और सारी बॉल्स का कलर सेम होना चाहिए। तो बॉल कौन सी कलर की आ सकती है? बॉल ब्लू आ सकती है, रेड भी आ सकती है एंड इवन वाइट बॉल भी आ सकती है। तो बॉल का कलर तो कुछ भी हो सकता है। That means there are 3 possible cases. <clears throat> First case क्या है? <clears throat> Blue ball. Blue ball is selected. So if blue ball is selected from each bag, then the probability will be, first bag में there are 23 balls and blue कितनी है? 5. So 5 divided by 23. Second box में से भी blue required है, blue कितनी है? 4 and total is 21. Third में से 3 by 16. तो तीनों में से हमें ब्लू सेलेक्ट करनी है, तो हमने कर दिया multiply. Second case, it can be red ball and red ball को सेलेक्ट करने के chances 8 by 23 multiply by 9 by 21 and multiply by 6 by 16. और फिर third case, third case is white. White के लिए 10 upon 23, 8 upon 21 and 7 by 16. So these are the three possible cases. अब इन तीनों में से कौन सा केस अकर होगा? फर्स्ट, सेकंड या थर्ड? कोई भी हो सकता है। That means कौन सा रूल अप्लाई करना है? Addition rule. So first case plus second case plus third case, तो इनको ऐड करना है and this is the correct answer. उससे हमारा आंसर आ जाएगा। तो इसको आप घर पे जाके सिंप्लीफाई कर लें। ओके, फाइन। सो यहाँ पर फिनिश होता है हमारा चैप्टर Probability. अब जो सबसे ज्यादा नॉर्मली कंफ्यूजन होता है वो है addition rule and multiplication rule को लेके, तो उसे हम एक बार समराइज कर लेते हैं ताकि उस तरह का कोई कंफ्यूजन ना रहे। Addition rule and multiplication rule. सबसे पहले Addition rule कब यूज करना है? अगर क्वेश्चन में लिखा है A union B, A union B, या हम कह सकते हैं A plus B, A और B, any of them, at least one. तो इनमें से अगर कुछ भी लिखा है तो हम ऑलवेज क्या अप्लाई करेंगे? Addition rule. और मल्टीप्लिकेशन के लिए A intersection B, A into B, A and B, all of them, A as well as B, इन सारे केसेस में हमें यूज करना है Multiplication Rule. अब हम एक शॉर्ट ट्रिक जो माइंड में रख सकते हैं कि लाइक क्वेश्चन में टू इवेंट्स गिवन है, event A and event B, और क्वेश्चन की लैंग्वेज से हमें ये समझ में आ रहा है दोनों में से सिर्फ एक इवेंट अकर होना चाहिए। A and B are the two events, और हमें क्वेश्चन से ये समझ आ रहा है ओनली वन इवेंट अकर, सिर्फ कोई एक इवेंट अकर होना चाहिए, तो हम क्या करेंगे? Plus Addition rule. और अगर क्वेश्चन की लैंग्वेज से ये पता लग रहा है बोथ इवेंट्स, दोनों इवेंट्स अकर होने चाहिए, तो हम यूज करेंगे Multiplication Rule. Multiplication Rule. जैसे एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। In case of playing cards, क्वेश्चन ने कहा है one card is drawn from the packet of playing cards. कितना कार्ड निकालना है? One. What is the probability of getting card of king और क्वीन? किंग या क्वीन आने के चांसेस बताने हैं। तो कार्ड कितना सेलेक्ट करना है? वन। दैट मीन्स दोनों में से कोई सिंगल केस ही होगा, या तो किंग आएगा या फिर क्वीन। तो ऐसे केस में क्या करना है? Addition rule. तो किंग सेलेक्ट होने के चांसेस फोर बाय फिफ्टी टू, क्वीन के लिए भी कितना है? Four by fifty two. So total will be eight upon fifty two. Okay, लेकिन अगर हमारा क्वेश्चन ऐसा कहता है there are two packets of playing cards, playing cards के कितने पैकेट है? टू पैकेट्स है। One card is drawn from each packet, दोनों में से एक एक कार्ड हमने सेलेक्ट किया है। What is the probability of getting king from first and queen from second? First से किंग आना चाहिए और सेकंड से क्वीन। तो इस बार लैंग्वेज से हमें क्या समझ आ रहा है कि दोनों इवेंट अकर होने चाहिए, और जब दोनों अकर होने चाहिए तो Multiplication Rule. तो हम क्या कहेंगे? Four by fifty two into four by fifty two. तो यहाँ लग गया Multiplication Rule. तो सिर्फ एक छोटा सा पॉइंट है जो हमें ध्यान में रखना है, तो इससे हमारा सोल्यूशन कभी गलत नहीं होगा। ठीक है, तो इसकी प्रैक्टिस आपको अच्छे से करनी है, स्पेशली नोट्स के सारे क्वेश्चन आप वापस रिवाइज करें और फिर उसके बाद आपको स्कैनर के क्वेश्चंस सॉल्व करने हैं, बिकॉज पास्ट एग्जाम में जो क्वेश्चन आ रखे हैं वो हमें काफी हेल्प करते हैं। ओके।